नमस्कार जैहिन दोस्तों आप देख रहे हैं मास्टर वीडियो ओफिसियल और अभी हम एरुटेडिया वाले बुक से बिहार का कोस्टन बैंक कोस्टन बैंक मतलब जो 60 वी BPSC से लेकर हलांकि मैंने 59-56 को भी कंप्लेट कर लिया है तो 66 तक का जो कोस्टन आया है एक्जाम में वो मैंने कंप्लेट किया हुआ है इस से पहले वाला हलांकि 60 से पहले वाले में चार ऑप्षन आता था और इसके बाद जो है पांच बाँ ऑप्षन देखते हो गई कि इन में से एक से अधिक या इन में से कोई नहीं option आता है तो pattern change हो गया है तो ये पूरा हमने complete किया है आपके exam में काफी helpful होगा और साथी कुछ लोगों का ये रहता है कि sir ये तो पुराना book है पुराना book हो new book हो question bank का question तो वैसा ही रहेगा और साथी मैंने question का एक अच्छे से जो extra effect होता है जो आपके लिए important है वो ही मैंने किया है और topic wise किया गया है जैसे कि अगर मालो 66 में जो history का है फिर 65 में जो history का है तो पूरा history का प्रस्थ एक वार फिर उसके बाद polity का फिर जोग्राफी का वैसे दिया गया है और description box में यानि तो जो comment पहला होगा उसमें हम किस समय पे कौन सा subject शुरू होता है वो भी मैं पीन अप कर दूँगा जिससे आपको जो subject देखने का मन है वो आप देख पाऊगे इस video में हमने current को और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो math है current sorry math और जो समसामिकी है इस दोनों part को complete नहीं किया क्योंकि current बदलता रहता है तो वो important होगा नहीं और math नहीं किया गया है उसको बाद में कर लेंगे तो इसमें आपको इतिहास बिहार quality geography अर्थ सास्त बिग्यान मिल जाएगा इस सब का PDF का भी link description box में डाल दिये हैं चाहिए तो ले सकते हैं तो चले वीडियो को enjoy कीजिए और यह सब में काम देगा चाहिए तो वीडियो को धिहान से देखिएगा अभी हम मुख्यतिया इतिहास का अगर आप प्रस्न देखे तो प्रतिक बार जो भी वीपेसी का एक्जाम हुआ उसमें इसका वेटेस काफी अधिक था 25, 26, 30, 30, 27 तो काफी अधिक प्रस्न आते हैं इतिहास से तो पूरा हम 66 कोशिस क लेकर जो 50 भी प्रस्न है वहां से लेकर 66 नंबर का भी प्रस्न तक जितने भी इतिहास के प्रस्न आए वो complete किये हैं आपके मन में एक प्रस्न आ सकता है कि 50 से पहले का क्यों नहीं किये उससे पहले का जो प्रस्न है वो काफी असान है आपको एम एक जलकी दिखाते हैं आप पचास से लेकर 66 तक का जो BPSC है, उसके इतिहास के सारे प्रस्ण चाहिए प्राचीन भारत हो, मधिकालीन हो, आधुनिक भारत हो, सब को हमने कम्प्लीट किया है, PDF के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ले सकते हो, तो पहले शुरू करते हैं, 66 भी BPSC में जो इत स्थान में हरपा का खुदा है हुआ था, 1921 में ये पता होना चाहिए, दयाराम सहनी के अधिक्स्ता में किया गया था, और एक कास्षी का मुर्ती मिला हुआ था, वो मिला था मोहन जोद्रों से, मोहन जोद्रों से, जबकि जो लोथल है, वो क्या था, बंदरगाह था, इनए पिटक, सुथ पिटक, तो होता है बहुत धर्म से, तो यहाँ पे त्री रत्न है, ये क्या हो जाएगा, जैन धर्म से, और जैन धर्म के संस्थापक कौन थे, रिसब देव थे, रिसब देव और 24 पे तिर्थ करते महावीर स्वामी, इन में से किस सासक ने, चतुर्थ बहुद संगती कास्मीर में आयोजित की थी जो बहुद संगती था चौथा वाला वो कहां पे हुआ था कास्मीर में हुआ था ये किस सासक के द्वारा आयोजित किया गया था तो ये कनिस्क के द्वारा किया गया था कनिस्क के द्वारा और उसके अध्यक्ष कौन थे वसु मित्र अगर हम बात करें जो पहली बहुत संगती कब हुई थी यहाँ पे लिखते हैं पहली बहुत संगती हुई थी 483 इसापुर्व बुद्ध के जन्म के टैम में दूसरी बहुत संगती हुई थी 383 एक सो साल के बाद तीसरी बहुत संगती 251 इसापुर्व और फिर जो चतुर्थ था वो पहली सतावदी में हुआ था तो यह चारो सतावदी हो गया पहले के थे अजाद सत्रू पहले वाले के अजाद सत्रू सासक थे और उसके में महाकस्यप उसके अध्यक्ष थे दूसरा में काला सौक और इस्टाइम में वो अध्यक्ष थे सर्व कामा तीसरा पाटलिक पुतर में हुआ था उसके थे असोक आगे है निम्द में से किस भारतिय दर्शन ने पर्मानु सिद्यांत का परतिपागन किया पर्मानु सिद्यांत का क्या था? वैसे सिक, काफी confusing और काफी important है, वैसे सिक, योग का कौन क्या था, पतन जली, भारतिय इतिहास अब मध्यकालीन भारत शुरू होता है, किस दिली सुल्तान ने रक्त और लोह की निती अपनाया था, रक्त और लोह का निती बलवन ने अपनाया था, बलवन, कौनसा मध्यकाली भारतिय समराज ये, बयापक अस्तर पर, अस्थानिय स्वासाशन के लिए परसिद था, अस्थानिय स्वासाशन के लिए चोल था, और चोल मदान कई का संस्थापक कौन था, विजयाई, लाई, विजयालाई, आप्सन नमर B यहाँ सही था, आगbirds पिट्राडूरा, तो सौथ इंडिया था उधर भी आपको मिलेगा लेकिन मुखेति अगर प्रस ना आएगा तो मुगल काल का जिक्र किया जाता है वहाँ पर आपको मिलेगा भवन को सजानी के लिए इसका यूग किया जाता था किस मुगल सासक ने चितरकारी के लिए कारखाने बनाये थे चितरकारी के लिए कारखाना बनाया था अकवर गलती से भी जहाँगीर टिक नहीं करना है ठीक ना और यह जो आंसर में बता रहा हूँ यह BPSC का ओफिसियल आंसर है तो यह अकवर के दुआरा चितरकारी का कारखा का स्वर्न युक कहा जाता था अब आधुनी कितिहा सबसे अधिक वेटेज इसी का होता है इन में से किसने 1857 के बिद्रोह में सक्डिये भाग लिया था तो यहां पे लगवग जैसे नाना सहाब कानपूर तो इन्होंने लिया था कानपूर से बेगम हजरत महल लखनव यह भी अब यह तीन सही है यह यहां पे गलत है फिर भी एक से अधिक हो जाएगा आंसर क्या बन जाएगा ओप्शन नम्मर ए किस अधिनियम के बारे में जवाहर लाल नहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई है जिसमें सब ब्रेक तो थे प्रंतु इंजन ही नहीं था कार है ब्रेक भी था लेकिन उसमें इंजन ही नहीं था यह कहा गया था 1835 में जो 1935 में जो भारत सरकार अधिनियम आया था उसमें यानि ऑप्शन नम्मर डी और यह किन के दुआरा कहा गया था जवाहर लाल नहरू के दुआरा जवाहर लाल नहरू के दुआरा कुश्यन नम्रे 11 है दंडी यात्रा जो दंडी यात्रा है वो कितने दिनों तक चला हुआ था 24 दिनों तक गांधी जी का दंडी यात्रा सबको पता है यह शुरू हुआ था 24 अप्रेल 1930 में काफी इंपोटेंड रही है जबकि राम परसाथ बिस्मिल भी नाम जाता है उनका भी क्योंकि उन्होंने पहली बार उनको परसिद बनाया था परसिद बनाने का श्री जाता है राम परसाथ बिस्मिल है उनको लेकिन इसके रचैता कौन है तो बिस्मिल अजीमा बादी question number 13 है बंगाल विभाजन के परत्यागहात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था तो यह स्वोदेशी आंदोलन हुआ था स्वोदेशी आंदोलन 1905 option number C हो जाएगा अच्छा यह एक प्रस्म और भी आता है इन में से कौन से आंदोलने महात्मा गांदी नहीं थे तो यहाद रखेगा 1905 के टैम में स्वोदेशी आंदोलन के टैम में महात्मा गांदी नहीं थे क्योंकि वो थे उस टैम में सौथ अफरिका में 1945-46 में दिली में हुए INA के मुकदमे के पक्ष में पेश हुए वकील कौन थे भूला भाई देशाई भूला भाई देशाई यानि option number B सही हो गया मैडम कामा ने भारत की त्रिरंगी स्वोतंदरता ध्वज को कहां फाराया था विदेशी धर्दी पर पहली बार राष्ठे धोंचा फाराने वाली थी मैडम बिगाजी कामा ये फाराया गया था स्टुगाड में कब 1907 में निम्नलिखित में से कौन सी जोडी सही है यहाँ पे कौन सा जोडी इसमें से सही है तो जो CR10 थे CR10 उन्हें देश बंदू कहा जाता था तो एक मात निहां पे सही है देश बंदू CR10 पहला दिया आगे विनोवा भावे तो यह पर्थम जो व्यक्तिगत सत्यागरा हुआ था व्यक्तिगत सत्यागरा विनोवा भावे थे भूदान अंदोलन से भी जुरे थे विनोवा भावे आगे विलियम वेडेन वर्ण विलियम वेडेन बर्ण इनका तो कुछ खास है नहीं 1907 में जो कॉंग्रेस के स्वापती थे वो रास वियारी घोस थे आगे प्रसंद बहाते हैं कोस्टन नमर 17 भारती रास्टे कॉंग्रेस द्वारा किस दिन को पुर्ण स्वाराज दिवस घोसित किया गया था 26 जनवरी 1930 लाहुर अदिवेशन था कॉंग्रेस का लाहुर अदिवेशन 1930 बंगाल में दुईशासन परनाली किसके द्वारा लागू किया गया था दुई सासन पर नाली रोवर्ट कलाइव के दुआरा रोवर्ट कलाइव बहुत इंपोटन है यह सब रोवर्ट कलाइव 1765 की बात होगी 1765 इसमें से किसने 1893 में सिकागो में आयोजित धार्म संसाद में भाग लिया था तो ये तो स्वामी विवेकानन्द स्वामी विवेकानन्द 1893 और खितरी के महराज जो थे वो अमेरिका जाने के लिए उनका वंदवस्त किये हुए थे और विवेकानन्द नाम भी उनका ही दिया गया खितरी महराज का उससे पहले उनका नाम कहता नरेंद्र था 1923 में स्वाराज पार्टी का गटन किस ने किया था स्वाराज पार्टी का गटन किया गया था सियार दास और मोती लाल नहरू के द्वारा सियार दास और मोती लाल नहरू के द्वारा किया गया था 1923 में और ये 1923 वह इंटरपूल का स्थापना किया गया था, इंटरपूल का, प्रसिद नाटक नील दरपन किसकी रचना है, जिसमें इंडिगो खेती का जिक्र किया गया है, नील दरपन है, दीन बंधू मित्र, दीन बंधू मित्र, Q2 है, 1760 में प्रसिद वांडिवास का युद्ध हुआ था, अंग्रेज और किसके खिलाफ? वांडिवास का युद्ध अंग्रेज और फ्रांसेशी के खिलाफ हुआ था, अंग्रेज और फ्रांसेशी के खिलाफ जिसमें अंग्रेज जीत गया हुआ था नि मनीखित में से किस अधिनियम में भारत में पिर्थक निर्वाचन मंडल अणरभ किया गया पिर्थक निर्वाचन मंडल ये आरंभ हुआ 1909 का भारत पढ़ीसत अधिनियम 1909 पिर्थक निर्वाचन मंडल भारतिय पड़िसत अदिनियम 1909 1931 में बुद्धो भगत के निर्तित्त में कोल बिद्रो किस छेतर में हुआ था कोल बिद्रो ये सिंग भूम में हुआ था कोल बिद्रो सिंग भूम में हुआ था उसके जो नेता थे वो मदारी महतो और बुद्धो भगत थे यह 1831, 32 की बात होगी 1831, 32 निम्नलिकित में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाय की थी गांधी जी पढ़ाय किये थे भावनगर में सामलदास कॉलेज था सामलदास कॉलेज भावनगर उप्सन नमड़े, तो यह आपका 66 पा कंप्लीट हो गया, अब आते हैं 65 पे, इसका भी history शुरू करते हैं और कोशिस कीजिए का जो आपको इसे अजब टेप का प्रस्न आते हैं जैसे मैंने एक सरफ्रोसी की तमन नाव हमारी दिल में उसरफ का प्रस्न, उसको याद कर लेजी क्योंकि BPSC के प्रस्न में वैसे ही आंसार आपको देना पड़ेगा तो चली इसको शुरू करते हैं आगे हैं जो री एक्जाम हुआ था 66 पी BPSC का वो तो इसके इतिहास के प्रस्न कवर करते हैं प्रस्न है प्रत्थम मानब जिवास्म भारत के किस नदी घाटी से प्रप्त हुआ है ये प्रप्त हुए नर्मदा घाटी से और नर्मदा और तापती ये दो रीभर है जो Western flowing river है इसरफेती है और ये डेल्टा नहीं बनाती डेल्टा नहीं बनाती है ये बनाती है स्चूरी भारत के पहले समराज्जी की अस्थापना किस सासक के द्वारा किया गया था चंद्रगुप्त मौड़िये कब किया गया था? 322 इसा पुर्व से लेकर 298 तक इनका कारिकाल रहा था और इस बंस के सबसक्तिसाली थे मौड़िये बुद्ध की प्रांचिंतम प्रतिमा किस सैली में प्राप्त हुई है? ये मिला है गंधार सैली में और ये जो गंधार सैली है इसे ही हिंद युनानी सैली भी कहा जाता है किस अभिलेक में कलिंग विजय का वर्णन है? तेरावा अभिलेक अंसर बने गए यहां पे E 13 वावी लेक में आगे मधिकालिन दिहास यहां से शुरू होता है मधिकालिन भारत परहा प्रसने इसमें 1565 में कौन सा युद्ध हुआ था 1565 में इसमें से हुआ था ताली कोट का युद्ध ताली कोटा का युद्ध option number D किसके बीच हुआ था बिजय नगर और दक्कन के बीच हुआ था बिजय नगर और दक्कन के बीच सलतलत काल में सारवजनिक वितरन परनाली किसने प्राडंप किया था सारवजनिक वितरन परनाली ये क्या था अलावदिन खिलजी ने अलाओ दिन खिल जी ने किया था अलाओ दिन खिल जी 1296 से लेकर 1316 तक रहा था 1296 से लेकर 1316 दीन ए इलाही किसके दौरा प्राडंब किया गया था दीन ए इलाही अकवर के दौरा दीन ए इलाही अकवर के दौरा एक आता है इलाही संबत ये 1583 में शुरू हुआ था दीने इलाही है इलाही संबत अस्ट प्रधान मंत्री परिशद किसके राजी परबंधन में सहायता करती थी सिवाजी के टैम में सिवाजी के टैम में था अस्ट प्रधान अब यहां से आधुनिक भारत है भारत का प्रथम गवर्नर जेनरल कौन था पहला गवर्नर जेनरल वारेन हेस्टिंग था ऑप्शन में नहीं है अंसर बने गाई वारेन हेस्टिंग भारत में ब्रिटिस समराज के संस्थापक कौन थ 1857 की करांती सर-पर्थम कहां से प्रणभ हुई थी 1857 की करांती मेरट से हुआ था और उस टाम में वैसरे कौन थे हलाकि पहला वैसरे वह असी वाद बना लोड केनिंग मुंडा विद्रो के नेता कौन थे विर्षा मुंडा विर्षा मुंडा 15 नौवंबर उनका जन्म होता है और जार्खर्ण दिवस मनाते हैं इसलिए 15 नौवंबर को आरी समाज किया स्थापना किस ने की थी आरी समाज द्यानंद सरसोती द्यानंद सरसोती ने किया 1875 में 1875 भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले को थे अला कि तीन लोगों को एक साथ मिला हुआ था पर अगर नाम आये तो एस राधा क्रिष्टन का नाम आता है इनका जन जो होता है वो 5 सिप्टेंबर को और उसी दिन हम मनाते हैं सिक्षक दिवस पहले बार भारत रत्न मिलना सुरू कब से हुआ था 1904 बन से तीन लोगों को मिला हुआ था अगर भारती राष्टे कॉंग्रेस के दूतिये मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे दूसरे कौन थे रह्मतुल्ला मुहम्मद सयानी अगर पहले मुस्लिम अध्यक्ष की बात करें तो वो बदुरुदिन तयब होते हाला कि यही पूछा जाते है आधिक पर दूसरा भी पूछ रह्मतुल्ला मुहम्मद सयानी दूसरे थे और पहले कौन थे बदुरुदिन तयब हलाकि कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष डबलूसी बनर जी थे सन 1902 में लॉर्ड करजन ने दो भारत सदसे को समलित करते हुए एक विस्विद्याले आयोग का गठन किया था वे दो लोग कौन थे सैयद हुसेन बिलगरामी और नयमूर्ती गुरुदास बनर जी ये दोनों थे पिस्विद्याले आयोग का जो गठन हुआ था इसमें समलित पूना सार्वजिनिक सभा की अस्थापना की गई थी पूना सार्वजिनिक सभा की अस्थापना 1870 में महादेव गोविंद रनाडे के द्वारा 1870 में भारतिय रास्ट्रे कॉंग्रेस के दूतिय सम्मेलर में कितने मुसलिम परतिनिधी ने भाग लिया हुआ था 23 मुसलिम परतिनिधी ने भाग लिया हुआ था चंपारण आंदोलन मुखेता किसके विरोध में था नील विद्रो हलाकि नहीं दिया है तो वो नगदी फसल था वो तो नगदी फसल ऑप्सन नमबर बी जिसको तिन कठिया आंदोलन भी कहते हैं 1880 ESV में W.C. बनर जी द्वाड एंकित भारतिय रास्ट्री कॉंग्रेस के निम्न उद्देसों में से कौन सा सही नहीं था तो यहाँ पे ये दो उद्देस नहीं था इसका और ये दो था तो क्या उद्देस था इसका ये देख लेते हैं कि देस के हीतों की रक्षा करने वा की भावनां को विक्सित करने से लिए जो रास्ट्री कॉंग्रेस जो कॉंग्रेस का अस्थापना हुआ था और इसके जो अध्यक्ष बने थे या जगा जगा पे हुआ ताकि वो सब लोग उसमें पार्टिस्पेट कर पाए देखते हो कि आप हिंदो मुसलिम सीख जैन सब क कोई उसमें अध्यक्ष कभी न कभी बना तो में उसका उद्देश हुआ ही था आगे 1906 में लंदन में अविनव भारत सोसाइटी की अस्था अपना किसने की थी अविनव भारत ये विनायक दामोदर सावर कर विनायक दामोदर सावर कर अविनव भारत भारत छोड़ो अपनिवार्सिक अधिवेशन नियमित रूप से कब आरंभ किया ये किया गया था जब बंगाल लिवाजन हुआ था उसके एक साल के बाद से यनिए 1906 से शुरू हुआ था 1906 से जर्मनी के समर्थन में काबूल के राजा मेहंदर परताव सिंह के निर्थित्तु में अंत्रिम स पहले विशुद के टैم में सन 1946 इसवी में बंगाल में आरंभ हुआ था ये किसके निर्थित्त तुम्हें था देव हागा अंदोलन ये किसान सभा के निर्थित्तु में किसान सभा के निर्थित्तु में दुआड़ा किया गया था 1934 में 1934 अब याव ए 65 वी बीपेस्टी का हम पड़ेंगे हिस्ट्री के प्रस्न अपने सिला लेखों में असोक समानिता किस नाम से जाने जाते थे तो ये प्रिदर्सी प्रिदर्सी कौन गुप्त काल में असोधिक के छेतर में अपने काल के लिए जाने जाते थे सुसूरुत देखिए हलाकि यहां पर सुसूरुत है लेकिन गुप्त काल की बात करें तो वो धनवंतरी थें तो आंसर यहां क्या वनेगा आई ठीक ना सुसूरुत सरजरी के पितावा माने जाते चिकित सकते हैं गुप्त काल के कौन थे, धनवंतरी, धनवंतरी, आगे प्रस्न है, निमनलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपी, दाएं से बाएं लिखी जाती थी, दाएं से बाएं ख्रोस्टी लिपी लिखी जाती थी, ख्रोस्टी लिपी, निमनलिखित में से कौन सा बंदरगा गुप्त काल में उत्तर्व हार्थी वेपार के लिए उपयोग किया जाता था निम्नलकित में से कौन सा बंदरगा गुप्त काल में उत्तर्व हार्थी वेपार के लिए उपयोग किया जाता था ये था तामड लिपी ये पस्मिक हार्ट पे था कह सकते होता मिलाडू के आसपास मुगल चित्रकला किसके निर्थिक्तु में अपने सिर्ष बिंदू पर था मुगल चित्रकला वो था जहांगीर के टैम जहांगीर के टैम में और जो चित्रकला का उनिवर्सिटी होता है म्यूजियम टैप का था वो किस ने बनाया था आक्वड ने बनाया था साइनिकों की सुगम्ता से भरती के लिए सायनिकों की सुगमता से भरती के लिए मतलब यह 55 जो है न यह मैंने एक्जाम दिया था और यह मैंने पास भी किया था इसके बाद 66 का मैं एडिट गाड नहीं आया था तो यह प्रस्न मुझे काफी अच्छा लगाती इस वार का मैंने पास किया था सेवे ने अस्ट परधान का गठन किस ने किया था अस्ट परधान सिवाजी अब यह देखते हो रहा जो अभी हम एक कोस्टन डिल किया थे 66 का डिवलाईजांग तो उसमें भी यह प्रस्न आया हुआ तो रिपिटेट होता है सिवाजी दिली के की सुल्तान ने सबसे जएदा नहरों का निर्मान किया था सबसे जएदा नहर फिरोज सा तुगलक ने किया था फिरोज सा तुगलक बंगाल की खाड़ी में समुद्री रखेती है तो हुगली का उप्योग कौन करता था हुगली का उपयोग पूर्टगाली करता था पूर्टगाली पूर्टगाली, option number अगे आधुन के दियास व्यक्तिकत सत्यागणा आंदोलन के पर्थम सत्यागणा ही कौन थे पहले थे बिनोवा भावे बिनोवा भावे, जिरोंने भूदा अंदोलन जो हुआ, तर्थम से पहले भूमी भी वही दिये थे लंदन में इंडिया हॉस के संस्थापक कौन थे? लंदन में इंडिया हॉस के संस्थापक स्यामा जी कृष्ण बर्मा स्यामा जी कृष्ण बर्मा option number अ देशेर कथा पुस्तक किसने लिखी थी? अखा राम गनेश दिसकर पुरणाम है भारती रास्थे कॉंगरेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ यूम कब वहा तो अस्थापना? 28 दिसंबर 1880 28 दिसंबर 1880 स्वराज मेरा जन्मसीद अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा ये कहा गया था बाल गंगाधर ती लगके दोरा स्वराज मेरा जन्मसीद अधिकार है और मिसे लेकर रहेंगे रविना टैगोर ने अपनी नैट हुड उपाधी किस कारण से त्याग दी थी? नैट हुड उपाधी वो जलिया वाला वाग हत्या कांड के वाद जलिया वाला वाग हत्या कांड के वाद वापस कर दिया थे भारत समाज सेवक के संस्थापक कौन थे? भारत समाज सेवक गुपाल क्रिस्न गोखले काकोरी ट्रेन डकेटी कांड में किन करांती कारियों को फांसी की सजा दी गई थी? काकोरी ट्रेन टकेटी कांज जो हुआ था इसमें राम परसाद बिस्मी लोड़ा सफा को लाखा को इंडिया फोर इंडियन्स इस पुस्तक के लेखक हैं सी आरडास सी आरडास इंडिया फोर इंडियन्स सत्य सोधक समाज की अस्थापना किस ने किये थी सत्य सोदक समाज के स्थपना जोती भाफ फूले भारती राष्टे कॉंग्रेस की पर्थम वहला अध्यक्ष कौन थी भारती नहीं पुछा जा रहा तो क्या हो जाएगा एनी वे सेंट पहली भारती पुछे तब सरोजनी नैडू ठागों का अन्मूलन किसके निर्थित में हुआ था? ठागों का अन्मूलन किसके निर्थित में हुआ था? कैप्टन स्लिमन के निर्थित में अफगानिस्तान के प्रती आकरमक निती किस वैसरेने अपनाई थी? अफगानिस्तान के पड़ती आक्रमक निती Lord Litton 1930 में महात्मा गांधी ने सवीने अवग्या आंदोलन कहां से प्रणब किया था सवीने अवग्या आंदोलन कहां से प्रणब किया गया था दांडी से किया गया था 1930 में सारावंदी आंदोलन प्रथा जिसके तहत किसान स्वेंग भूमी का मालिक होता है और सरकार को भूर रज़सों के भूकतान के लिए जिम्मेदार माना जाता है ये किसके दुआरा था रहियतवारी पर था के कॉड़िन रहियतवारी पर था अप्सन नमर B आगे 64 बेपेश 64 इसमें 30 प्रसन आये थे हिस्टिरी से तो वो देखते हैं इसको प्रसने भारत में पसुपालन एवं किरसी के प्रांचिन्तम साक्ष कहां पड़ाप्त हुए भारत में पसुपालन एवं किरसी के प्रांचिन्तम साक्ष मेहरगड़ से मेहरगड अप्सन नमर D इन में से पहली बार यह विवस्था की थी कि प्रिथिवी अपनी धूरी पर घुमने के कारण प्रती दिन सुर्योदय और सुर्यास्त होता है यह किसने बैख्या किया था आरे भटने किया था Q4 है सुवर्ण भूमी का वह राजा कौन था जिसने नालंदा में एक बौध बिहार की अस्थापना की तथा उसके रख रखा भेतू अपने दूत द्वारा देव पाल से पांच गव दान में देने की प्रातना की थी बाल पुत्र देव ने बाल पुत्र देव ने उप्से नमर सी पेड़ी प्लस ओफ दे रिथरियन सी ये किनके द्वारा लिखा गया था ये एक ब्यपारिक संबंध था और इसके बारे में असपस्ट भी नहीं है कि किसने लिखा था तो यहाँ पर आंसर बनता है ये ठीक ना ये मैनली जो था भार अगर अप नेट की बात करो गूगल पे तुस पे लेका है William H. Scoff अगर प्रस्दे बिहार पर वक्तियार खिल जे के हमले का पहला विवरर कहां से प्राप्त हुआ है ये मिला है तवकात ए नसीरी से किस सुल्टान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजसु के रूप में दावा किया था नपाई का आधा हिस्सा राजसु के रूप में अलाउदिन खिल जी सेख बहुद्दिन जकारिया किस संप्रदैसे थे सेख बहुद्दिन ये थे बांच छो की इकाईयों में बिवाजित की थी ये इसका हला कि आंसर जो आयोक द्वारा ई दिया गया इसका भी जानकारी कलियर नहीं था यह कथन किसका है कि अकवर के सासनकाल में इलहावाद में चालिस अस्थम वयुक्त मंजिल के निर्मान में पांच हजार से बीस हजार लोगों ने चालिस साल तक काम किया था यह विलियम फिंच का था विलियम फिंच इलहवाद में जो चालिस अस्था मुजिक तुमंजिल था उसके लिए तो विलियम फिंच ने ऐसा कहा था कास्मीर का अकवर किस सुल्तान को कहा जाता है कास्मीर का अकवर सुल्तान जैनूल अविदीन को सुल्तान जैनूल अविदीन अब यहां से आधुनिक भारत है फैरे जी अंदोलन की शुरुवाद किसने की थी फैरे जी अंदोलन हाजी सर्यतुला पवर्टी एंड अन बिर्टिस रूल दादा भाई ने रोजी का है आगे 1929 में कॉंग्रेस अधिवेशन में पुर्ण स्वतंतरता या पुर्ण स्वराज का पता का किसने उठाया था ये पंडित जवाहरलान लेहरों ने 1929 लाहर अधिवेशन निवनलिकित में से कौन सा इस्टिंडिया कंपणी के सिपाहियों के बिद्रो का कारण नहीं था तो यहाँ पे ये तीनों कारण सही है और एक अच्छमता नहीं था सिपाही बिद्रो का च्छमता था वो तो तो इसाई धर्म फैलाने के लिए कंपणी के अधिकारियों का प्रियास जहाज पर यात्रा करने के लिए सिपाहियों को आदेश और भत्ते की रोगता हम ये सब कारण हो सकता है पर ये नहीं था तो अंसर यहाँ पे क्या बनेगा डी मुगल बादसा बहादूर सा जफर के बारे में कहा जाता है कि उसके समराज जी की सीमा कहां तक थी उसके समराज की सीमा चांदनी चौक से पालम तक थी उनमेंसे किस ने ँंगरेजी इस इंडिया कमपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की थी तो हैदरावाद की निजाम ने की थी हैदरावाद के निजाम ने 1875 में दक्कन के दंगों का पतकाली कारण किया था तो वह उची ब्याजदर लगाया गया था महाजनों के दूआरा तो महाजनों के दूआरा उची ब्याजदर रजनी पामदत ने कहा वे समराजजिबाद से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थ यह आ गया थाराष्टरवादी समचार पत्र नहीं था अग्या प्राथना समाज यंडिया लोकित बादी शथिसोधक समाज रहनुमाई मजदेशन सभाग के लिए निमनलखित विकल्पों में से कौन सा सन्योचन है पहसानी, वतलब इसमें से कौन कौन से जुरे हुए थे, तो आत्माराम पांडूरंगा, मोहंदास क्रमचंद गांधी, गोपाल हडी देशमुक, जोतिवा फूले, और नरोजी, फुर पहले नमर पे आएंगे, उसके बाद केसरी, बाल गंगाधर तिलक, बंगाली, गंगापरसाद, युवर्मा, हिंदुस्तानी का गोपालक्रिस्ट निगोखले, और सुधारक इसके थे सुरंद्रनात बनड़जी, बाल गंगाधर तिलक, लोकमाणी तिलक के नाम से जाने ज अब युक्त बनाया उसके बाद से, सरकार के बिरुध में एसेंबली में बम फेकने के कारण भगत सिंग जब बम फेके थे, उस टेम उनकी उम्र क्या थी, 21 साल से थोरे जाए थे, किस अस्थल पर आदिवासियों ने अंग्रेज के खिलाफ बिद्रो किया था, बिहार में हुआ था, बिहार, उप्शन नमर ए यह आपना सही होगा, अगे हैं, अन्ता, अर्जुन मुंदा नहीं, कौन मुंदा थे, बिर्सा मुंदा, अन्ता सदेव समिती के साथ, और अक्सरवानी जी मंडल के निर्देशक पर भारत सरकार चलती है, इसे वाइट मेंस बर्डेन कहा जाता है, यह किस ने कहा था, वाइट मेंस बर्डेन, यह कहा था, सचिदानन सिन्हा ने, सचिदानद सिन्ह निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्यागरा कौन सा था महात्मा गांधी का पहला था 17 वाला चमपारन सत्यागरा 1917 गांधी जी ने औसहयोग अंदोलन में लोगों को सराव से परहेज करने का आगरह किया फल्सरूप सरकार के राजस्यों में भाड़ी कमी आई एक परदेश की सरकार ने लोगों को फिर से सराब पिने को प्रेरित करने के लिए परमुख बैक्तियों की एक सुची परसारित की जो सराब पिते थे उस परदेश का नाम बताइए वो परदेश था अपना बिहार बिहार फरवरी 1938 में बिहार में चुनी गई सरकार ने किस कारण बस इस्तिपा दे दिया था कि इस्तिपा देने का कारण क्या था राजनेतिक बंधियों को छोड़ने कारण option number D यहां सही है अब आगे हम 63 VPSC पर 63 VPSC का जो question है प्रस्न है सिंदो घाटी सभिता की सबसे महत्पूर्ण विशेष्टा क्या है सबसे महत्पूर्ण विशेष्टा वहाँ पे पक्की इट का जो इमारत मिला वो है यानि option number A सही था मेगास्थेनेंज किसका दूद था मेगास्थेनेंज। दोता स्यलूकस का स्यलूकस का कोटेले की पुस्तक अर्थ सास्त्र किसी भी सैपर अधारित है अर्थ सास्त्र कोटेले का लिखा गया है इसमें सासन काल के सिध्यान तोर अभ्यास दिया गया है राजनेतिक सास्त्र कहा जाता है इसको त्री पिटक किसकी धार्मी पुस्तक है पिटक है बौध धर्म का तो धम सब्द का जो तातपड़ी होता है पढ़ जाके नेतिक उत्थान के लिए प्रस्तूत की गई अचार संदिदा तो यहाँ पर आंसर बनेगा डी इसमें से कोई नहीं मौरी समराज के साथ वर्गों का विभाजन का विशेश रूप से उलेक किसमे किया गया है यह किया गया है इंडिका पुस्तक में जो मेगास्थिनीज के द्वारा लिखा गया है पुस्तक इंडिका उसमें प्रसिद्ध्ध चीने यात्री फाहियान ने किसके सासन काल में भारत की यात्रा की थी फाहियान किसके टैम मे आया था चंड गुप दूत्य के टैम में हुलिकाल किसके लिए प्रसिद्ध था ग्राम पंचायद के लिए भिलेज इसेंबले अप्सिन मुम्मर ए, भारत, दक्षिन भारत के मंदिरों का आकरसन द्वार क्या कहलाता है? अगे मधिकालिन भारत, बिजय नगर समराज्जिका आफसे, कहा मिलता है, बिजय नगर समराज्जिका हमपी में, हमपी, प्रथम मुसलिम सासक, कौन था? जिसके सासक के दोरान theory of kingship को राजाओं के इस्वडिय अधिकार सिध्या theory of divine right के समान प्रतिपाजित किया जाता था बलवन के टायम में बलवन भारत में कागज का प्रयोग का प्रारंभ हुआ 12 सतावदी में 12 सतावदी European penting ये किसके दरवार में हुआ था अकवर के टायम में भारत में किसके सासनकाल में English East India Company का गठन हुआ था English East India Company का गठन अकवर के टायम में हुआ था भारती एतिहास आधुनिक भारत शुरू होता यहां से निम्न लिखित में से किस देशी रियासत की अंग्रेजों ने अपने छेतर में नहीं मिलाया था अंग्रेजों ने अपने छेतर में किस देशी रियासत को नहीं मिलाया था गवालियर को गवालियर गांधी जी के नमक सत्यागड़ा का एक मात्र उद्देश से क्या था गांधी जी का मोपला विद्रो कहां हुआ था मोपला विद्रो हुआ था केरल में केरल 1921 मोपला विद्रो केरल भारत में सोदेशी आंदोलन के सुदारान हुआ था सोदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के विरुध आंदोलन था बंगाल विभाजन के विरुध आंदोलन था अस्थापना कॉंग्रेस के साथ ही 85 में हुआ था और इसमें फिरोज सा महता, केटी तिलंग और तैयब जी थे जबकि W.C. बनेर जी वो इसमें थे, कॉंग्रेस वाले में थे इम्पिरियल केड़्ट कॉंग्र्प्स के अस्थापना किस ने किती इम्पिरियल केड़्ट क्रोंप्स के दवार किया था? Lord Karzan के दुआरओ Lord Karzan करणल वैली की हत्या के आरोप में किसे मिर्थिव दंड दिया गया था? मदल लाल धिंगणा को मदल नाल धिंगडा भारती उचायुक्त के पद पर किस अधिनियम से स्रिजन किया गया था ये था 1919 का भारत सरकार अधिनियम भारती राष्ट्रे कॉंग्डेस ने किस गोल में सम्मेलन में भाग नहीं लिया था तो पहला और लास्ट वाले में पहला और तिरती आंसर बनेगा ये भीमर आमबेदकर सभी गोल में सम्मेलन में भाग लिये थे महात्मा गांदी ने भारती राष्ट्रे कॉंग्डेस के किस अधिवेशन की अधियक्षता की थी बेलगों अधिवेशन था तो वो 1924 में हुआ था उन निस सो चोविश में option no 2 इन में से कौन का सदशिट नहीं थे कावनेट मिशन का सदशिट इसमें से कौन सा नहीं था बैवल नहीं था बैवल जबकि पैथिक लाऔरन्स स्टे फोर्ड क्रिप्स और Alexander यह सब कावनेट मिशन के सदशिट थे नौ और नेवर, पंपलेट किसने लिखा था, नौ और नेवर, रहमत अली ने, रहमत अली, सती को गैर कानूनी किसने घोसित किया था, सती पर्था को गैर कानूनी किसने घोसित किया था, विलियम बेंटिंग ने, विलियम बेंटिंग, आपसा नमबर B, पंजाब भूमी हस्त हस्तानतरन अधिनियम कब पाडित किया गया थाanska पंजाब-भूमी ए पाडित किया गया था 1900 में 1900 राजी विभाग की अस्थापना किसकी अध्यक्ता वे की गई थी राजी विभाग सरदार पंदिर्स पंदर्व की एक अध्यक्ता में या diff तो इस चीन सेने वाले यात्री कौनु इसके फाहियान है इसे सक्रांग और इस इस से किस और अरफ्ण करगाटा का हल बनावली से बनावली कलिंग नडिएज खार्वेल का संबंद चे भ Katy wanda किस प्रकारी की भूमी को अप्रहत कहा जाता था ऑप्रहत जिसों जोत्या नहीं जाता था View जिसे जोता नहीं जाता था अए अगे मधिकाली दिवान रज बिभाग स्थापित था दिवाने अर्ज, रक्षा विभाग था, रक्षा विभाग, जय वंत, जय सवंत और दसावन, पर्शित चितरकार, मुगन समराठ में किसके दर्वारी थे, ये थे अकवर के, जय संबत और दसावान, बहमानी राज का सनस्थापक कौन था, बहमानी राज का अलाओदिन हसन, फार्शी यात्री, अब्दुल रज्जाक, भारत के किस राजा के सासनकाल में आया था, अब्दुल रज्जाक आया था देवराय दूतिय के टाइम में, देवराय दूतिय, अप्शन अमर सी, आगे आदुनिक भारत जिसमें, मुसल्मान येदी खुस है और संतुस्थ है, तो भारत में ब्रेटिस सक्ति का महंतम बचा होगा, ये किस ने कहा था, ये कहा गया था, डबलू, डबलू हंटर के दौरा, हंटर, अप्शन अमर सी, अठारो संतावन की करांती के दौरान बिहार में करांती कारियों का नेता कौन था, बाबु कूबर सिंग, बाबु इसवास है कि कॉंगरेस अपने बिनास की तरफ जा रही है, और मेरी ये एक्छा है कि भारत में रहते हुए, मतलब मेरी उसकी एक्छा थी कि भारत में रहते हुए वो इसको देख सके और सांती प्रिय निधन के लिए इसका सहायक बनू, मतलब इसको हेल्प करू मरते तक, तो ये कहा गया था लॉड करजन के द्वारा, लॉड करजन, उप्शन नम्बर C, लंदर में 13 मार्च 1940 में सर माइकल ओडायर ने किसको गोली मारी थी, ये गोली मारा गया था उद्धम सिंग को, उद्धम सिंग, उप्शन नम्र D, 1919 में जब मॉन्टेस्क्यू चेमस्पूर रधिनियम पास हुआ था, तब इंगलेंड के प्रधनमंतरी कौन थे, ये थे लॉड जोर्ज, उप्शन नम्र E, भारतिय करांती की जननी किसे कहा ज़्याथा था, भारतिय करांती की जननी मैडम जी विखाजी कामा रुस्तम को, मैडम जी विखाजी रुस्तम कामा को, अप्सन नमबर बी चिटगाउं सास्त्र छापामारी की योजना किसने बनाई थी सुर्य सेन ने सुर्य सेन आप्सन नमबर एक रांतिकारी गतिविधियों के साथ कौनसी पत्रिका जुरी हुई नहीं थी तो इसमें से यंग इंडिया नहीं जुरी थी जबकि संधिया गदर युगांतर ये सब क्रांतिकारी गतिविधि से जुरा हुआ था ब्रेटिस हॉस ओप कॉमन्स में चुने जाने वाले जादा भै नेरो जी पर्थम भारतिय थे जिन्होंने किस दल के टिकट से चुनाव लड़ा हुआ था तो ये लड़े हुए थे उदारवादी दल से उद सफलता के बाद स्वराज दल की अस्थापना हुए उसके बाद नमरे यहां सही है 1929 में खुदाई खिद्मतगार को किस ने गठित किया था अब्दुल गफार का खुदाई खिद्मतगार कैवनेट मिशन कब भारत आया था कैवनेट मिशन कब भारत आया था 1946 में आया था और भारतिय राष्टे कॉंग्रेस के पुरवर्ती संस्था कौनची थी भारतिय राष्टे कॉंग्रेस की पुरवर्ती संस्था इंडियन एसोसियेशन इंडियन एसोसियेशन उसी का नाम चेंज हुआ था इंडियन एसोसिय अकिल भारतिय किसान सभागा गठन किया गया था अकिल भारतिय किसान सभागा गठन 1936 में 1936 में किया गया था या अप्सा नम्मर ए यह अपना सही है सुरिन्द्रानात पनरजी को mogą किस वर्ज भारती सिविल सर्वीस से हटाया गया था सिविल सर्वीस से उन्हें 874 में हटा दिया गया अठारा सो चोहत्तर निम्दलिखित में से किस वाइसराय के कारिकाल में भारतियों को राय बहादूर और खान बहादूर उपाधिया प्रदान करना प्राडम्ब हुआ ये प्राडम्ब क्या गया था लॉड लिट्टन लॉड लिट्टन ऑप्सन नमबर भी अब आगये 56 से 59 तो इसके वितिहास के प्रस्न तीस प्रस्ने करते हैं प्रस्ने निम्दलिखित में से कौन हरपा और मोहन जोद्रों के उत्खनन से संबंधित नहीं है तो यहां पर ब्याएन स्मित नहीं है जबकि R.D.1.R.G. MS.Wats और K.M. दिख्षित इसे समंधित है गौतम बुद का परतम उपदेश कहां दिया गया गया गौतम बुद सारनाथ में है प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता था समुद्र गुप्त को समुद्र गुप्त हर्श बर्धन के सासनकाल में किस चीनी वारत की यात्रही थी हांसेंग ओप्सन नमबर गु एधिकरा हाई दिन का जोपरा क्या है थाई दिन का जोपरा मस्जीद है। तुझो के बाबरी किस भासा में लिखी गई है। तुजू के बावडी तुर्की भासा में लिखा गया है तुर्की भासा में हल्दी घाटी के युद्ध में महराना परताप के सैना के सैना पती कौन थे? हल्दी घाटी के युद्ध में महराना परताप के सैना के सैना पती कौन थे? उस टाम थे हकीम खान सिवाजी की राजधानी कहा थी सिवाजी की राजधानी थी राइगड भारती एतिहास अब यहां से आधुनिक भारत है किस वर्स regulating act पारित किया गया था regulating act 1773 में 1773 option number C 1857 में भारत का गवर्नर जेनरल कौन था 1857 में भारत का गवर्नर जेनरल Lord Kenning किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने और सहयूग आंदोलन को अपनी हिमाले जैसी भूल बताई और सहयूग आंदोलन को तो यह चोड़ी-चोड़ा कांट के बाद बंग-बंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था बंग-बंग के बाद स्वदेशी आंदोलन इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की पर्थम भारती महला अध्यक्ष कौन थी? इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की पर्थम भारती महला है तो सरोजनी नैडू सरोजनी नैडू मैडम कामा ने 1907 में पर्थम तिरंगा ध्वज कहां फार आया था स्टुगाट में पागल पंथ की अस्थापना किस ने की थी पागल पंथ करम सा फडाजी कौन थे हाजी सरयतुला के अन्याई थे रामोसी बिद्रो सही रूप में किस भागलिक इलाके में हुआ था रामोसी बिद्रो सही रूप से किस भागलिक इलाके में हुआ था ये हुआ था पस्थमी घाट में बगेरा बिद्रो कहां हुआ था बगेरा बिद्रो बरोदा में बरोदा बगेरा बिद्रो भारत की मीडिया को नियंत्रण करने के लिए एक्ट कब पारित किया गया था भारती मीडिया को नियंत्रित करने के लिए एक्ट कब कब पारित किया गया था मेल लिए तो 835, 66, 68, 1908 सब में क्या गया था अप्सन इंबर यहां पर साहिए पैंतीस में कौन सा आया था प्रेस अधिनियम उसके बाद लेसेंसिंग अधिनियम सरसट में 78 में आया था वर्नापुलर प्रेस एक्ट और समचार पत्र अधिनियम आया था 1908 में मीडिया को नियंतरन करने के लिए बीसभी सदी के प्रडम्भिक वर्सों में कौंग्रेस के विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई थी तो यहां पे सारे के टाइम एसी कौंग्रेस अंधोलन के देशों पर और अंधोलन में भागेदारी पर भी था नियू लेंप फुर उल्ड लेक स्रिंखला में सर्व हारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कौंग्रेस की आलोचना की गई थी इस लेखों के लेखक कौन थे अर्विंद घोस निम्नलेखित पंक्तियों में से किसने कहा था कि सर्फ रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जूर कितना बाजूवे कातिल में है ये कहा गया था रम परसाथ बिस्मिल के दौरा ये अपसन नमरे 2021 में पहली बार पुर्ण स्वतन्तरता की मांग को किसने उठाया था मौलाना हस्रत मोहानी भारत की कम्यूनिस्ट पार्टी और राष्ट्रिय स्वैंग सेवक संग किया स्थापना कव की गई थी तो भारत में कम्यूनिस्ट पार्टी इसका क्या गया था 1925 में और जो स्वेंग सेवाग पार्टी थी इसका भी किया गया था 1925 में तो आंसर है भी स्वामी सहाजानंद सरस्वती ने भूमी और जलमार्ग के राष्ठेकरण की मांग के साथ अकिल भारतिय संजुक्त के सांस अभागा गठन किया था 1930 में उनिश सो उतित कि दसख में OpnoC कौं सा गोल में संबैलन 1932 में हता, गोल में संबैलन Latino का कौन सा था तो लोथल था इस ट्रैप का हुन का आकरमन गुप्त काल में तो यह सब पड़सन है जो आप पुछा नहीं जाएगा इतना असान पड़सन तो हलाकि मन है तो पीडिया में पड़ सकते हो लेकिन आप पर डिपेंड करता है ठीक ना हम यहां ता कंप्लेट की तो क चाहते हैं continue रखे तो like, share, subscribe सब कुछ कर देना है और comment box में लिखना है कि कैसा लगा और क्या चाहते हो comment box में लिखेगा जरूर की कौन सा subject इसके बाद करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद नमस्कार जहीं दोस्तों आप देख रहें master video official और अभी हम BPSC का question bank complete कर रहे हैं काफी important होता है मैंने एक वीडियो बनाया था कि BPSC की त्यारी कैसे करें अगर आप वो लोग नहीं देखे होगे देख लेना मैं बहुत अच्छे से मतलब आपको ऐसा लगेगा कि नहीं BPSC का PT PPSC करना बहुत असान है तो एक वर वो जरूर देख लिजिएगा अभी हम इस वीडियो में जोगरफी जो भूगोल है वो complete करेंगे जो भी आपके प्रसन पूछे गया है previous year question में जो भी जोगरफी के प्रसन है जोगरफी में चाहे वो भारत का भूगोल हो बिहार का सब इसी में complete होगा क्योंकि भूगोल से overall कुल मिलाके 10 से 12 प्रसन आते हैं प्रतेक सेट में तो उस हिसाब से अभी हम पूरा complete करने वाले हैं वीडियो को ध्यान से देखिएगा definitely आपको exam में help करेगा ये अभी हम कर रहे हैं 66 VPSC जिसमें भूगोल के 10 प्रसन आये थे इसे है हमने history का और जो विहार से related प्रसन आता है विहार विसेस तो वो complete किये हैं दौनों का link मिल जाएगा description box में प्रसन है निम्न हिमालय परवत स्रेनियों में से किस परवत स्रेनी को अटल टनल पार करती है पता होना चाहिए अटल टनल ये जो है वो विसु का सबसे बड़ा ट किलो मीटर है ये कहां से गुजरता है पुर्वी पीर पंचाल से और निमन रिखित में से किस tanel का आकार घोड guidकी नाल के अखार है तो आपको टिक करना जो नदी है उसका अकार जो है पंजे की तरह है पक्षी के पंजे की तरह है तो मिसी सिपीटी करना पड़ता है वैसे ही घोडे की नाल की तरह है अटल टनल का जिसकी लंबाई 9.02 किलो मिटर है और ये पुर्भी पिर पंचाल में है ये आपको लेह में मिलेगा रोहतांग दर तरह है ये सबसे अधिक हुआ मिजोरम में देगि इससे जुरा हुआ दो परसना आता है जैसे अगर आप लोग देखते हो कि फोरेस्ट वाला भी कि सबसे अधिक छेत्र में किस राजी में बन फैला हुआ है तो हम टिक करते हैं मधिपरदेश और सबसे परसेंटेज में कहा भाद करें percentage में तो सभशय धिक है मिजोरम और नमर अब जो आदिवासी है वो सभशय धिक कहां पे है मधीपरदेश में तो प्रस्म को ध्यान से दखियेगा अगर प्रतिसत की बात किज़े तो मिजोरम ठिक किजिएगा अगर सभशय धिक अबादी की वात हो तो निम्न कौफी उत्पादक छेत्रों में से कौन सा छेत्र करनाटक में नहीं है कौफी उत्पादक है परंतु करनाटक में नहीं है यह है पुल नेज यह है कहाँ पे तामिल लाडू में है पुल नेज है तामिल लाडू में भौगवलिक छेतर की दिरिष्टी से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बढ़ा है पूरे डिष्टी की बात की जा रही है तो ये गुजरात का जो कच है वो सबसे बढ़ा है दूसरे नमर पे आते हैं आपका लेह तेक न दूसरे नमर पे हैं हलांके आपसको लद्दाक कहते हैं, पर पहले नमर पे कौन है, गुजरात में कच, भारत के किस राजी में वन्यजीव अभ्यारन सबसे अधिक संख्या में है, सबसे अधिक संख्या में वन्यजीव अभ्यारन मिलेगा महरास्ट में, महरास्ट, टोटल यहां पे 50 है, को gateway of the heart कहा जाता है महाराश्टर को gateway of the heart of India कहा जाता है और अभी एक नया term आप लोग सुनते हो wetland wetland आदर भूमी जो बरतमान में अगर हम बात करें 2022 मार्च की तो अभी तक भारत में 49 यह है wetland जिसमें सबसे अधिक जो है आपको मिलेगा उत्तर परदेश में उत्तर परदेश में सबसे अधिक है खानीज और जिले के निमन जोरों में से कौन सा सही है मतलब खानीज का उत्पादन किस जिले में होता है इस मामले में सबसी अधिक, मिलाव सही कौन सा है तो Lamb and Stone कैमूर में Lamb and Stone कैमूर, option अमरे सही है Magnes की बात करें Repeat और वह सही बोल देते हम कौन-कौन सा है तो Magnes की बात करें तो मुंगेर और गया कोईला की बात करें तो औरंगावाद महराश्ट में है चूना पठर में रोहतास और कैमूर का पठार गंधक में भी रोहतास सिरली में नईट होता एक गया में है सीशा भागलपूर कई बर पूछा कहा है अप्रसने सीशा में होता है भागलपूर काफी इन्पोटेंट है ये और बॉक्साइट में मुंगेर और एक बेरिलियम होता है इसमें नगया और नवादा का च्छत्रा ग्रणी है बिस्व का भुगोलव आगे है भुगोलिक च्छत्र की द्रिष्टी से जापान का सबसे बड़ा दूइप कौन सा है जपान मुक्त हला कि 3-4 दूइप में है पर 2 दूइप उसका मेन है बराबरा दूइप है जिस पर अधिकावाधी रहता है तो सबसे बड़ा दूइप उसमें से कौन सा है होंगसू दूइप है होंगसू जिस पर आपको जो राजधानी जपान की टोक्यो है वो भी आपको इसी दूइप मिल जाएगा होंगसू दूइप है ग्रिण्लैंड निम्मनलिखित देशों मेंसे अचै एक चीजर जपान के जो क्या बोलते है उसको सूपर कम्प्विटर है दुणिया का सबसे फास्टेस्ट सूपर कम्प्विटर जो है फुगाक। फुगाकू जो है वो भी किसका है जपान का ही है यह दुनिया का सबसे हाश्टेस्ट कंप्यूटर बरतमान में क्योंकि वो हर एक साल चेंज होता है अभी फुगाकू सबसे फास्टेस्ट कंप्यूटर है दुनिया का 그린 लेन्ड निम्नरेखित में से किसे देश का भाग है यह है डेनमार्क का ग्रीन लेंड है डेनमार्क का हिस्सा यह आपको मिलेगा नौर्थ अमेरिका में सबसे बड़ा अइलेंड कहा जाता है इसको सबसे बड़ा लेंड मास कहा जाता है अलाग इसको ग्रीन लेंड को Greenland की राजधानी मिलेग आपको NUK है नूक ठीक ना Greenland की राजधानी NUK जिस पर Denemark का अधिकार है निमने देशों में से किसे देश में 2019 में सालाना सबसे अधिक सोने का उतपादन हुआ सबसे अधिक सोने का उतपादन हुआ चीन में दूसरे अस्थान पréeटा और तीसरे पेड़ा रूस नहीं दिलिखित में सबसे अधिक देस है यह प्रस्ट बहुत बहुत बढ़ाया है कितना देस है अफ्रिका में 14 प्रेगों तो फिर एसिया में कितना देस है याद रणा पड़े गा एसिया में 48 और यूरोप में इसे 4 कम है 44 तो आदित कमी है उत्री अमेरिका में मुख्ति एगर बात करें तो में नॉर्थ अमेरिका के तीन है जो कि आपको मिलेगा अमेरिका, कनाडा, मेक्सिको लेकिन कुल अगर जो जम्मेका उमेका जोड जारके पुड़ा तब हो जाता है टेस कंट्री ठीक ना काफी दिक हो जाता है वैसे अफरीका में कितना होगे चोवन यह आपको याद रखने काफी अच्छे से और एसिया में है अर्टालिस 648 अब हम आगे 66 का जो re-exam हुआ था इसका इसमें जोगराफी के 16 प्रसन आये हुए थे तो उसको क अर्धा करते हैं इसमें पहला प्रसन है राजास्थान में इस्थित खेत्री कहादान किसके लिए परशिध है खेत्री है तांबे के लिए और एक चीज तांबे के उत्कh sextron जाकि नरेसों थे हैं स्वामी व्यवाननंड का नाम करण की हुए थे जाने का परबंध किये हुए थे भारत किसम देश के साथ स्वतंत्र आवागमन रेजीम है स्वतंत्र आवागमन चा का आप यहां पर आ सकते हो तो यह है मैनमार के साथ मैनमार, option number यह यहां पर इपना सही है मैनमार, भारत में चंद्रहञ और भागा, चंद्रभागा जो कहते है नदी किन छेतर में बहती है ये बहती है ESPITY, ESPITY क्या होता है तो ESPITY जो है एक हिमाचल पर्देश का एक डिस्टिक है हिमाचल पर्देश का एक डिस्टिक है SPT वहाँ पर ये मुख्तिय बहती है और किसकी सहायक नदी है चंदरभागा तो ये याद रखना है आपको चिनाव की चिनाव नदी जो है वो सिंधु की सहायक नदी है और चिनाब को ही क्या कहते है चंदरभागा कहते है चिनाब को ही क्या कहते है चंदरभागा कहते है मिल इसका नाम करन अलग-अलग टैप से हो जाता है जैसे अगर हम बात करें तो चमबा जिला में जब चंदरभागा नदी पहुंचती है न उसका नाम बन जाता है चिनाब औ जाती है तो concept clear हो गया होगा कहां से क्या चीज़ बात है अगर चंबल नदी पर राना प्रताप सागर जल विधुत परयोजना किस राजी में इस्थित है एक ही उपरवाले प्रस्त में याद रखिएगा चंदर भागा कहां पर है हिमाचल परदिस ये सबसी important है चंबल नदी पर राना प्रताप सागर जल विधुत परयोजना किस राजी में इस्थित है ये मिलेगा आपको राजस्थान राजस्थान राना सागर प्रताप जो जल विधुत परयोजना है राना प्रताप सागर जल विधुत परयोजना राजस्थान चंबल नदी पर है ये भर मोर जन मत्पुर्द आता है गुजजर, कनोरा, लोहोली ये तो याद रखेगा गुजजर, कनोरा और ये एक भार मोर क्योंकि पूछा गया आ गया जवाहर ला नहरू बंदरगा किस राजि में स्थित है जवाहर ला नहरू है महरास्ट में महरास्ट इसका अध़ाटन हुआ था 18-1989 और ये भारत का सबसे बड़ा बंदरगा है जो महरास्ट बंदरगा है जवाहर नहरू बंदरगा वो सबसे बड़ा आगर वातकर आंधर पर्देस का जो विसाखा पत्नम है वो सबसे गहरा है सबसे गहड़ा है और विशाखा पत्नम को भारत का सबसे लेटेस्ट रेलवे जोन भी बनाया गया है तो याद रखना है आपको वो भी निम्03 लिखित में से भारत का कौन सा राझ्ये तामबे का सबसे बड़ा उतपादक है त stör लेकिन अगर उसी में आजया है तामबा का जो अयस्क होता है उड़े उसका जो होता है तो उसमें फिर राजस्थान आता प्रस्मों को समझिये अगर सीधा पोचे तामबे का सबसे बड़ा उत्पादक तब आप लिखिएगा मधिपर्देश लेकिन पूछे तामबा के अयस्क का सबसे बड़ा तब होता है रजस्थान वैसे अगर बात करें तो फिर रजस्थान ही सबसेदिक भंडार किया हुआ है जैसे अगर हम बात करें कि कोईला का सबसेदिक भंडार कहां पर है तो आप करते हो जहार खंड लेकिन सबसेदिक उत्पादन कौन करता है उत्सरजन कौन करता है तो वह है 36 गड़ तो ऐसा ही बात यहां भी है कास्मीर में पाहल गाम किस नदी के किनाड़े बसा हुआ है य यह लिद्दर नदी है लिद्दर नदी छोटा सा नदी होगा लिद्दर नदी डंड कारणी एच्छेतर है किस राजी में इस्थित है यह किस राजी में इस्थित है तो यह लगवग जो 36 गड़ टेलंगान और आंधर परदेस है उसके बांडरी पर आता है तो इस तीनों पर आ जाता है अंतर बंड़ा यहां पर निमनलिखित में से कौन सी मवेशी नसल है राजस्थान की नहीं है राजस्थान की इसमें से कौन सी नहीं है हल्लीकर यहां पर नहीं है हल्लीकर देखिए कुछ-कुछ प्रदस्ट जो होता है वो डिफिकल्ट था इसमें जो छिया स किस जाद कहां पर है वो थोड़ा मुस्किल हो जाता है तो इस टेप के प्रस्न को आप बहुत ऐसा नहीं कि इसको रट लेते हैं ऐसा नहीं किजिएगा तो आपको दिकर क्रियेड करेगा जैसे 150 नमर का एकजाम होता है आपको 120 नमर अगर लाओ तो सफिसेंट आप 100% बीच औंटारियो जील और इरे जील के बीच ऑप्सन नमर डी यह सब कहां पड़ता है तो एक तो लिखा गया है उतरी अमेरिका में ही है साथ ही यह जो USA है अमेरिका और कनाडा के बौर्डर पर है यह कहलो कि सीमा ही बनाता है वह ठीक ना सीमा ही बनाता है निम्दलिखित म आण्सर है निम्नलेखित में से कौन सा एक जर्मनी का कुईला छेतर नहीं है जर्मनी का कोईला छेतर इसमें से कौन सा नहीं है? तो लॉडण वेसीन लॉडण वेसीन है क्योंकि यह है फ्रांस का लोडेन वेसीन कहां का है फ्रांस का है जबकि रूर घाटी सार वेसीन और अचेन वेसीन यह सब है जर्मनी का जर्मनी रूस के किस सहर को उत्तर का वेनिस कहा जाता है उत्तर का वेनिस किस सहर को कहा जाता है तो यह हो जाएगा सेंट पीट्स वर्ग सेंट पेट्स वर्क, option नमर बी अपना सही हो जाएगा और रूस का, जैसे हम आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा देश है ये एसिया और यूरोप दोनों में फैला हुआ है तो रूस का ऐसा हिस्सा जो एसिया में आता है उसको हम कहते हैं सैवेरियन रिजन, सैवेरियन यूरोप में पिरेनीज परवत स्रिंखला किंदो देशों को अलग करती है पिरेनीज परवत स्रिंखला ये अलग करता है एस्पेन को फ्रांस से एस्पेन को फ्रांस से एस्पेन को फ्रांस, option नमर ए अड्डू प्रवालवित्ती किस महासागर में इस्थित है अड्डू प्रवालवित्ती मिलेगा इंडियन ओसिया में भारतिय महासागर में भारतिय महासागर अब 65 भी बीपीसी करते हैं जिसमें को तेरा प्रस्म जो आये थे वो भूगल से आयोगे थे कन्या कुमारी से सटी पहारी कौन सी है कन्या कुमारी से काडमम की पहारी काडमम की पहारी ये कन्या कुमारी से सटा हुआ पठारी है जो आपको केरल और तामिलाडू राजिये मिलेगा केरल और तामिलाडू ये मुखत चाहे के लिए परसित है निमनलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उप नदी है गंगा नदी घाटी के भाग कौन सी उप नदी है इसमें से तो यह उत्री कोयल नदी उत्री कोयल नदी जो है गंगा नदी घाटी का ही हिस्सा है और ये राची के आसपास मतलब ये मिलती है इधर से सुननदी और धर सी वो उत्री को एलाकी मिलती है निमनलेखित में से किस पहाड़ी पर चाहे का बगान नहीं है चाहे का बगान गिर्णार पे आपको नहीं मिलेगा जबकि कहां-कहां मिल जाएगा गिरदार पे नहीं मिलेगा जबकि कांगन देवन मुन्नाड में है गलेन वर्ट दी अवरेस्ट दार्जिलिंग में वहाँ भी मिल जाएगा निलगिडी चहवगान तामिलाडु में तो मिली जाएगा दार्जिलिंग तो फेमसी है इसके लिए और कूच बिहार दी एस्टेट जो पस्षीम बंगाल में कई वार पुछा गया है कूच बिहार दी एस्टेट ये पस्षीम बंगाल में है वो भी चाहे के लिए परसिद्ध है भारत के किस राज्य का सरवाधिक छेत्र घने पतजर वाले जंगल से घिरा हुआ है घने पत्जर वाले जंगल से है मधिपर्देश मधिपर्देश सबसे दिक वन आपको यहीं पे मिलेगा मधिपर्देश में निमनलेखित में से किस छत्र में परवाल भित्ती नहीं पाया जाती है परवाल भित्ती नहीं पाया जाता है केमबो की खाड़ी में केमबो की खारी में जो सबसे बड़ा प्रवाल भित्ती है Great Barrier Reef ये कहां मिलता है औस्टेलिया में औस्टेलिया और जो ये प्रवाल भित्ती है इसमें होता है केल्सियम कार्बोनेट केल्सियम कार्बोनेट और इसके लिए टेमपरेचर चाहिए 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 21 डिग्री सेल्सियस ये काफी इंपर्टेंट होता है बहुत इंपर्टेंट भारत के आसपास मन्नार की खाड़ी में आपको मिल जाएगा 2011 की जनगन्ना की अनुसार निम्नलखित में से किस धार्मिक समु में सरवाधिक साक्षर्ता दर्ज की गई सबसे अधिक साक्षर्ता है जैन में जैन धर्म में 86% के आसपास यानि 87% के लो तो 87% हो गया मुस्लिम कितने है 58% शिख भी कम नहीं है 67% है हिंदू की बात करें overall तो 68% है इसे 74 सबसे कम में आ जाता है मुस्लिम जो की 58 है और सबसे अधिक में है जैन जो की 87% के लो 87% निमनलिकित में से जनजाती और राज्य का कौनसा जोरा सही नहीं है जनजाती और राज्य का वो है टोंडा टोंडा केडल में नहीं आता टोंडा निलगरी के आसपास यानि तामिलाडू में आता है टोंडा जबकि भील गुजरात गद्दी हिमाचल परदेश कोटा तामिल निम्नलिखित में से भारत का कौन सा अध्योगिक आर्थिक गलियारा जपान के सहयोग से विक्सित किया जारा दिल्ली मुंबई गलियारा अगर बिस्फु का भूगल निम्नलिखित में से कौन सा देश भागौलिक छेतर की इद्रिस्टी से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है सीमा अधित सबसे बड़ा इसमें से अगर बात करें फिलिपिन्स क्यूबा न्यूजलेंड जपान में तो जपान सबसे बड़ा देश है जपान देखरो जपान से हर से टेम प्रस्टनार है तो कुष्टन बैंक का यह फैदा है कि आपको इंटरनेशनल भी किसको पटना है यह अगर पूरा पस्टिम की बात की जा है तो होता है रूस क्योंकि चिली जो है अगर आप वर्ल्ड में बनाओ ना तो इसे मालों हमने यहां पे एसिया बना दिया ठीक ना यह आपका अफ्रीका है यहां पर यूरूप च्टा सा बना दू यहां पर कॉस्टिलिया बना जो अगर आपको अंटर्क्टिका पर जाना है तो सबसे नजदिक कौन से देस का बॉंटरी है कहां से लोग जाते हैं तो वो औस्ट्रेलिया नहीं होता वो भी चिली ही होता है चिली तो चिली यहां पर हो जाएगा आंसर चिली ऑप्सन नमबर बी आपका सही है निम्नलिख करें तो सत्रा हजार पांच सो आठ है सत्रा हजार पांच सो आठ माल्दीब में भी कम नहीं है बारस सो है लेकिन फिर भी अगर बात करें इंडोनेसिया की तो सत्रा हजार काफी अधिक होता है निम्नलिखित में से कौन सा देश विस्व का सबसे अधिक केसर उत्पादन करन वाला देश है जुरेनियम उत्पादन करने में टॉप पे है कजाकिस्तान कजाकिस्तान इसमें बहुत बचे गलती किये थे मैं भी एक्जाम दिया हुआ था पेटी में में ड़ेजल टाया हुआ था तो इसमें बहुत बचे गलती किये थे कजाकिस्तान है सबसे अधिक जुरे यूरेनियम का भारत में अगर गोले तो आंधर पर्देश अगर अबड़क का भी बात करें तो भारत में आंधर पर्देशी टॉपर है जवाहर सुरंग कांदिरमान निम्नलिखित में से किस दर्रे के अंतरगत किया गया तियो बनी हाल दर्रा, बनी हाल दर्रा मिलेगा आपको जमू कास्मिर में बनी हाल दर्रा, वो ही पर है जवाहर सुरंग दक्कन ट्रेप पठार का गठन किस काल में हुआ था तो डकन ट्रैप का पठार हुआ था क्रिटेसियस ये क्रिटेसियस क्या होता है 60 से लेकर 68 मिलियन वर्स पहले की बात करे तो उसको जिक्र करते हैं क्रिटेसियस से क्रिटेसियस पस्चिमी घाट उतरी पुरवी छतर की पहारियों और अंडमान निकोबार दीप समुह में पाएज आने वाले बन कौन से होते हैं तो उसन कटीवन दिये सदा बहार बन उसन कटीवन दिये सदा बहार बन इसके लिए जो पानी होता है चाहिए 175 से लेकर 200 सेंटी मीटर 175 से लेकर 200 सेंटी मीटर इसमें मुक्तिया मोहगनी, रेड उड, आइरन उड ये सब जो है उसको हम सदा बाहर बन कहते हैं उसन का T1 ये सदा बाहर बन निमनलेखित में से किस राजिम में बन का विस्तार 75 प्रतिसत से अधिक नहीं है तो ये मधिपर्देस में आपको मिलेगा 33% के आसपास बरतमान में ये 30.73% है याने एप्रोक्स 31% कह सकते हो दुनिया में 33% चाहिए ऐसा कहा गया है भारत के गरवात करें तो 22% है पुड़े भारत में जोर जार के 24% कर देता है फोरेस्ट और बन लगा के तो एवरेज से यहाँ पर अधिक है लेकिन जो सबसे अधिक फॉरेस्ट है वो कहाँ पर है मिजोरम में है मिजोरम इसी उपर वाले एक प्रस्थन में कहा था कि मिजोरम और मनीपूरी मुझे confusion है, तो मिजोरम सबसे अधिक है, तो यहाँ भी प्रस्ट न जया है कि 75% से अधिक नहीं है, यानि कम है, तो मदिपर्देश हो जाएगा, क्योंकि मिजोरम में सबसे अधिक है, तो यह आपका है 85.44%, नागालेंड की बात करें, तो नागालेंड में 74.something है, मेगालें, मेगालें में भी काफी अधिक है, 76.33 है, तो यह सब काफी अधिक फॉरेस्ट है, यहाँ पे, लेकिन परसेंटेज में, सबसे अधिक अगर पूछ दे, तब मदिपर्देश में ही है, जैसे उपर एक प्रस्ट पढ़े थे ना, जनजाती वाला, आदिवासी वाला, तो उसमें भी मिजोरम में सबसे अधिक था, लेकिन अवादी में, मदिपर्देश में सबसे अधिक था, आगे प्रस्टने, कतर पर विचार कीजिए, और तो पहला तिया ग्रेटर हिमाले, अ किस राजी का है, इसका उत्री भाग सुस्क एवं आदिर सुस्क है, मतलब कोस्टल वाला कोई राजी है, इसके मध्य भाग में कपास की खेती होती है, तो गुजरात तब तो फिक्सी हो जाएगा, खादान फसलों की तुलना में नगदी फसल की यहां पर मुखता होती है, तो गुजरात यहां पर अंसर हो गया, अगे बिस्व का भुगोल, बर्तमान में सक्स गाम घाटी है, सक्स गाम घाटी, यह मिलेगा आपको पकिस्तान, पकिस्तान के सासन में है, बर्तमान में, सक्स गाम घाटी, पकिस्तान, अराम को तेल कंपनी, किस देश से संबंधित है अराम को है सौधी अरब का, सौधी अरब, अराम को कम्पनी, निमनेलिखित में से सबसे लंबी परवत स्रिंखला है, सबसे लंबी परवत स्रिंखला रॉक की, रॉक की तो हाँ दिया है, option number, C यहाँ पे सही हो जाएगा, क्राल एक प्रकार की निडमित सन रचना है, क्राल ये आधा हिस्सा किस देश में है यह सबस्यादिक मिलेगा आपको चीन में आप्सन है ही नहीं तो आंसर बंजेगा ही लेकिन सबस्यादिक कहां पर 50% चीन में ही है बिस्व का सबसे सुस्क रेगिस्तान सबसे सुस्क रेगिस्तान आठा कामा देखी सबसे बड़ा अगर हो तो सहा से गूगल से आया हुआ था जिसमें पहला प्रस्थन है वह दर्रा जो सरवाधिक उंचाय पर अवस्थित है वह नाथुला दर्रा काफी उंचा है चवालिस सो चार इतना मीटर उंचा है चवालिस सो चार नाथुला ओप्सन नमबर सी यहां सही है और यह हिमाचल परदेश से मिलेगा मेली हिमाचल परदेश में है नाथुला काड़वास मिर्तिका जो जाफ्रान यैनि केसर की एक अस्थन्य परतार है कि उत्पादन के लिए उपयोगी होता है यह कहां पाया जाता है कासमीर हिमाले में कासं जभी केशर की बात हो तो हिमाल एकास्मीर भ्हारत के निम्न राजियों में से किसे चीनी का कड़ोड़ा कह बहारत में चीनी थे थार उत्तर प्रदेस है जैकना आलू ये चावल भी नहीं आप अंधर परदेस टोप पर निवन कौंसा मेघाले पठाळ पठाड कान से नहीं यहां पर भूवन पहाड यह जबकि ग्यारों खाशी जन्तियां मेघाले टिक करो क्योंकि जन जाती हो पहार हो नदी हो ज़ड़ना हो सब कुछ इसी नाम का हवाब है निम्द लिखित में से कौन सा एक अस्थल बद्ध देश है लेंड लॉक जिसका समुदरी से टच नहीं करता है तो लेंड लॉक कंट्रे इसमें से कौन सा हो जाएगा तो यह है हंगरी हंग और बेलारूस दिया गया था तो हंगरी और बेलारूस दोनों क्या है अस्थल रूद देश है उसमें युक्रेण भी आप्सन था युक्रेण ब्लेकसी से टच करता है तो युक्रेणियों का वेशेस पढ़ लिजिए गा भी क्योंकि रूस के साथ युद चलाता ना चली ड है च्छहत्रिफल में सबसे बड़ा है बौरिनीव में बौर्नीव यह सा प्रस्ण हर्ट होता है आपको देखना पड़ेगा कून सा कंट्री बढ़ा है चोटा Іगों सफ जो बिश्व में रेसम का सबसे बड़ा उत्पादक है। रेसम का सबसे बड़ा उत्पादक तो चीन है। संजुक्त रास्ट अमेरिका को पीछे छोड़कर बिश्व के निमने देशों में से कौन सा देश कच्चे तेल का सरवाधिक उत्पादन करता है। कच्चे तियल का सबसेद्य कुपादन करता है सौधी अरब, सौधी अरब, option number C, 63 भी BPSC में भी भूगोल के 14 प्रस्न आये हुए थे, उसको complete करते हैं, इसमें पहला प्रस्न है, भारतिय जनगन्ना 2021 के अनुसार, पुरुसों एवं इस्त्रियों, दोनों में प्रतिसत साक्ष किस राज्य में नियुन्तम है, overall 2011 में जनगन्ना हुआ, उसमें साक्षर्ता में किस राज्य का नियुन्तम अस्थान है, वो है बिहार, बिहार का जो एजुकेशन है, वो 72, 71.2% है, क्योंकि महिला वाले में 68.something है और पुरुस का 75.something है, तो overall, 71 ये 72% कहा जाता है बिहार का, बिहार से थोरा ओपर कहलो तो अरुनाचल परदेस का है, सबसे अधिक केरल का है, भारत के एकी सराज्य में कापास का आस्तन उतपादन सबसे अधिक होका अंदर परदेस में, अगर आस्तन उतपादन की बात करें तब नहीं तो अगर यहां पे option गुजरात रहता, तो हम ग पर आता है पहले आपका नाम याद करना पड़ेगा दो तिन जैसे कि गुजरात हो गया गुजरात दूसरे नमर पर कौन मैंने कहा महराष्ट्र महराष्ट्र उसके बाद त्यलंगाना और उसके बाद आंध्र परदेश कोस्टन नमर सक्षिन निम्नलेखित में से किस राजी म सरवाधिक छहत्र वनों के अंतरगत पाया जाता है देखिए सरवाधिक छहत्र की बात करें तो यह कई वार जिक्र हो चुका भी तक कि मध्धि परदेश में सबसे अधिक छहत्र में बन फैला हुआ है वहीं पे है सत्पूरा जंगल काफी वड़ा है सत्पूरा जंगल मध् परदेश होगा लेकिन याद रखिएगा छ्छेत्र में वन सबसेदिक मध्य परदेश में और प्रतिसत में सबसेदिक कहां पे था मिजोर्म में मिजोर्म कितना परसेंट था एप़्रॉक्स 86 प्रतिसत क्योंकि 85.7% तो 86 परसेंट उपर पड़े हुए थे याद होगा अभ निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित है नदियों द्वारा मिट्टी होता है जलोड जलोड मिट्टी और जो भारत देश है उसमें सबसे अधिक जलोड मिट्टी ही है चालिस प्रतिसत मिट्टी है चालिस मिट्टी चालिस प्रतिसत पुरानी जल जलोड मिट्टी को और जो नया जलोड मिट्टी होता है उसे खादर कहते हैं इसको थोड़ा याद रखिएगा भारत के कुल बिधुत उत्पादर में जल बिधुत का योगदान कितना है जल बिधुत का योगदान अगर बात करें तो 12.3 प्रतिसत हलाकि आप इसको बीटिक क काफी खतरनाक होता है मैं एक जामपल देता हूँ हलाकि जब साइंस का प्रस्न करेंगे एक प्रस्न है उसमें पानी का पी एच कितना होता है ठीक ना पानी का पी एच कितना होता है जैनरली मैं भी टिक किया था 7 पर वो गलत हो गया था जो आंसर सीट आया उसमें था इन मे क्या गया है कि जो विधूत से उत्पादन होता है 2020 के मार्च में यह आंकड़ा आया था बारह दसमलव 3% हम लोग करते हैं जल विधूत से तो इसलिए बारह प्रतिसत नहीं होगा ऑप्शन नमबर यहां पर सही होगा तो उसके रेकॉर्डिंग आपको देखना है भारत में सबसे दिक उत्पादन जो विजलिका होता है वो कोईला से होता है थर्मो एलेक्टरिसिटी से और सबसे कम होता है पवन उड़ जासे पवन उसका त्फिर निकलियर स्टेप से है भारत के जन संख्यां अध्यान में अच्छा यह बन रहा है सौथ कोडिया में सौथ कोडिया में याद रखी रही है फ्लोटिंग वाला तैड़ता हुआ और अभी जो चीन में ऑलंपिक हुआ है 2000 समर ऑलंपिक 2022 वाला इसमें ऑलंपिक हेल में जो भी लेक्टरिसिटी जाएगा वो सॉलर पैनल पे भी जाएगा साथी इंट बारवाडोस नहीं रुखो एंटीग वाल बर्बूडा है एंटीग वाल बर्बूडा जो है वह 102 नमर का देश बना हुआ है और मैंने बारवाडोस वह सबसे लास्ट है इंडिपेंडेंट कंट्री बना वह पहल अभी भी इंगलेंड की महरानी के अंतरकत काम करता था अब वह इंडिपेंडेंट बना तो चलो अब इसको चोड़ो अभी हम बात क्या कर रहे है जो जनगन्ना वर्थ अच्छ यह प्रस्ण है ना भारत की यह मैं कहां से कहां कुछ से ब्याटा है अच्छ उपर का प्रस्ण था इससे यह प्रस्ण आ गया था चलिए यह प्रस्ण है भारत की जनसंख्या अध्यन में कौन सा गन्ना वर्थ डेमुगराफिक डिवाइन के नाम से जाना जाता है डेमुगराफिक डिवाइन इस नाम से जाना जाता है 1921 का क्योंकि हमेशा से देखा गया है कि जनसंख्या में ब्रिधी होता है लेकिन जो 1911 से लेकर 1921 का दस वर् 0.31% का कमी आया हुआ था तो इसी लिए उसको demographic divine कहा जाथ अगर प्रस्न ये आ जाए कि demographic divine क्या होता है तो आप कहा सकते हो कि जन संख्या में जो दसा की ये कमी आता है उसी को हम demographic divine से संबोधित करते हैं तामिलाडू में सरवाधिक सूती बस्तर के कारखाने कहां पाये जाते हैं सब से दिखा कोयम बटूर में कोयम बटूर निमनलिखित में से भारत का कौन सा राज ये रवर के उत्पादन में अगरनी है रवर के उत्पादन में अगरनी है केरल केरल रवर के उत्पादन में अगरली है इसके बाद जो है वो तामिलाइडू और करणाटक का अस्थान आता है रास्ट्रिय जलमार्ग अच्छा रवर में जो रवर तो काफी हलका होता है ना मतलब आप देखते हो कि जो समान को बैंड करते हैं यह सर में लगाती है लड़की सबनाता है लकिन गारी का टैडड्य होता है वह भी रवर यही हलता है तो रवर को कठोर करने के लिए करवर उसमें कारवन मिला तो यहां भी हम कारवन मिलते हैं कारवन जितना अधिक करेंगे लौह का क्वैलिट्टि क्या होगा कम होगा सबसे अच्छा लौह कौनसा होता है धल्वा लौह धल्वा या पिट तो इसी को खा जाता है जो रो टैरन में कहा रहा हूँ न ढलवा सबसे ख़ड़ा भो तो इसमें कारवन का मात्र आधिक होगा आगे देखिए रास्ट्रिय राजमार्ग 1 जोडता है रास्ट्रिय राजमार्ग 1 हल्दिया से इलहाबाद को जोडता है तामबाख खननन के लिए तामबाख खननन के लिए राजस्थान का खेतरी जो है वो प्रसित है अब विश्व का भूगोल है 10,000 इसापुर्व में विश्व की जनसंख्यां कितने थी विश्व की जनसंख्यां और स्टैम में 5,000 थी 5,000,000,000 तो answer यहाँ पर दिया गये this क्योंकि 5,000,000,000,000 था अllaकि 5,000,000,000,000 mein 小00 सब्सक्राइब जला कोकस अभी 7,000,000 के आसमस कोकस प्लेट किसके मध्य पाई जाती है रिपीटप्रस नहीं है मध्य अम votes प्रासान्त प्लेट के बीच माध्य अमेर्का और प्रसांत प्लेट के बीच कोकस प्लेट पाया जाता है और विस में 6 परमुक और 20 छोटे-छोटे प्लेट है जो 6 परमुक है वो समझे लोग पूरा जो कॉंटिनेंट है उसे फैला हुआ है संजुक्तराज अमेर्का का रस्ट बॉल संजुक्तराज अमेर्का का रस्ट बॉल निमनलिखित में से किस प्रदेश से समंदित है रस्ट बॉल जो है लोह उत्पादन करने वाले छत्र को कहा जाता है रस्ट बॉल तो ये इनमें से कोई नहीं हो जाएगा क्योंकि ये पीट्स वर्क तो होगा ही साथी जो ग्रेट लेक्स प्लेस है ना प्रेस दोनों लोहा के लिए प्रमुक है तो आंसर एक से अधिक हो गया ओप्सन नमर बीरए निम्नलिखित में से कौन सा बिस्व का कहवा पतन के नाम से जाना जाता है तो अधिक किस देश के पास है वह वह सवसे अधिक किस देश के पास है बेनेजुएला वेनेजुएला काफी न्यूज भी रहता है हमेशा से क्योंकि इन्फलेशन जो महगाई है वो सबसे अधिक मिलेगा आपको वेनेजुएला में भारत में महगाई रहता है फोर प्लस टू माइनस टू यानि दो से लेके छे के वीच में मतलब किसी बस्तू कदाम अगर 100 रुप कर दाक स है मतलब काफी अधिक है इतना महगा हो गया कि बात ही छोड़ो सबसे अधिक महगा है वेनेज़ुएला राजदानी कoraकस इए पर यह से सuren گदाग के मध्या है अक्छानषे घास जख्षिन अमेरीका के मध्य जो अक्षानसी घास का मैदान यह तो पम्पास है. Pumpass Dakshin America के घास के मुरहतन को Pumpass कहते हैं वो यह एक होता है Phariore वो उत्री अमेरिका कहोता है Pharioreore जो है वो उत्री अमेरिका का Asiapage यह मद्ये Asia का Asiapage और कुछ पार्ट में उरोप में भी आता है अगर option में उरोप हो और एसिया नहीं हो तो आप यूरोप में भी टिक करो हो क्वलेट ये तो दक्षिन अफरिका का है और जो आ सन्वारा और ऊस्टालिया के राजधानी कहां पर केनूआ यहां के Queensland पे है मतलब यह से अस्टलिया का मैप है ना तो यहां पे इस सेड में मतलब पुर्वी भाग में पुर्वी उत्तरी भाग में है यह निम्नलिखित में से कुल गार्डी में कौन सी क्रिया संपन होती है कुल गार्डी में कौन सी क्रिया संपन होती है सोना का खनन होता है वहाँ पे सोना गा निम्नलिखित सागरों में किसमे औसत लवंता सरवाधिक है औसत लवंता सबसेदिक होता है जो डेडिसी है मिर्त सागर डेड़ इसी काफी अधिक है इसमें आगे प्रस्ण प्यात में अच्छा यह तो हो गया खत्तम आगे 57 59 इसमें कुल 16 प्रस्ण जो गरफी से आया थे और जैसे मैंने कहा था कि इसमें चार ही option है पाचवा option नहीं होता है यह असान होता है तो इसको भी complete कर लेज़े ताकि आपको overall idea लगेगा कि स्लेवस में कैसा क्या change हो है pattern में और मैंने हड़ एक question लब हड़ एक topic में यह से टवाई complete करवाया ताकि आप comparison कर पाऊ प्रस्ण है पैनाइन जो यूरोप में है और अड़ावली भारत में यह किसका उदाहरन है यह पुरानी परवत श्रिंखलागा भ्रंस परवत जिसको कहते है तो पुरानी परवत श्रिंखलागा भ्रंस परवत बैग्यानिक जिन्होंने सर पर्थम खोजा कि प्रित्वी सुर्ज के चार ओर घुमती है यह खोजा तो coppernikas ने coppernikas 1620 सदी का ही यह बैग्यानिक था coppernikas और यह कहां का था पूछा जाते है आज भी पॉलेंड का था पॉलेंड और अभी पॉलेंड काफी न्यूज में है पॉलेंड यूक्रेन के बगल में ही है पॉलेंड और यह एक landlock country है landlock पॉलेंड के बगल में बेलारूस है बेल दूसरा सम्द्र जैसा है तो इसलिए कनाडा जिसकी राजधानी है ओटावा विस्व में aluminum का सबसे बड़ा उत्पादक है aluminum का सबसे बड़ा उत्पादक है USA USA साथे USA में मक्का भी सबस्यदिक होता है मक्का निम्नलेखित नदियों में से उन सहरों का मेल कीजिए जिनसे होक पर नदियां बाह रही है मतलब एक तरफ सहर का नाम है दूसरे सरफ नदी का नाम है आपको मिलाना है इसमें तो जो असान दरा है जैसे सीन नदी कहा है सीन बहती है पेरिस में पेरिस में बहती है सीन नदी राएन पता होगा राएन नदी रोटर डैम में बहती है रोटर ड लेते हैं रोटरडेम राइन पेडिस में सीन नदी बुड़ापेस्ट में डैन्यूग और वनसिंग गटन में पोर्टो मैक निमने लिखित में से कौन सा सहर धातू के बैपार का सबसे बड़ा केंद्र है धातू के बैपार का है जोहांस वर्ग तो ऑप्सन नमर यहाँ पर क्या हो जाएगा एस ही हो जाएगा यहाँ पर सोना और अने खनीज के लिए यह काफी बिसुमी परसित है तो कुल हमने अगर करें तो दस प्रेक्टिस किये हैं दस कोस्टेंट किए है और प्रते कमें किसे में 10 प्रसंट परस्ति किसे में 15 अवरल शुक्तर बढ़र भी कर दे तो यम तो यहां इस वीडियो को मेंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप उस पर सेर्वेर कर दीजिएगा, ठीक ना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जाहिए तो, नमस्कार जाहिए दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official, और अब हम Eritadia का जो BPSC के कर लेना चाहिए, तो हम वही topic wise कर रहे हैं, हमने history पूरा complete कर लिया है, तो उसको जरूर देख लिजिएगा, हम एक पर लिस्ट बना दिया है, उसका link description box में डाल देंगे, और इससे पहले जो history किया था, तो आप देखे होगे, परतेक सेट में 25 से 30 प्रस्ण history के आ रहे हैं अभी हम इस वीडियो में बिहार से समंधित, जो भी प्रस्ण अभी तक पूछे गए हैं, BPSC के exam में, वो हम complete करेंगे, वीडियो को ध्यान से रखिएगा, definitely आपके exam में help करेंगा, साथी टेलेग्राम ग्रूप जिरूर जूर जाईएगा, वहाँ जो मैं topic wise, topic cover करता हूँ, important topic, उसका PDF वहाँ भेज़ता हूँ, तो वह आपको help करेंगा, और जो जो complete करेंगे, आपको यह एहसास हो जाएगा, कि question bank complete करने से कितना प्रस्ण रिपीट होता है, तो चले शुरू करते हैं, बिहार विसेस, यह 66 जो हुआ था उसका प्रस्ण है, बिहार के प्रथम मुख् मंत्री थे स्रिक डिसन सेंग, स्रिक डिसन सेंग, जो कॉंग्रेस का गठन हुआ था, द्लम्मिली कॉंग्रेस मंत्री मंदल का, उसमें यह मुख्य मंत्री बने थे कब 1937 में, 1937 में, और फिर जब भारत अजाद हो गया, यह 47, हलांकि बिहार में यह 1946 से लेकर 1961 तक मुख्य म हितिस की बात है, उस टैम में यह पोस्ट मुख मंत्री नहीं कहलाता था, उस टैम में यह पोस्ट परधान मंत्री कहलाता था, और साथी बिहार केशरी, बिहार केशरी का जो उपादी है, वो दिया गया था, स्रिक डिसन सिंग को, बिहार में कॉंग्रेस का प्रथम अधिव अधिवेशन हुआ था वो हुआ था 1912 में 1912 में बाकिपूर अधिवेशन था बाकिपूर अधिवेशन तो आंसर हला कि बाकिपूर है नहीं जब बाकिपूर पटना में ठीक ना तो option नमर यहां पे पटना हो जाएगा ए यहां पे सही हो गया इसके अध्यक्षते आर एन माध और फिर एक तो यह हुआ था 1912 में फिर 10 साल के बाद जो दूसरा अधिवेशन हुआ वो हुआ 1922 में बिहार में ही हुआ था इसकी अध्यक्षता कर रहे थे चितरंजन दास जैपरकास नरायन को कौनसी उपाधी दी गई थी जैपरकास नरायन को लोकनायक की उपाधी दी जय प्रकास नरायन को बिहार की अस्थापना कब की गई थी बिहार की अस्थापना 1912 में क्या गया था 1912 में ये किस राजी से अलग हुआ था बंगाल से अलग हुआ था 1912 में उसके बाद फिर एक प्रस्न आता है कि उडिशा से कब अलग हुआ था 1936 में उडिशा से अलग तो सब कुछ याद रखियेगा और साथ 22 मार्च को हम मनाते हैं बिहार दिवस 1912 यहां पर आंसर हो गया बिहार में तिन कठिया पद्धती में नील की खेती के लिए भूमी का कितना अमानत रखा गया था तो इसका नाम ही था तिन कठिया एक कठिया में 20 धूर होता ठीक नाइ 2017 में महत्मागंधि का पहला सत्यागड़ा था चमपारण से जिया रखियेगा राम बिलास पासवान अपना राजनेतिक सफर किस राजनेतिक दल से प्राडब किया था यह था संजुकत सोचलिस्ट पार्टी पार्टी औप्सन नमर ची बिहार के राजनेतिय इसंग्या प्रसाद सिंग पहली बार किस लोकसभा से निर्वाचित हुए थे यह वे थे ग्यारवी लोकसभा ग्यारवी लोकसभा इनका 2020 मिन का मिरती हुआ था इसलिए इंप्रोटेंट था उस्ट है चंपारन में इंडिगो की किसानों की दसा में गांधी जी का ध्यान किसने आकरसित क किया था जो चंपारन सत्यागरा हुआ था उसमें महात्मा गांधी को मिल्ली किसमें बुलाया था तो राजकुमार सुक्ला राजकुमार सुक्ला उन्नीसों सोल्ला में उन्सों मिल्यकात हुआ था कॉंग्रेस अधिवेशन में ही और 1917 में वो चंपारन आये हुए थे महात् ग्रे अगर स्वामी सहजानंद निम्नलिकित में से किस से समंधित है स्वामी सहजानंद किसान आंदोलन से बिहार में किसान आंदोलन से ये कब हुआ था 1929 में, 1929 में हुआ था किसान आंदोलन, साथी 1936 में जो ये हुआ था अखिल भारती किसान सभा, इसकी भी या अधिक्स्ता करते या सामिलते ये लखनों में हो रहा था, अखिल भारती किसान सभा, 1937 और 1929 में बिहार में किसान आंदोलन शुरू ही किय थे स्वामी साहजानन्द, आगे प्रसन है, निमनलेखित में से कौन सा, भारत में गांधी जी का पर्थम सत्यागरह आंदोलन था, जिसमें उन्होंने सविने अवग्या का प्रयोग किया था, स पॉस्टन पैंक पढ़ने से ये फायदा होता है, कि आपको कौन सा टॉपिक जामी कितना पढ़के जाना है, वो आइडिया लगता है, बिहार में 1857 के बिद्रोह का निर्थितु किसी ने किया था, 1857 में जो बिद्रोह हुआ था, उसमें बिहार में, या बिहार की तरफ से क कानपूर से, कानपूर से, नाना साहब के सहयोगी ही थे, मुल्वी अमदुल्ला, मुल्वी अमदुल्ला, इनका कुछ खास था नहीं, कुबर सिंग, कुबर सिंग तो बिहार सही कर रहे थे, एक है लक्ष्मी भाई, ये जहासी से और बेगम हजरत महल ये लखनो से, बेगम सुपोल ये भी सही है, खारवार भागलपूर ये भी सही है ये आपका गलत है मुंडा जम्मूई ये मुंडा बिहार के उत्री सेड में यानि तो जो हरकंड है उस सेड में होता है बिहार राज्य के कुल भगौलिक छेतर की तुलना में समस्त वन छेतर का प्रतिसत कितना है तो भारत में साथ दसम लव साथ छो प्रतिसत तो अंसर यहां पे यह होगा साथ दसम लव साथ छो प्रतिसत निमनलखित में से किस जिले में बिहार का एक मात्र राष्ट्य उद्यान है तो ये मिलेगा आपको पस्मी चमपारन में पस्मी चमपारन जो बालमी की राष्ट्य उद्यान है साथ ही एक और नया राष्ट्य उद्यान बन रहा एडजेक्ट नाम मुझे पता नहीं अभी तो अगे अगर याद आएगा बता देंगे, पर अब लोग भी धियान रखिएगा, अभी तक एक मात्र रास्टिय उद्ध्यान था, बालमी की नेस्नल पार्क, पस्मी चमपारण में है, ठीक ना, एक नया बनड़ा, अगर नाम याद आए तो हम बताएंगे अभी, यह तो अब यहाँ पर जो भी नदिया है, वो गंगा की सहायक नदियों और सब उपर से नीचे की तरफ आती है, तो यहाँ पर कोई भी नहीं है, अप्शन यहाँ पर इस है, बिहार के निम्न जिलों में से, किस जिले में ही, पीड मोट स्वैंप मिटी पाई जाती है, पस्मी सबसे बारा डिस्टिक, बिहार के निम्न प्रसासनिक बिभागिये जोरों में, जेकिस जोरे में गंगा नदी नहीं बहती है, गंगा नदी कहां नहीं बहती है, कोशी मगध में नहीं बहती है, जबकि दरभंगा मुंगेर, पुर्णिया भागलपूर, तिरुद सारन इस सम में गंगा नदी बहती है अंज़र यहां पर है डि वर्ष 1632 में बिहार के पटना सहर में कौन सी कमपणी ने अपनी फेक्टरी अस्थापित के थी डच इस्ट इंडिया कमपणी कभ 1632 में 1632 में और यहां पर चीनी सूती बस्त राफीम सोरा इस अवका पेपार करती थे आगे परस्त बिहार सरकार ने अगस्त यह रठाड़ा में एक नई योजना सतत जिविका पारजन देखे यह जो पुराना मतलब जो योजना है न वो आपके लिए कोई भी इंपोटेंट रही है मतलब जैसे अभी आप 2022 में एक्जाम दीजिएगा तो कोशिज कीजिएगा 2020 के बाद जो भी योजना है उसको कवर कीजिएगा बिहार सरकार के साथ निश्चयों में निमनलेखित में से कौन सा समलित नहीं है निमनलेखित में से कौन सा समलित नहीं है साथ निश्चय में से तो पहला है महिला रोजगार जो सब है वो ही पहले पैट लेते हैं रिखना जैसे आर्थिक हल युवाओं को बल, आर्थिक हल युवाओं को बल, तो ये तो होगा, आरक्षित रोजगार महिलाओं को अधिकार, आरक्षित रोजगार महिलाओं को अधिकार, तो महिला रोजगार ये हो जाएगा, हर घर बिजली लगातार, हर घर बिजली लगातार, पुचाले निर्मान, घर का सम्मान, तो ये भी होगा, अब सर बढ़े आगे बढ़े ये सब है, तो बाल कल्यान जो है यहाँ पे नहीं है, ऑप्शन नमर डी, जो साथ निश्चाय हैं याद रखिएगा इसको, बिहार का प्रति व्यक्ति, सुन्य राज जी घड़ेलू कीमतों पर देश की तुलना में कम है, ये 2018-19 में यह कितना था, तो ये था राश्ट्री आउसत का 33 प्रतिसत, भारत के निर्वाचन आयोग ने कब भी हार बिधान सभा 2020 के आम चुनाव के लिए, प्रेस नोट जाड़ी के आयो, तो 25 सिप्टेमबर 2020, 25 सिप्टेमबर 2020, दे बिहार सरकार ने 1 अप्रेल 2019 को सार्वजनिक बीत्य परबंधन पर नाली, जो CFMS की सुरू की, यहां कैसी पर नाली है, तो यह एक किस परकार की, यह राजी के समस्त बीत्य किडिया कलापों को ऑनलैन और कावज रहित बनाएगी, साथी अस्थानिय निकाई सहित, राजी सर कर्मन पुरुसकार परदान किया, यह पुरुसकार दिया गया, यह पुरुसकार दिया गया मक्का और गेहूं के उत्पादन और उत्पादक्ता के लिए, मतलब इस सेट में अगर हम 25 परसन देखे हैं बिहार से रिलेटेड, तो देखे हो कि 55 परसन है, वो current affair के थे वो भी अब निक्स्ट 66 का जो रिएक्जाम हुआ था, उसमें बिहार से 21 परसन है, उसको complete करते हैं, बिहार का कौन सा सहर, पांच पहाडियों से घिरा हुआ है, तो बिहार का जो राजगरी है न, जो मगत की राजधानी थी, राजगीर, राजगीर, वो पांच पहाडियों से घिर अंजर यहां भी बनेगा यह, राजगीर का नाम याद रखिएगा, बिहार के प्रथम राश्टर पती, भारत के प्रथम राश्टर पती, डॉक्टर राजदर परसाद, किस राजजी से थे, ते थे बिहार से, और एक मात्र राश्टर पती थे, जो दो बर्स तक रहे हैं, तो दो बर्स यानि दो टेन्यूर कंप्लिट किये, 10-12 बर्स तक ही रहे हुए थे, दो टेन्यूर तक बनने वाले एक मात्र रास्ट पती है, बिहार चात्र सम्बेलण का सुहलावा अधिवेशन कहां हुआ था, सुहलावा अधिवेशन हुआ था हजारी पाग में, पशानिक संस्कृती थी औप्शन अमर्सी, बावा ठाकुरदास ने पटना में की सोसैटी की अस्थापना किये हुए थे, राम्क्रिस्न मिसन सोसैटी, सोतं अंदरता पस्चाथ, बिहार का परथम राजिपाल कौन बना था? बिहार का प्रथम राज्जी पाल कौन थे जैराम दास दौलत राम और ये कौन थे मुखे मंतरी स्रेक्रिशन सिंग वर्ष 2020 में बिहार के कितने जिलों में 10 लाग से कम जन संख्या थी कितने जिले में 10 लाग से कम क्या वादी थी वो तीन जिला था सिभर, सेखपुरा और लखी सराय बिहार में निमने लिखित में से किस अनाज का प्रती हेक्टेर उत्पादन सबसे अधिक है सबसे अधिक मिलेगा आपको मक्का मक्का, भारत में सबसे अधिक उत्पादन किसका होता है गेहू, फिर चावल, सौरी चावल अधिक होता है, 33% होता है, फिर गेहू होता है 26% उसके बाद होता है सुगर केन, यानि गन्ना उसके बाद होता है मक्का चौथे नमर पर आता है मक्का और मक्का का सबसदिक उत्पादन दुनिया में अमेरिका भी होता है USA में बिहार में मचली उत्पादन करने वाले अग्रणी जिले कौन से है मचली उत्पादन में अग्रेनी जिला मधुवनी और दर्भंगा मधुवनी और दर्भंगा उप्सन नमबर A यहां पर सही है साथी 2022 जो वर्स है इसका थीम जो होता है एर जो घोसित किया जाता है UN के द्वारा तो मतस्य पालन का वर्स इसे घोसित किया गया उत्पादन छेतर की द्रिष्टी से बिहार में सिर्स स्रेनी की दाले कौन सी है जो सबसे अधिक होता अच्छे रैकिंग की दाल कौन सी है मूंग और मसूर उप्सन नमबर C बिहार में गन्ना उत्पादन में अग्रेनी जिला गर्णा उत्पादन में अग्रणी जिला है पस्तिमी चंपारन और भारत में सबसे दिक गर्णा उत्पादन कहां पर होता है उत्तर परदेश में उत्तर परदेश बिहार के किस जिले में सबसे अधिक नहर सिंचित छेतर है सबसे इधिक नहर सिंचित में आपको रहतास में रहतास option number C बिहार की वेजले कौन से हैं जो 2001 और 2011 में करम सा सबसे कम ग्रामीन महिला सक्छर्था दिर थी किसंगंज और सहर्जा किसंगंज और सहर्जा किसंगंज में मतलब गर बिहार की पुड़ा बात करें तो वो कितना है अर्थर दसमलब 8% है पुड़ा बिहार का 8% हालांकि इस बार जो जनगन ना आया तो सहरसा में महिला का इसरी में काफी सुधार हुआ है बिहार अर्थ फ्यवस्था की विकासदर वर्ष दो हजर अठार से उननीस में इस्थिर कीमतों पर क्या थी दस दसमलब पांच तीन परतिसत ऑप्शन नमर डी यहां अपना सही है बिहार राजजी सकल राजजी मुली वर्धन GSVA में किरसी और संबंध चहतरों का योगदान बितिय वर्ष 2017-18 में कितना था तो 22 परतिसत था वर्ष 2019 में बिहार राजजी में बिजली छंता क्यों परतिसता क्या थी बिजली उत्पादक्ता था 47,67 मेगावाट किस खद्दान उत्पादन के लिए बिहार को किरसी कर्वन पुरुषकार 17 अठाड़ा मिला था किरसी कर्वन पुरुषकार रुस्टम गेहूं के लिए मिला था गेहूं कूबर सिंग जगदीश पूर में कब प्रविष्ट हुए थे ये 1858 में 22 अप्रिल को बिहार के प्रथम सामेकित चेक पोस्ट कवस्थापित किया गया था सामेकित चेक पोस्ट 2018 में अब 65 वाला शुरू करते हैं बिहार के प्रस्थन कास्मीर घाटे के अंतिम मुस्लिम सासक युसूप साचक जिन्हें मुगल समराथ अकवर दुआरा बिहार में निर्वासित किया गया था उन्हें कहां दफन किया गया था नालंदा में आपसिन नमर टी बिहार- लाज्य पडियतन विकास निगम का टैगलेन किया है O Generation C बिहार- राज्य में गंगा के किनाड़े स्थित जिला कौन कौन से है गंगा के किनाड़े बारह जिला इस थे थे, बारह, option नमर C, देखें ये सेट, ये जो एक्जाम है न मैं भी दिया हुआ था और इसमें मैं qualify किया हुआ था, मुझे 112 नमर आया हुआ था इसमें, तो आप लोगी पढ़ियेगा हो जाएगा, मैं आप लोगों को पढ़ाते पढ एक्जाम दिया था और इसे मैरा पीटी हो गया था, मैं मैं इसका त्याड़ी नहीं किया था, एक्जाम भी ने दिया, क्योंकि लोगडोन लगया हुआ था, और अलाकी त्याड़ी भी नहीं था, उसका भी, सही में, तो सही से पढ़ियेगा तो हो जागा, डिफिकल्ट होत निम्दलिकित में से कौन सा वन्डेजीव अभिहारन बिहार के मुंगेर जिले में इस्तित है, भीम बांध, भीम बांध, ऑप्शन मरसी, 2021 की जनगन्ना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वुच्छ लिंग अनुपाद दर्ज किया गया, सर्वुच्छ लिंग जर वन्ड शेत्र से घिरा हुआ है, पस्तिम जमपाद यहारन, ऑप्शन नमरसी, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है, सबसे गंगा नदी लंबी मिले गया आपको पटना में, ऑप्शन नमरसी, 2011 की जनगन्ना के अनुसार बिहार के किस जिले में बामें सर्व, यह नदी धारत बिहार का है, सबसे अधिक कौन स्य जिस्टिक में है, तो आप सपुलों के सकते हो, भागलपूर में नमक Grad дов. नमक सत्यागरा महादेवलाल सराफ अचा यह मैंने गलत के दिया कि पुरे भारत में डिश्टिक में क्योंक यह हो सकता है दिली सबसाहिद में होगा तो यह कहना गलत होगा बिहार में सिवार में सन 1949 में बिहार में अंबाडी सत्यागरह का नर्चितु किस ने किया था? अंबाडी सत्यागरह का नर्चितु किसके द्वारा किया गया था? राहूल संकृतियान के द्वारा 1949 में बिहार में सर्च लाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे सर्च लाइट समाचार पत्र के संपादक थे मुरली मनोहर परसाद मुरली मनोहर परसाद 1918 में वा था इसका संपादन सर्च लाइट सन 1931 में बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किस ने किया था समाजपाती फूलन परसाद स्रमा फूलन परसाद वर्मा बिहार में 1857 के बिद्रो का निर्तितु किस ने किया था repeated person हो गया ये किसने किया था कूबर सिंग कूबर सिंग और सहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किर्षकों का निर्थितु किसे ने किया था और सहयोग आंदोलन के दौरान स्वामी बिद्यानन्द आधुनिक बिहार का निर्माता इसे माना जाता है सचिदानन सिन्दा को सचिदानन्द सिन्ह आज़निक बिहार का निर्मा था याद रखिएगा अगर सचिदानन्द सिन्ह उप्षन में नहीं हो तो स्री कृष्ण सिंग होता है जो पहले मुख्य मंत्री थे तो दोनों में से कोई एक पिटिक होता है कभी कभी बिहार प्रांतिये किसान सभा का गठन किस ने किया था बिहार प्रांतिये किसान सभा का गठन स्वामी सहजानन्द ने ही किया था स्वामी सहजानन्द डच इस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फेक्टरी पटना में अस्थापित की थी 1632 में 1632 Dutch East India Company सबसे पहला था इसे पहले बारे सेट में देखे कि था पहला कंपणी कौन था उसमें था डच East India Company नहीं पुझा कव किया था 1932 में बिहार में राजस्व दलका गठन किसे ने किया था राजस्व दलका गठन किया था स्रीक रिस्न सिंग स्री क्रिस्टम सिंग निम्द लिखिच में से कौन सा जिला धारवार भू अस्तर्य रचना वाला नहीं है रहतास जबकि मुंगेड जमुई नवादा होगा निती आयोके स्वास्त सुचिकांग 2019 के अनुसार बिहार राज्जी का स्कोर क्या है 32.1-2 जनगन्ना 2.11 के अनुसार बिहार में बाल लिंग अनुपात है 935 एक हजार पर अप्सन नमरे वर्ज 2017-18 के दोरान बिहार में 33 सेक्टर जो टड़सरी सेक्टर होता है उसमें विकासदर कितना रहा 14.6 परसेंट 17.18 में मौजूदा कीमतों पर बिहार राज्जी का सकल राज्जी घड़े लूत पाद जो G.S.A.D.P. होता है वो कितना करोर रुपया था तो वो था 48,6,87,887 करोर पटना उच्चनियाले के मुखनियाधिस कौन थे जिन्होंने जुलाइ 2019 में बिहार के राज्जी पाल के रूप में फागु चोहान को पद का सपत दिलाया था फागु चोहान अभी भी है उस टाइम एपी साही थे एपी साही उप्सन नमर बी बिहार दिवस का क्या महत्तु है जो 22 मर्च को मनाया जाता है 1912 में बिहार बना हुआ था तो उसी का जस्ट मनाने के लिए तो 1912 में बिहार के बंगाल परसिडेंसी से अलग होने के बाद 19 के याद ने बनाया जाता है 22 मर्च को बिहार दिवस निम्दलिकित में से कि सराज जी को केंदर सरकार दुआरा विशेस त्रेनी का दर्जा SCS कभी प्रदान नहीं किया गया तो ये बिहार को नहीं मिला एश्पेसल एस्टेट जो होता है वो तो option नमर यहां से जो कि हिमाचल परदे सिक्कीम जमू कास्मीर को विशेस राज का दर महा निर्वान के बाद जो पहली बहुत संगति हुई थी वह राजगिरी में हुए थी राजगिरी में 483 सा पूर्प बंगाल और बिहार में भूमी पर किरायदार के अथिकार को बंगाल किरायदारी अधिनियम द्वारा कब सुइकार किया गया था 1880 में 1850 जिस पर कॉंड अस्थापना हुआ था उसी वर्ष बिहार कब भारत में एक स्वतंत्र प्रदेश मना 1912 में 1912 में स्वतंत्र प्रदेश मना था जब वो बंगाल प्रेसिडेंशी से अलग हुआ था चमपारण में गांधी जी का अमंत्रन जुग दिया था वो राजकुमार सुखला ने दिया 1916 में मिटिंग हुआ था, 17 में वो आये हुए थे, चंपारन सत्यागर, तिनकठिया के बिरोध में बिहार सोचलिस्ट पार्टी कब गठित हुई थी? बिहार सोचलिस्ट पार्टी 1931 में 1931 इसमें से किसने बिहार में पहले कॉंग्रेस मंत्री सवा का नित्तु किया था? कॉंग्रेस मंत्री सवा सिरिक्रेसन सिंग सिरिक्रेसन सिंग नील बिद्रो किसके बारे में था? नील बिद्रो था रईयत बारी जो रईयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे उस पर एक आमानी मुल पर जवर्दस्ती करवाय जा रहा था तो ये था नील बिद्रो ओप्सिन अमर सी है अपना सही बना कूबर सिंग अंग्रेजों के खिलाफ अठारत संतावन के बिद्रो में किस जगह में सामिल हुए थे कूबर सिंग सामिल हुए थे आरा में आरा में तो आप्सिन अमर ए नमक सत्यागरा के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस करके बिरोध द्वारा सरकार का बिरोध किया हुआ था चौकी दाड़ी और ये सब कब हुआ होगा 1930 में ही क्योंकि नमक अंदौला उसी टैम हुआ था आगे बिहार किसान सभार से कौन जूरे हुए थे तो इसमें काड़ि अनंद सर्मा भी जूरे हुए थे स्वामी सजा अनंद भी जूरे हुए थी यदम तो पताए जो दिन बिर्शाम उंडा का जन्म दिवस होता है उसी दिन लाते हैं जारकंडी दिवस एक भारती राज के रूप में बिहार बना था 1912 में 1912 अब देख रहे हो न कितना प्रफस रिपीटे ठोड़ा लग रहा होगा कि सारा प्रफस तो आई रहा है बिहार के निम्न हिस्सों बिहार के कितने जिलों से सीमा बध्ध था पटना जिला जो है कितने जिलों से बौंडरी उसका टच करता था वह 9 जिले से टच करता था 9 जिले से वह अरवल जहानावाद नालंदा लकिसरय बेगुसरय समस्तिपूर बैसाली सारन भोसपूर इसके लिए आपको बिहार का मै स्थान निम्नमाले में सबसे कम हैं भारत के राज्यों में जूट उठपादन के द्रिष्टी से बिहार का अस्थान भारत में जूट उठपादन दूसरे अस्थान पे ले पफप half ऑढ़ां यह किस प्रकार की उद्योग की किस प्रकार के उद्योग का संभावना है क्रिसी अधारित उद्योग एक रिपोर्ट के अनुसार दिसंबर 2017 से फरवरी 18 के मध्य 4G सिनलो की उपलब्दता की द्रिष्टी से देश के 20 सहरों में पटना का अस्थान है पहले अस्थान पे पहला अस्थान है प्रथम अस्थान पे सुलव इंटरनेट में बिहार के किस नगर में सस्ती दर पर पेजल उपलब्द कराने के लिए सुलव जल सुलव जल प्रोजेक्ट प्राडम किया गया यह दर्भंगा में किया गया सुलव जल प्रोजेक्ट दर्भंगा बिहार की मुख्यमंतरी कन्या उत्थान योजना के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे असत्यानी गलत है यहाँ पे यह कथन गलत है जब कि सही क्या सब है योजना का वार्षिक ब्याये 7221 करोर प्रस्तावित है सिक्षा, स्वास्त और समाजी कल्यां तीन विवाग पे फोकस करेगा कर्णिया शिसु के जन्म के समय परिवार को 2000 रुप्य परदान किया जाएगा यह तीन यहाँ पे मुख्यमंतरी कर्णिया उत्थान योजना के वारे में सही बताता है बिहार के निमनेलिखित जिलों में से कौन जिला नेपाल के साथ सीमा साजा नहीं करता है नेपाल के साथ एक तो बिहार और उतर परदेश सीमा साजा करता है साथ इसे किम भी है नेपाल के साथ बिहार का साथ जिला सीमा साजा करता है वो साथ जिला कौन-कौन सा है पस्मी चंपारन, पुर्वी चंपारन, सीतामडी, मधुवनी, सुपोल, अरडिया, किसन गंज तो यहाँ प्यांसर हो जाएगा पुर्णिया पुर्णिया बिहार के ये नेपाल के साथ सीमा साजा नहीं करता निम्नलखित में से कौन सा भारत के बिहार राजी में मौजूद है एक मात्र युनेस्को धरोहर अस्थल है एक मात्र युनेस्को धरोहर अस्थल है इसमें से कौन सा होगा एक तो नालंदा जो बौध मठ है नालंदा विस्विद्याले वो है और महावोधी बिहार मतलब दोलों जो है वो युनेश्को धरोहर में सामिल है महावोधी ये सामिल हुआ था 2002 में और नालंदा मठ ये 2016 में सामिल हुआ था अच्छे से पहले वाले प्रस्ण में जैसे और पस्थी मंगाल के साथ तीन डिस्टिक्ट सेयर करते हैं याद कर लिजेगा इसको नेपाल के साथ 7 उतर परदेस के साथ 8 ये हैं वेस्ट मंगाल इसके साथ 3 साथ और जहारखंड के साथ 7 डिस्टिक्टत जच करता है बाढ़ सुपर थर्मल पावर स्टेशन किस राजि म में अस्थापित है बाढ़ सूपर थर्मल पावर स्टेशन यह मिलेगा आपको बिहार में ही बिहार बिहार प्रोवेंसियल किसान सभा का गठन कब हुआ उनिस सो उन्तिस में अच्छा कैमूर जो है न कैमूर जील उसी पर बन रहा है कैमूर राष्टिय उद्यान बागसन रक्षन के अंदर तो मैंने उपर में जिक्र किया था कि बाल में की राष्टी उद्यान तो है एक मात्र है अब दूसरा ही बनड़ा कैमूर तो हो सकता है कैमूर से पड़सना आए उसको ठीक से देख लीजिएगा किस अधिनियम के तहट बिहार एक अलग राज्जी बना था 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम हुआ था उसी के एकॉर्डिंग और जो अन्तिम इसका अभी भागोली के स्टेक्चर है वो है दो हजार इस भी 15 नॉवंबर को जब जहार खंडी से अलग हुआ था 15 नॉवंबर तब से बरत्मान सोरूप जो है बरत्मान सोरूप अगर पूछे तब आपको 15 नॉवंबर 2000 टिक करना होता है बिहार में क्रसी भूमी की जोत का ओस्तानाकार दूसरे राज्य की तुलना में निउन्तम से दूसरे अस्थान हो जब नीचे से दूसरे नमर पहे है भारत के किस राज्य की बरत्मान मुल्यों पर नविंतम प्रती व्यक्ती आए निउन्तम है सबसे कम परक्यप्टा इंकम बिहार का ही है सबसे अधिक किसका है गोवा का सबसे कम बिहार बिहार में नविन्तम बारसी नविन्तम बारसी प्रती व्यक्ति बिजली का उपभोगता बिजली खपत में हम नियून्तम पे है सबसे कम कोशन नमर 39 है बिहार में प्रती एक लख जनसंख्या पर सरक की लंबाई कितनी है तो इसमें नियुंतम से तिर्तिये है क्योंकि भारत से नीचे भी दो राज्जी है उत्तर पर देश हरियाना तो तिर्तिये हैं नहीं कहीं पर अंसर यहां पर E बनेगा इस वे डिफिकल्ट प्रस्न होता है निमनलेकित में से कौन सी नदी फत्वा के पास गंगा में मिलती है फत्वा के पास गंगा में मिलती है पुन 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 और यह जो पुन पुन नदी है वो हरखंड के पलामु जीले से निकलती है काफी important होता है और गंगा का जो दक्षिन सैड से जो साहयक नदी है वो कौन-कौन सा है चौसा, कर्मनासा, बनास, सोन, पुन-पुन, फल्गू, गेरुआ क्या आप बदा पाएगे कर्मनासा का दूसरा नम क्या है कर्मनासा नदी जो है उसका दूसरा नम क्या है कोपेन की जलवायू वरगी करन के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायू किसी से प्रदरसित की जाती है CWG से CWG option number A अपना सही थे हैं आपे मुझपरपूर दर्भंगा और चंपारन जिले में कौनसी मिट्टी अधिकांसता पाई जाती है नवीन जलोड नवीन जलोड मिट्टी option number B बिहार का सरवाधिक जूट उत्पादन जिला कौन सा है सबसे अधिक जूट उत्पादन करता है पुर्णिया पुर्णिया रेपिटेट प्रस नहीं है त्रिवेनी नहर किस नदी पर निर्वित है त्रिवेनी नहर मिलेगा गंडक पर गंडक 400 740 मीटर लंबा है 740 मीटर लंबा ये बिराज बनाया गया है जैन धर्म के प्रवर्टक महावीर जी को मौक्ष अस्थान कहां इस्थित है मौक्ष मिला तो है इनको पावापूरी में पावापूरी इनके अभी 72 वर्ष में हो गई थी ये जैन धर्म के 24 वे तिर्थकर या अल्तिम तिर्थकर थे कैमूर पठार किसके लिए प्रसिध है कैमूर पठार चूना पठार के लिए चूना पठार मेरी रह रहेगी कि कैमूर पठार के बाड़े में जितना हो सके कैमूर जो वन सान रक्षन मार रायन पतलब जो भी है उसके बावाप इमतोरा ठीक से पढ़ लीजेगे इससे आप 1-2 पड़स्थन अब कि भी PSC में पूछा ही जाएगा स्वामी सहजानन्द सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकासन किया जिसका नाम क्या था इसका नाम था हुंकार स्वामी सहजानन्द सरस्वती के द्वारा किया गया था जिनका जन्म कब वुआ था 1889 में 1889 में और इन्होंने 1936 में अखिल भारतिय किसान सभा का गठन भी किया था पटना में 1913 में अनुसिलन समीती की एक साखा की अस्थापना की गई थी ये क्या गया था सचिंद्रनाथ सन्याल के दौरा 1913 में अनुसिलन समीती सचिंद्रनाथ सन्याल 1922 से 23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन किनके दौरा किया गया था ये किया गया था क्रिशन सिंग और मुहम्मद जुबेर के दौरा क्रिशन सिंग और मुहम्मद जुबेर यहां पे दोनों सही है अंसर बनेगा ए 1934 में बनी बिहार सोचलिस्ट पार्टी के सचीव कौन थे बिहार सोचलिस्ट पार्टी के सचीव थे जै परकास नरायन जै परकास नरायन बिहार से भारती संबिधान सभाके सदस्ची कौन थे बिहार से संबिधान सभाके सदस्ची कौन थे यहां से दो तो फिक्सी थे एक तुराजंदर परसाद थे और एक सचिदानन सिन्हा थे क्योंकि दोनों तो एक उपाध्यक्ष मने और एक अध्यक्ष मने यह दोनों तो थे ही, इसके अतरिक एनेन सिन्हा, जग जीवन राम और भी कई सारे थे, तो जग जीवन राम, एनेन सिन्हा, यहाँ पर आंसर क्या बन जाएगा यह? एक से अधिक, बिहार में 1937 में गठित, प्रथम भारतिय मंत्री मंदल का निर्धितुर, किनके दुआरा कि गांधी जी की जब मिर्तियों हो गए थी, 1948 में, उसके बाद, उनहीं के याद में, क्योंकि जो भारत छोरो आंदोलन था न, तो उसमें बिहार की तरफ से सपोर्ट किया गया था, वहीं से, पटना लॉन से, तो इसलिए गांधी जी, जब भारत छोरो शुरू कब हुआ था गांधी जी की याद में, बंगाल इभाजन की घोसना कब की गई थी, तिए 1905 में, 1905 में जुलाए 19 को, 19, जुलाए 1905, उप्सन नमबरे, उस्टे में कौन थे, लॉर्ड करजन थे, लॉर्ड करजन और फिर इसके एक साल के बाद, 1906 में क्या हुआ था, 1906 में, जो मुस्लि से दिल्ली ट्रांसफर कर दिया गया, अब हम आगे 60-62 संजुक्त परिक्षा पे, काफी इम्पोरेन थे कि आपको कम से कम 53 तक देखना पड़ेगा, क्योंकि जहां सी चौथा उप्सन वाला गया है ने, पाच वाइन में से कोई नहीं, इस सब को आपको पढ़ना पड़ेग फिर उसके उसे पहले क्या था ना, चारी ओप्सन था, और उसका प्रस्न भी थोड़ा आसान था, हलाकि जो आसान प्रस्न था, उस वाले में से भी हम आपको एक से कम्प्लिट करवाएंगे, ताकि आपको ये एडिया लगे कि पहले प्रस्न कैसा था, ठीक ना, बिहार में 2005 पांच चो से 2014-15 के मध्य किस छेतर में सरवाधिक विर्धी दर्ज की गई थी, रजिस्टर्ड वी निर्मान में, वी निर्मान में, गड़ी 45.5 प्रतिसत, रजिस्टर्ड वी निर्मान जो उद्योग होता है सेकेंटरी सेक्टर, प्रतिवेक्ति आय के मापदंड के अनुस जिवी का, ये बिहार सरकार की एक पहल है, इसका संबंध किसे है, जिवी का है रोज स्रिजन, रोजगार स्रिजन के लिए, और इसका सुभारंब बिहार के रोहतास से क्या गया था, रोहतास से, बिहार में स्पूर पर्योजना संबंधित है, स्पूर योजना किसे संबंध नगर निगम बिच से शुपूर का फुल फॉर्म है सपोर्ट प्रोग्राम फॉर अरवन रिफॉर्म बिहार में रास्ट्रिये राज मार गए कि कुल नमबाई कितनी है पैंताली सो पंचानवे अब इसको आप बढ़ा सकते हो थोरा बहुत दोड़ाई सो किलो मीटर बढ़ा सकते हो पंद्रह नमबर को इनका जन्म होता है और इसी दिन मनाते हैं जहारखंड दिवस जहारखंड दिवस जैसे 22 मार्च को मनाते हैं बिहार दिवस वैसे ही किसने यूरोपियन नील बगान माली को दुआड़ा किसानों के सोसन की तरफ गांधी जी का ध्यान आकरसित किया था यह है राजकुमार सुकला आप देख सकते हो यह प्रस्त कितना डिपिटेड है और सहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी पडिक्छा में केवल 20 दिन बचे हुए थे पटना कॉलेज को छोड़ दिया था और सहयोग आंदोलन के कारण तो यह थी जैप्रकास नरायन 1922 में यह सामिल हुए थे चराचोरी कांड में तो 1922 मतला मेली असहयोग आंदोलन जो असफल हुआ था 1922 में चराचोरी कांड के कारण तो 1920 में हुआ था यह असहयोग आंदोलन आंदोलन के समय अपनी लाभपारद वकालत चोड़ दी थी बिहार के किस वकील ने उसहयोग आंदोलन यह कब वहथा अभी पड़े हैं एक अगस्त 1920 इस टाइम अपनी वकालत छोड़ दिये थे यह थे राजंदर परसाद, राजंदर परसाद, उप्सन नमबर बी, ओदंत पूर सिक्छा केंदर निम्नलिखित में से किस राज में अवस्थित था, ओदंत पूर था बिहार में, बिहार, ओदंत पूर, बिहार की प कनाल्ट वन्स कास इसस्थापक कौन थे? कनाल्ट वन्स नान्यहे देव, इसकी राजधानी सिम्रावगड था, नालंदा बिहार का बिध्वन्स किस न किया था, तो भी बक्तियार खिल जी? एक मातर था जो भारत पे रूल किया, उसको बरवाद किया, तो वो बक्तियार खि सिंग हरी सिंग बिहार के एक्जाम में सबसे खड़ात यह होता है कि अगर आप कोई टॉपिक छोड़ के चले जा रहे हो ना पता ने किस टॉपिक शाधिक प्रसना आज राजनिती रतनाकार के लेखक है चंदेस्वर उद्वन्त परकास का लेखक है मौली कभी मौली कभी निमनलिकित नहर प्रणालियों में से किसिसे बिहार के सहथर में सिचाय होती है बिहार के चिल में स्थिवनी नहर क्या बता पाएंगे त्षिवनी नहर जो है किस नदी पर है ऊपर हमने जिकर किया हुआ था कॉनेट बोक्स में लिखिएगा निम्नलिखित भू आकिर्तियों में से किसके दुआरा बिहार राज्य का उत्तर पस्मी भाग घिरा हुआ है उत्तर पस्मी भाग सुमेश्वर पहाडी से सुमेश्वर पहाडी स्रेनी से यानि आप्शन नमड़े सुमेश्वर की पहाडी तेल नदी निम्नलिखित नदियों में से किसकी सहायक नदी है तेल नदी ये किसकी सहायक नदी है महा नदी की तो आप्शन है ही नहीं अंसर हो जाएगा ही महा नदी निम्नलिखित जिलों में से 2001 से 2011 के दौरान कहा सब से इधिक जनसंख्या विर्धी देखने को मिला मद्हपुरा में मद्हपुरा बिहार में निम्हनलिखित में से कौन रेसम बस्त उतपादन के अंदर है निम्हनलिखित अस्थानों में से भारत वैगन एवं इंजिनियर्स कंपनी लिमिटेट कहां इस्तित है मोकामा में मोकामा ओप्सन नमर डी निम्नलिखित रास्ट्री राजमार्गों में कौन छपरा और गौपाल गंज को जोड़ता है छपरा और गौपाल गंज को रास्ट्री राजमार्ग 85 रास्टी राजमार जो 85 निम्नलिखित में से संथाल विद्रो कब हुआ था संथाल विद्रो हुआ था 55-56 अठारासो पचपन चपन चलिए अब आगे हम 56 से लेकर 59 तक का जो संजुक्त परिक्षा हुआ था PT जो हुआ था वो तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें ओले बिहार से जोड हुआ si निवी65 प्रसं पहले कंभी पूछ değer थी इसके अंदर ही होता था अब तो 35 301 तक प्रसं बिहार से जुरह पूछे जाते हैं बिहार शे लोग सभा के लिए कितने द्स्धिर चुने जाते हैं लोग सभा के लिए 40 चालिस बिहार का अच्छा बिधान सवा के लिए कितना है 243 यह भी याद रखना पड़ेगा 243 आगे प्रसंत आजाएं बिहार का अदुतिय त्योहार कौन सा है अदुतिय सबसे अच्छा छठ पूजा फेमस है छठ पूजा और यह एक मात्र पूजा है जहाँ पे उगते हुए और डूबते हुए दोनों सुर्ज की पूजा की जाती है बिहार के कौन से अस्थान में गांधी जी ने अपना पर्थम सत्यागरह किया था चंपारन सत्यागरह 1917 देख सकते हैं प्रसंत का लेवल की सस्तार का था पटना मे किस शिख गुरु का जन्म हुआ था पटना में किस शिख गुरु का जन्म हुआ था गुरु गोबिंद सिंग गुरु गोबिंद सिंग कब हुआ था 1699 हलाकी जन्म नहीं हुआ था इस परसंत ने खालसा पंत की सुरुवात की थी 1699 में 1922 में Indian National Congress का अधिवेशन हुआ था जिसके अध्यक्सता कौन किये थे चितरंजन दास चितरंजन दास और यह 1922 में हुआ था बिहार में ही हुआ था और 1912 में भी बिहार में हुआ था पहली बार कौन सधिवेशन था बांका में तो ये भी आपको याब रखना है जैपरकास नरायन किस नाम से जाने जाते थे पहचाने जाते हैं तो लोक नायक लोक नायक बिहार में डालमिया नहर डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है डालमिया है सिमेंट के लिए सिमेंट डालमिया नगर सिमेंट के लिए बिहार में कितना वर्ग मीटर वन छेतर है अभी तो 7.74% पे बन है लेकिन option के according यहाँ पे उस time में कितना होगा जाने दिजिए उसको अभी 7.74 है निम्नलखित में से कौन सा सहर बिहार के सबसे पुर्वी भाग में इस्तित है सबसे पुरा में मिलेगा कटिहार इस side से वेस्ट बंगाल के side से कटिहार और इस side से कौन सा है पस्टिम बंगाल पस्मी चमपारण निम्नलखित जिलों में से कौन सा बिहार में स्सित है बिहार में स्सित है अनूपम जειल यहां पेडिक तस्थान को पूर्ति करना है कि बंगाल और बिहार में भूमी पर किरायदार के अधिकारों को बंगाल किरायदार अधिनियम द्वारा दिया गया था, ये कब दिया गया था, जब कॉंगनिस का धिवेशन हुआ था 1885 में, 1922 के और सहयोग अंदोलन के दोरान बिहार में परचलित मानेताओं में से एक यह है कि उसकी जीत होगी, क्योंकि गांधी जी किसके और अध्य के प्रतीक थे, धर्म के प्रतीक थे, ऑफिस नर्म ए, इंमें से कौन, बिहार के किसान का नेता था, इसमें से कौन सा था, तो लीडिया अंदोलन में सक्रिये थे, ये शक्रिये थे छपड़ा से, अगे निम्निलखित में से कौन सा कथन सही है कि अब एक कथन सही है कि 1857 में दरभंगा, डुम्डव और हत्वा कि महराजाओं ने अपनी साथी जमिनदारों ने आदमी तथा पैसे से अंग्रेजों की मदद की थी अंग्रेजों का ही मदद किया था किसने दुखी, दुखी आत्मा, दुखी हिर्दा जैसे धधनामों के तहत लिख कर चमपारण के किसानों की दुर्दसा पर प्रकास टाला था तो ये है पीर मुहंब्मद मुनीस पीर मुहंब्मद मुनीस, उप्सन अमड़े तो आगे जो इससे मतलब बेशी तिरपन भी था, वावन भी था वी पीर सी का एक्जाम, उसके परस्ट तो कुछ इसी लेवल के है, जो अभी की एक्जाम में आपको हेल्प नहीं करेंगे, बहुत अधिक हाँ, अगर आप ये करते हों, तो अभी जो दरोगा के एक्जाम होगा, उसमें आपको इस लेवल का प्रसन देखने को मिल जाएगा तो उसके लिए आप चाहो तो देख सकते हो तो यहाँ इस वीडियो को मेंट करते हैं, तो आप लोग शेयर वेर कर दीजेगा, ताकि अधिक लोगों तक पहुँच पाए, तभी हम आगे इसका टॉपिक कम्प्लिट कर पाएंगे बलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जाहिंद, नमस्कार जाहिंद दोस्तों आप देख़रे हैं, मास्टर वीडियो ओफिसियल और अभी हम VPSC का जो कॉर्स्टन बैंक है, वो कम्प्लिट कर रहे हैं जिसमें इससे पहले 3-4 वीडियो आ चुका है जिसमें एक वीडियो मैंने हिस्ट्री कम्प्लिट किया फिर बिहार विशेष, भारत का राज्य व्यवस्था जो है संबिधान वो ही मैंने कम्प्लिट कर लिया और भुगोल भी कम्प्लिट कर लिया है सबका प्लेलिस्ट का जो लिंक है, वो डिस्क्रिप्सन ब्लोक्स में डाल देंगे उसे क्यों होगा आपका टॉपिक वैस पड़ा होगा अभी हम कम्प्लिट करेंगे एकोनिमिक्स, अर्थ फिवस्था देखिए पढ़ने में थोड़ा ये डिफिकल्ट होता है पर हर सेट में देखिएगा तो साथ से लेकर दस प्रस्न जो है वो आ रहे है ये आपका च्यासर्फी वैस प्रस्न आये थे अर्थ फिवस्था का तो एक दवाई की तरह पढ़ने में खड़ा भी लगे फिर भी पुरा देख लिजिएगा क्योंकि ये रिपीट प्रस्न होता है तो एक वर कम से कम पुरा देख लिजिएगा तो अर्थ फिवस्था ये च्च्यासर्फी वैस ये पुरा हम कमप्लेट करेंगे प्रस्न है निमन राज्यो में से कौन सा राज्य भारत में सरवाधिक सौर उर्जा का उतपादन करता है स्बसएधिक उतपादन में करनाटक पहरे नमर पहलाकि प्रस्तावित है कि गुजरात में सबसे बड़ा solar panel लगेगा लेकिन बर्तमान में करनाटक टॉप पे है, दूसरे अस्थान पे तेलंगाना आता है, दूसरे अस्थान पे तेलंगाना फिराजस्थान, तो करनाटक हो जाएगा आंसर, और जो international solar alliance है उसका headquarter गुरुगराम में है जिसका अस्थापना हुआ था, 2015 में भारत और नरेंद्र मोदी और फ्रांस के उस टेम में जो थे, Emmanuel Macron उन दोनों के सहीयोग से ये बना हुआ था अमेरिका इसमें जुडने वाला 101 नमर का country था आगे question number 68 है उद्योग और अस्थान के निम्म जोड़ों में से कौन सा सही नहीं है उद्योग दिया गया एक तरफ और एक तरफ अस्थान दिया गया है कौन सा नहीं मिलता है वो बताना है तो पहला oil refinery ये बरोनी बिहार में ही है, ये पता ही है oil refinery, बरोनी cement बंजारी cement बंजारी, ये भी सही है fertilizer भोड़ा ही fertilizer भोड़ा ही अगे rail diva और अभी यांत्र की तो rail के वाड़े में मुझपर पूर में है मुझपर पूर तो यहां पर option मड़ी है आपका answer होगा भारत में खाद प्रबंधन का निम्नलिखित में से कौन सा एक उद्दे से नहीं है खाद प्रबंधन का कौन सा उद्दे से इसमें से नहीं है तो पहला है खाद दानों का वित्रन ये तो होगा ही खाद दानों की खडीद खाद प्रबंधन का खाद दानों की खडीद ये भी है खाद दानों की बफर सिक की ऑफिसियल आंसर होता है वो बता रहा हूं तो जो है आपको उसी को याद करना पड़ेगा जैसे मैंने कई वर कह दिया कि पानी का पी एच कितना होता है मैं 7 टिकर के आया हुआ था और वो गलत हो गया था क्योंकि उदर से जो आंसर आया था उसमें यह था कि मैंने को अलो करके ही जाना है कोस्टन नमर सेवेंटी भारत में राजस्व घाटे से क्या ताथ पड़ी है राजस्व घाटा एक यह सिंपल सा लॉजिक है घाटा कब होगा जब आपका जितना इंकम है उससे आधी खर्चा कर लिजिएगा वो क्या हो जाता है जितना आपको राज समपतियों का निर्मान नहीं कर सकता है मतलब हमारे पास इतना ही पैसा है इतना भी पैसा नहीं है कि पड़ी समपतियों को हम उतना कर सके तो उसके लिए हम उधार लेते हैं वही क्या हुआ घाटा तो यह इसको हम क्या कहते हैं डिफिसियेट कहते हैं और अगर इसके अपो संजुक तराज अमेर का अभी इस पार चीन हो गया है और जो फॉरेंड डिरेक्ट इंवेस्टमेंट आया था फॉरेंड डिरेक्ट इंवेस्टमेंट वो सबसे अधिक आया चीन में लेकिन भारत में जो सबसे अधिक फॉरेंड डिरेक्ट इंवेस्टमेंट आया वो आया था सिंगापूर से सिंगापूर से दोनों छी याग रखिएगा question number 72 है भारत माला पड़ योजना में भारत का निमनलिखित में से कौन सा infrastructure जो है वो समंधित है भारत माला पड़ योजना मुखित है किस से समंधित है तो है सरक infrastructure से सरक infrastructure एक होता है सागर माला तो नाम से क्लियर है सागर को जोड़ेगा इसमें और यह सरक इंफ्राइस्ट्रक्चर भारत माला मैंली है इसका योजना का मकसद कि जो रेलवे ट्रैफिक है न वो रास्ते में नहीं आए या तो उस पे आफर बिडिज बन जाएगा यह उसके अंदर से जाएगा यही है सागर माला सोड़ी भारत माला और सागर माला है पानी को जोड़ना भारत में और योगिक अच्छा डबू होता है न वाटर हैवे वो वन जो है वो प्रियागराज से सदिया तक जाता है माफ किजिए का हल्दिया तक जाता है और दूसरा जह है वो सदिया स अध्योगिक चेत्र की उपलब्धी कोम आपने के लिए निमनिलिखित में से कौन सी संस था और द्योगिक उत्पादन के सुचिकांक को जारी करता है यह जारी करता है केंद्रिय सांखी की काडिय यह केंद्रिय सांखी की संगठन अप्सन नमर सी S.C.O. अब next जो set है उसमें 11 प्रसन आये थे अर्थ सास्त्र से तो इसमें पहला प्रसन है World Economic Outlook Index जो है यह कौन प्रकासित करता है तो यह करता है IMF International Monitoring Fund IMF इसका headquarter मिलेगा आपको once in return DC में और इसका अस्थापना देखिए बहुत book में मिलेगा 1945 लेकिन आपको exam में ठीक करना होता है 1944 क्योंकि Google पे आपका 1944 ही है जाद रखिएगा और बरतमान में इसके कौन है क्रिस्टली न जोर्जी येवा IMF की निमनलिकित में से कौन सी एक सकल घरेल उतपाद गरना की बिधी नहीं है मतलब जो GDP है उसको मापने के करम में उसका यूज नहीं होता है तो उतपाद कितना उतपाद हो रहा है कितना income हो रहा है और कितना घर्चा हो रहा है सांखे की संगठन, सांखे की काड़ियाल, केंदरिया वाला, तो SCSO है यह, CSO, यह होगा, Central Esthetic Organization, आप्शन नमर सी, यह बहुत important है, देखिए, मैं इसे लिए कहा था, इससे SCO से एक प्रस्न उसमें भी आया था, इससे पहले वाले सिफ्ट में इसमें भी आ रहा, तो repeated हो रहा, कौन सा कथन सत्य नहीं है, आयुसमान सहकार योजना, यह है क्या, तो यह मुखिता स्वास्त से जुरा हुआ है, स्वास्त के बारे में, सबको बुनियादी धाचा स्वास्त के बारे में, तो यह तो होगा ही, पुछ रहा कौन सा नहीं है इसमें, ठीक ना, तो बित मंत्राल देखवाल या सिक्षा के बुण्यादी ध्हांचे की अस्थापना आधूनीकी करन, विस्तार, मरम्मत एबन नवीनी करन को सामिल करता है यह रास्टे सहकारी विकास निगम द्वारत यार की गई है यह योजरा रास्टे सहकारी विकास निगम के द्वारत यह पर यह तीनों किया गया था 2013 14 में 2013 14 भारत जेंडर बजटिंग कब शुरू किया गया था भारत जेंडर बजटिंग ये शुरू किया गया था 2056 में जेंडर बजटिंग ये जेंडर बजटिंग मतलब यह नहीं कि मेल फे मेल के लिए अलग-अलग बजट इसमें यह कि जो महिला और पुरु में कुछ फंड दिया जाएगा उसे ही कहा गया जंडर बजट ये तो ये दो यार पांच-छो में शुरू किया गया था PM Care Course के बारे में कौन सा कथन असत्य है जो PM Care Fund हम लोग कहते हैं तो उसके बारे में कौन सा कथन यहाँ पे गलत दिया गया है तो सारे कथन यहाँ पे सही है मतलब ट्रस्टी नियुक्त किया गया कोई भी व्यक्ति निसुलक रूप से कारी करेगा इसको पूरी तरह से व्यक्ति संगठन से स्वेक्षिक योगदान देता है हम लोग भी कर सकते हैं इसका प्रात्मिक उद्देश से किसी केरफन में डालेंगे यह मेंली जनता के द्वारा संचालित होता है मुख्तिया तो यहाँ पर यह तीनों जो है वो सही है अज इसमें नहीं है तो यह भी सही है यानि चारों सही है ऑप्सा नमर ई होगा भारत के राजियों में 2018 में चावल उत्पादन में सही आरोहिक्रम मे चावल का तो देखिए अगर 2020 का हम देख लेते हैं ठीक ना 2020 का राटा आ चुका है तो 2020 में पहले अस्थान पर है पसीम बंगाल पसीम बंगाल दिया आई नहीं है देखिए पहले अस्थान पर वेस्ट बंगाल WB लिख लेते हैं फिर आता है उत्तर परदेश UP पहले अरक्षित अनुपाद को कम करने से अर्थ विवस्था पर क्या परभाब परता है जो नगद अरक्षित अनुपाद होता है cash reserve ratio CRR इसको कम अगर कर दिया जा है जो अभी बरत्मान में 24% के आसपास था अब जरी जरी कम ही करिया जा रहा है तो उससे क्या impact पड़ेगा तो पहला जिया कि बैंकों के पास अधिक तरलता का लाव होगा बैंकों के पास तरलता बढ़ेगी यह तो सही है अर्थ विवस्था में निवेस बिर्धी देखने को मिल सकता है अर्थ विवस्था में अधिक निवेस मिलेगा यह भी सही है अर्थ व्यस्था में मुद्रा पूर्ती बढ़ सकती है मुद्रा जो है वो मार्केट में अधिक आएगा जब ये कम करेगा मतलब समझ ये इक चीज को क्या होता है ये cash reserve ratio जैसे माले जी आपको कोई bank खोलना है ठीक ना तो आपने 100 करोर रुपया का पूजी लगाया तो RBA कहेगा कि इसमें से कुछ परसेंट जैसे माले जी 25 परसेंट जो हमारे पास रख दो और 75 रुपया में आप marketing करो अब यहाँ पर कह रहा है कि अनुपात को कम करेगा तो आप यहाँ पर क्या कर रहे है 75 रुपया से marketing कर रहे है अब RBA नहीं इसको हम कम कर देते हैं अब हम रखेंगे 20 रुपया आप करो 80 रुपया का marketing तो market में क्या हुआ अधिक पैसा आया तो उससे क्या होगा मुद्रा पुर्ती बढ़ेगा निवेस बढ़ेगा market में तरलता भी आएगा सब कुछ आएगा बास्तिविक निवेस दर में घट सकती है बास्तिविक निवेस दर में गिरावाट आ सकती है हाँ आ सकता है यह भी आ सकता है भारतीय रिजर बैंक के अनुसार 2018-19 में भारत का बिदेशी जो foreign direct investment था, जो भंडार था, मुद्रा भंडार, वो कुल मुल्का क्या था, मतलब कितना रुपिया था, वो आपसे एडजेक्ट पूछा जा रहा है, तो वो था 4,12,871 मिलियन डॉलर, तो अगर बरतवान के बात क लोग कि सिफारिस पर केंदरिये करों के विभाजी पूल में बिहार का हिस्सा कितना है, तो यह है 10.06% और 15 भी तयोग अध्यक्ष कौन है, एन के सिंग, एन के सिंग, आगे ब नेक्स्ट सिंग में इसमें भी 10 प्रस्ट जो है, 65 वाले में पूछा गया था, भारत में किरसी लागतेवा मुल्यायोग और इसी कैधार पर MSVP जारी किया जाता है, तो अप्सन नमरे सही है गया, हिंदू बिर्धीदर किस से समन्दित है, हिंदू बिर्धीदर GDP से समन्दित है, बहुत इंपोर्टेंट यह परस्ट, तो यह कई बारा चुका है, हिंदू बिर्ध यहोजना के दौरान निम्नलेखित में से कौन सा कारिकरम सुरू किया गया था, चटी 5 वर्थ यहोजना कब से कब तक था, 1980 से लेकर 85 तक था, इसका जो ठीम था या फोकस किया गया था, एकिकृत ग्रामीन बिकास एक ही कृत ग्रामीन विकास अन्तोदै कारिकरम सरपर्थम किस राज्ए में शुरू किया गया अन्तोदै कारिकरम थारा जस्थान का राजस्थान वर्ष 2017 में मांस और मांस से निर्मित बस्तूों के निर्यात में भारत की हिस्षिदारी कितनी थी पांच प्रतिसत दो हजार सत्रह की बात की जा रही है 2016 में काफी अधिक था 20% के असपस था मफ किजीए का 20% नहीं था 26% था 20% बढ़ा हुआ था अगे बितिये वर्स 2018-19 में कुल बिदेसी मुद्रा पराक्षित भंडार में कितना है बितिये वर्स 112 मिलियन डॉलर तो यह सब नहीं था इसे काफी अधिक तो 17-18 में ही हो गया था 4 लाग के असपस हो गया था आगे प्रसन पर आते हैं तो यहां पे अंसर ही था निमने लिखित में से कौन सा परत्यक्ष याद रखेगा 6 से स्टाट होगा ठीक ना आपका अंसर आजाएगा निमने लिखित में से कौन सा परत्यक्ष याद रखेगा परत्यक्ष याद रखेगा परत्यक्ष तोर पर वो नहीं देता नवाड नवाड का स्थवना कब वह था 1982 12 जुलाई को 12 जुलाई और जो कमीटी था स्वाम एस से नाम तो कुछ याद रखेगा अगर पता हो तो एस से नाम था ठीक ना स्वामी नाथन था या कुछ आई से लेकिन नाम था अगर किजनी को पता हो कमेंट वाक्स में लिखिएगा नि तो मुझे याद आ जाए गध महीं बता दूगा अगर याद नहीं आ रहा परदानमंत्री सरम योगी मांधन योजना में प्रतेक गड़ाहक को 60 वर्सकी आयू पराप्त करने के बाद नियुन्तम अनुमानित पेंसन प्रतीमा कितना रुपया दिया जाएगा तीन हजार रुपया बहुत इंपोटेंट है ये यह मेरे सेंटीपीस ही पूछा गया था तीन हजार रुपिया माह और जो किसानों को छो हजार रुपिया मिलेगा वर्स में वो कितने किस्त में मिलेगा तो तीन किस्त में मिलेगा वो भी दो-दो हजार करके आगे कोस्र मेरिटी थिरी है समुदाई विकास कारिकरम का उद्देश से क्या है तो यहाँ पे सारे उद्देश से उनके वारे में सही है समुदाई विकास के वारे में सैक्षिनिक स्विधायें सुलब करना जीवन अस्तर को बहतर बनाना राजनितिक परिसिक्षन योजना बनाने में गव्मों की सहायता करना तो यह सारे यहाँ पे सही है अंसर फिर भी यह है अगे 65 वाले का जो और एक्जाम हुआ था तो इसमें 9 प्रसना आये थे economics से भारत को 2024 तक 5 ट्रिलियन की अर्थ प्वस्था बनाने के लिए GDP विकासतर 8 परतिसत रहना है आठ परतिसत रहता तब ही हो पाता है लेकिन करोना आके सत्यानास कर दिया वज़ट 2019-20 में घोसित परधान मंत्री करम योगी मांधन योजना का लक्ष किया है तो देख रहे हैं मैं समझ के पुड़ा देख के बता रहा हूँ कि बिहार का इग्जाम है लेकिन बिहार का योजना आधिक नहीं आ रहा है अभी तक मैंने जितना किया कम से कम पांच से छो से जे सागर माला हो गया परधान मंतरी का वो पेंसन वाला हो गया बहुत सारा योजनाया है सब Central Government का योजना है आप लोग देख रहे हो तो आपको भी Central Government का ही पढ़ के जाना है ठीक ना वो important है आप इस्टेट का भी पढ़ लोगो सही है पर Central को नहीं छोड़ना है तो यह है वेरोजगार युवा को भत्ता देने के लिए था परधान मंत्री करम योगी मांधन योजना बाउना उद्यम जोकी एक सो से कम जो लोग है वो परतिस्ठान का भारत में 2018-19 में सेवा योजन और उत्पादक्ता में कितना प्रतिसत योगदान था तो यह था 14 प्रतिसत और 8 प्रतिसत सेवा योजना में 14 प्रतिसत और उत्पादक्ता में 8 प्रतिसत और प्रतिसत अप् और सबसे पहला एस्टेट जो open defication फिरी बना मतलब वह ही होता है सोचले में जाता है सब बाहर नहीं जाता तो वो था सिक्किम सिक्किम बहुत important है सिक्किम के मुख्यमंतरी प्रेम जिंग तमांग है या प्रेम ढोला उसको कहा जाता है question 85 भारत में कुल बिजली उत्पादन का जो नवी निकरनी उर्जा है वो 2024 परचीस में 6 परतीसत था 18-19 में ये बढ़ कर कितना हो गया देखो 20 परसेंट के असपस सला गया है तो आंसर दिसमें से कोई नहीं होगा अब ये एड्जेक्ट बात करें तो वो है आपका 21.12 एक दो परसेंट तो इतना हो गया 20 परसेंट से उपर ही है ठीक ना 2017-18 में भारत में GDP की विकासदर 7.2 परतीसत से घट कर 18-19 में कितना परतीसत रह लिया था तो ये 16.8 परसेंट ये देखिए आपको नया वाला बजट देखके जाना पड़ेगा क्योंकि एकोनोमिक्स में 3-4 परस्त बजट के ही आ रहे हैं आप लोग देख रहे हैं तो बजट पढ़ लिजे एकोनोमिक्स असान हो जाएगा भारत में 2017-18 में इस्थिर या निस्चित निवेश की विकासदर कितने परतीसत से बढ़कर 2018-19 में 18-10 परतीसत हुआ था तो ये हुआ था 9.3 से बढ़कर भारत के रत्न और अभुसन निर्यात समवर्धन परिसत के अनुसार निर्यात विकासदर अप्रिल-जुलय-19 में 18 से उसी समंगल पिछले साल की तुल्ला में कितना परतीसत घटा है तो हाना कि अब दो ये बढ़ी गया फिर जे पर उस टेम 8.5 परसेंट घटा हुआ था अगस्त 2019 में भारत सरकार के बित मंत्राले ने सार्वजनिक छतरक बैंकों की तरलता और उधार विवस्था के सुधार के लिए कितना मुलधन डालने की घोसना की है ये 70 हजार करोर चोसर्थी बाले में 18 प्रसन आया हुआ था एकोनमिक्स से प्रसने 2011 की जनगना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरिये जनसंख्या का प्रतिसत लगवा कितना प्रतिसत था 31 प्रतिसत बिहार में ये प्रतिसत 12 प्रतिसत के आसपर से भारत सरकार की निती आयोग का चिंतन समू है निती आयोग का फुल फॉर्म या पूछा जा रहा है जो निती का फुल फॉर्म क्या होता है तो National Institute for Transforming India होता है National Institute for Transforming India जिसका अस्थापना हुआ था एक जनवरी 2015 को तो यह National Institute for Transforming India जिसके परजानमंतरी हेड होते हैं और विताप चौदरी वो उसके CEO है बारवी पंचवर्षिय योजना के दोरान किर्सी और सहायक छत्र के लिए निम्नलिखित में से एक आस्थवार्षिक विकासदर का लक्ष कितना रखा गया था 4% रखा गया था 4% सरकार की निती मेक इन इंडिया का उद्देश से क्या है मेक इन इंडिया ये 2014 में था और इसका उद्देश से था सारे सही है जैसे कि उत्पाद को परतियोगी बनाना, competition बढ़ाना, बी निर्मान की लागत को कम करना, लाल फिता सही को हटाना और नोकर स परत्साही के धिलापन को दूर करना, तो ये सब था मेक इन इंडिया इनिसियेटिव का पहल, निमनले खित में से कौन सा एक और द्योगी की बिकास के लिए परत्साही की नहीं है, और द्योगी की बिकास के लिए परत्साही के तोर पे नहीं है, तो इन में से कोई नहीं है जैसे कि मेक इन इंडिया क्योंकि ये सब क्या करता है? प्रुत्साहित करता है यहां पूचला नहीं करता है तो मेक इन इंडिया प्रुत्साहित करता है Startup India is of doing business, digital इंडिया ये सब भिकास करने के लिए तो किया गया है पूरा एक योजना है जिसका फुल फॉर्म था गरामीन छेतरों में नगरिये सुविधा परदान करना अगर इंगलिस में इसको कड़े तो प्रोवाइडिंग अरवन एमेनिटीज इन रूलर एरिया यह अगर गौंग के लोग सहर में आ रहे हैं इसका उद्देश से यह नहीं हो का था कि आप सहर को डेवलप करो इससे अचा है कि गौंग को डेवलप कर लो पूरा देश भी डेवलप हो जाएगा तो यह अच्छा हो तो याद रख लो इस चीज को काफी इंपोर्टेंट है जनगन्ना 2011 के अनुसार महिला का सक्षर था यह 64 परसेंट था 64 और पूरुस का हो गया था 80 कुल 73 था यहां प्यांसर बन जाए गई इन में से किसने गडेवी निवारन के परभावपुर्ण अस्तर के रूप में यूनस का महमब यूनस निमने लिखित में से कौन सा एक किर्सी उत्पादक्ता बढ़ाने का रास्ता है किर्सी उत्पादक्ता बढ़ाने का रास्ता तो कुसलसी चाहिए कितनासकों का परभ़ग यह भी चाहिए dys וה superheroes serve सब सही है, बहुत अधिक तो आप इसको मिट कर सकते हो, कि इतना सका पड़ियोग, लेकिन फिर भी तीन सही है, तो आंसर बनेगा यह, निमनलिकित में से कौन सा एक, मन रेगा का उद्देश है, मन रेगा का उद्देश है, गरामीनों की आई बढ़ाना, मुक्तिय यही है, ग सो दिन का रोज़गार होता है, तो यहाँ पर गरामीन आई को बढ़ाना, यह एक उद्देश हो सकता है, उप्सन मड़ी, निमनलिकित में से कौन सा एक, संही बजट, 2017-18 के अविस्ट उद्देशों को समलित नहीं करता है, तो यह भारत को सिक्षित करना, यह सामिल नहीं क क्या सब है, तो इसको TEC इंडिया कहा जाता है, TAC, T से ट्रांसफोर्मिंग, इसे मतलब इनर्जिंग, जो इनर्जी होता है वो, और फिर C से क्लीन, टैप कठीक ना, तो यह तीन चीज है, एजुकेशन इसमें नहीं है, निमनलिकित में से कौन सा एक, बीस्वी सतावदी के साथवे दसक के अंतिम दोर में हरित करांती की प्रकृति का सबसे उचित वर्णन करता है, हरित करांती, सरसट, हरसट में हरित करांती आया था मुक्षित, साथ की दसक में कहा जाता है, इसे लिए, और ये बीज उर्बड़क और मेली जल तकनिक भी जो रा जाता है, तो बी प्राथी जनगन्ना 2011 के अनुसार बिहार राजी में लिंगा अनुपात क्या है 918 निम्नलेखित आर्थिक सरवेक्षन पहली बार किस बीतिय वर्ष के लिए प्रकासित किया गया था। 2017-18 में बिहार राजी में किर्शी में कारियत जन संख्यां का कितना परतिसत रहा कितने लोग एजुकेशन मतलब ये किर्शी में इन्वल्वड है 70% बिहार राजी में बर्ष 16-17 के दोरान आर्थिक विकासदर क्या था आर्थिक विकासदर इस वार था 10.3 परतिसत और फिर आगे 10.5 परसेंट उननीस बाले में 11 परसेंट चला गया था अप्सन नमरी यहां सही है। इसमें 12 परसनायत एकोनमिक से भारत में राश्ट्रिया की गन्ना में एक समस्या है किस टैप की समस्या है और संगठित छेतर का अन और्गेनाइज़ सेक्टर जो प्रकोरा वेचने वाली बात होती है वही वाला भारत में किर्सी पुनरविर्थ परदान करने के लिए सिखर अस्तर की बैठक है इसका नाम क्या है किर्सी और ग्रामिन विकास राश्टे बैंक किर्सी और जिसको नवाड कहते हैं मुखिते जिसका अस्तापना भी पठे थे जुलाय में हुआ था चौदवे वित आयोग के अनुसार बिभाजन योग्य सुध केंद्रिय राजस्व कर में राजियों का प्रतिसत कितना भाग है यह 42 प्रतिसत बैयालिस प्रतिसत अप्सन नमर डी भारत के किस छेत्र में पर्त्यक्ष विदेशी निवेश इक्वेटी परवा उच्छतम है बिदेशी निवेश इक्वेटी परवा अधिक है यह सेवा छेत्र का सेवा छेत्र अप्सन नमर डी भारत में सिमान्त किरसी भूमी जोत का आकार है भारत में सिमान्त किरसी भूमी जोत का आकार कितना है एक हेक्टेयर से कम एक हेक्टेयर से कम अप्सन नमर डी बैस्वी कर में समलित नहीं है बैस्विकरण में कौन सा समलित नहीं होता है तो आयात सुल्क में कमी यह है जो डबिंग डूटी कम लग रहेगा आयात लाइसेंसिंग का अनुबलन यह भी सही है परत्यक्ष विदेशी निवेस का उन्मुक्त परवा यह भी सही है सार्वजिनिक छेतर की अनुटी का भी निवेस नहीं यह गलत हो जाएगा तो यह पर यह तीनों जो है बैस्विकरण जो गर्वनाइशन होता उसक्वारे में सही है भारत में अर्थ सोधन निवारन अधिनियम कब लागू किया गया था यह 2005 में किया गया था 2005 कोशन में ट्रेट है सब्द संछेप TRMS का फुलफॉर में लिक्या होगा यह पूछा जा रहा है तो ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर इन बेपार संबन थी निवेस उपाई निती आयोग एक जनवडी 2015 को अस्थित्यु में आया था एक जनवडी 2015 भारत सरकार ने अखिल भारतिये थौक कीमत सुचिकांक के लिए अधार वर्स 4-5 को बदल कर कौन सा वर्स कर दिया है 11-12 कर दिया 11-12 थौक कीमत सुचिकांक को निवनलिखित में से कौन सा उपागम प्रोफेसर अमर्त सेन से समन्दित है प्रोफेसर अमर्त सेन को मिला था नवल प्राइज सब को यादी है ये तो ये सक्छमता उपागम से सक्छमता उपागम से ऑप्सन नमबर भी यहाँ पे सही है इनको 1998 में मिला था कल्यांकारी अर प्रशन आहे थे economics से निम नुपायों में से कौन सा भारतिय भुगतान संतुलन इस्थिती को सुधारने में सक्षम नहीं है तो आयात परतिस्थान निती को बढ़ने तो सही है रुप्यों का अब मुल्यन ये बिल्कुल सही है आयातों के अधिक कर लगाने ये भी सही है निड समीथी का था यह राजा चलीया समीथी सेवा कर किस अर्थ सास्त्री ने भारत में सब से पहले बैज्यानिक दृष्टी से रास्त्रिय आए की गन्ना की थी बीके आढ़ वी राओ बीके आड़वी राओ, ये सरसट अरसट में, जादा नेरो जी के टैम में ये आया हुआ था, रास्टी जनगन्ना भी उनी के टैम में हुआ जादा भी नेरो जी के टैम में, इसी टैम में ये भी हुआ था, भारत में पहली पंच वर्षिय योजना का आधार किया था, मतलब कौन व कुछ जाता है राज सरकार के पास बैंक दर का आसाए क्या है जो बैंक रेट होता है इसका आसाए क्या है तो यह में लिए होता है जो केंद्रिये बैंक होता है न जो जो कर लेता है बैंक से वो तो केंद्रिये बैंक द्वारा ली जाने वाली अधिकारी ब्याजदर तो यह हो रुपिये से पैसा जुटा सकते हैं यह कर सकते हैं मसाला बॉंड मसाला बॉंड आप्शन नमर B बेपार करने की श्विधा शूचिका summ बताता है और यह कौण प्रकासित करता है यह करता है बिस्व बैंक वल्ड बैंक जिसका स्थापना उनीसो 45 होई 40 लेकिन उन्हीं से 40 टिक करना पड़ता है तो इसके बाद जो एकोनिमिक्स का है वो उसमें 4 ओप्सन आता है तो उसको इसमें छोड़ रहे हैं क्योंकि एक तो पुराना वाला होज़ा है तो math भी complete कर देंगे तो session अच्छा लगाओ मेरे भाई तो like and share जरूर करना है मिलते next video में तब तक के लिए जयाहिंड नमस्कार जयाहिंड दोस्तों आप देख रहे हैं master video official और अभी हम BPSC के question bank से जो topic wise हम complete कर रहे हैं जिसमें हमने मुझे लगाता संभीधान में complete कर दिया पर नहीं किया हुआ था तो अभी हम संभीधान complete करेंगे इससे पहले हमने इतिहास बिहार बिसेश, भुगोल अर्थ प्वस्था complete कर लिया है अभी करेंगे संभीधान complete तो परतेक सेट में आपको कम से कम 6 प्रस्ण है maximum 10 प्रस्ण भी है और ये संभीधान हर exam में आता है तो इसको आपको अच्छे से देखना है चाहे आप किसी भी exam की तयारी कर रहे हो तो ये काफी important है तो ये जो भी संभीधान का है ये 66 PPSC का है आपको 58 से लेकर 66 PPSC का PDF का link description box में वहां से download कर सकते है तो इसमें 6 प्रस्ण आये थे पहरा प्रस्ण देखिए निम्नलिखित में से कौन सा वी केंदरी करन का वेसिस्टी नहीं है वी केंदरी करन से पहले समझे केंदरी करन क्या होता है केंदरी करन नाम से clear रहे कि सासन की सभी सकती या कोई भी अगर सकती एक आदमी के हाथ में है तो वो हो गया कि केंदरी करन वो हो गया कि लोगों के पास बहुत लोगों के पास सकती है मतलब सभी को इसमें क्या किया जाएगा ससक्त किया जाएगा तो पुसा जारे कि कौन सा विकेंदरी करन का कारण नहीं है तो स्वन वत्ता लोग सहभागीता अस्थानिय समुदाय को सचक्त करना यह सब करने से क्या होता है विकेंदरी करन होता है और यह positive indication होता है विकेंदरी करन ठीक ना? तो यहाँ पर answer वनेगा यह C अस्थानिय समुदाय में आत्म विस्वास को नहीं जगाना अगर आप नहीं जगा रहे हैं मतलब आपकेंदरी करन को फोकस कर रहे हैं ब्रेटिस सासन काल में संबिधान के विकास में कौन सा कानून एतिहासिक नहीं था तो यह था आपकेंदरी काल में जो आया था कानून वो संबिधान के विकास में हेल्प किया और वैसे भी यह तो 1950 के बाद है तो यह वैसे भी नहीं होगा अगर प्रसंद पर आते हैं भारत के संबिधान का कौन सा अनुछेद भारतिय निर्वाचन आयोग की अस्ठापना से संबंदित है अनुछेद है 324 काफी इंपोटेंट है अठारा का स्कॉयर होते है 324 या रखिएगा 324 और जो निर्वाचन आयोग होता इसकी निक्ति कौन करता है राष्ट्र पती करता है राश्ट्र पती और निर्वाचन आयोक के बारे में आपको कौन से संबिधान के भाग भी मिलेगा तो वो भाग पंद्रा है भाग पंद्रा बिधी का नियम या कानून का अधिराज का मतलब क्या हुआ ये भी क्लियर है का बिधी का नियम या कानून का अधिराज मतलब हमारे देश में कानून ही सबसे रत्र है सबसे उच्छा कानून है इसी का सासन चलेगा तो सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक निया तरंत्र लचाहरास्टर पती भी कुछ करें चाहे आप भी कुछ करें सबके लिए सेम कानून है भली होता कुछ है पर कानून सबके लिए सेम है ठीक न आर्टिकल जो 14 है 14 से 18 ये समानता की बात करता है कानून के समक्ष सभी समान है पंचैती राज संस्थानों को 29 काडियों की सुची किस अनुछेद के तहट की गई है यानि पंचैती राज का संस्था जो है वो किस अनुछेद में दिया गया है तो ये 243 तो होता ही है पर 243 का जी 243 का जी है ये थोड़ा डिफिकल्ट प्रस्त हो गया क्योंकि सब याद करता है पंचैती राज 243 लेकिन 243 जी दिया गया है तो आप्सन नमबर D और बरत्मान में भारत में जो पंचैती राज है वो त्री अस्तरिये है और हलाकि पंचैती राज के वारे में तो बहुत सारा मतलब समीती सब बना था लेकिन त्री अस्तरिये जो भी बरत्मान में है वो किस समीती के अनुसंसा पड़े बलवन तराए मेहता समीती बलवन तरहे मेहता स्मिति काफी है संसोधन है पंचैती राज से और ये क्या हुआ था चोशठवा संबिधान संसोधन बिल जो था राजीव गांधी के टैम में लाया गया था 1989 में लेकिन उस टैम ये पारित नहीं हुआ यानि उस टैम ये पास हुआ था उस टैम ये वह एक्ट बना था तो 24 अप्रिल को मनाते हैं पंचैती राज दिवस याद रखेगा काफी इंपोटेंट है तेहत्तरवा संबिधान संसोधन अब नेक्स्ट च्यासठवी का जो री एक्जाम हुआ था तो उसमें दस प्रस्त आये थे संबिधान से तो इसमें पहला प्रस्त है जानवडों के प्रती कुरूरता को रोक थाम को भारतिय संबिधान की किस सुची में रखा गया है जानवडों के प्रती जो कुरूरता होता है ये रखा गया है संवर्ती सुची में संवर्ती सुची में देखे सुची का वटवारा भारती संविधान का जो वो अनुशुची है वो साथ में दिया गया है और समवर्ती सुची हम लिए है उस्ट्रेलिया से जिसमें कुल भारत में समवर्ती सुची में 52 विशाय पर बात की गई है तो ये 52 भी आपको याद रखना पड़ेगा ऑस्ट्रेलिया भी याद रखना पड़ेगा और जो समवर्ती सुची में सामिल है जानवरों के परती जो कुरूरता है उसको रोकना तो आई थिंक सब कुछ आपको याद होगी होगा 52 विशाय है काफी इंपोटेंट है समवर्ती सुची को कहते हैं concurrent list इसमें क्या होता है कि एअचा वी है जिस पे राज और केंद्र डॉनों को सकती मिला हो कानून बनाने का लेकिन मुखतिया उसमें जो केंद्र का बर्चस वा होता है वो अधिक होता है समझे बात को और फिर एक होता है राज्य सुची और एक ह प्रस्त में गल्ती क्या हो था इस टाइम तो आप लोगों को बता देते हैं प्रस्त ये था कि RTI भारत के किस अनुछेद में है ठीक ना अप्सन था अनुछेद 21 का कौ और आगे भी कुछ था तो हम अनुछेद 21 का कौ टिक कर दिये थे क्योंकि हमको सुना सुना लग रहा था जबकि अनुछेद 21 का कौ जो है ये है मुप्त सिक्षा 6-14 वर्स की आयू का याद होगा 86 मा संबिधान संसोधन 2002 ये सब है ठीक ना ले पहला बैठक हुआ था 9 दिसंबर 1946 को 9 दिसंबर 1946 इस दिन अध्यक्षता कर रहे थे सचिदानन सिन्हा जो की संबिधान सभा की उपाध्यक्ष थे फिर नेक्स्ट दो दिन के बाद होता था तो 11 दिसंबर को हुआ उसमें राजिंदर परसाद को अध्यक्ष वनाया गया फि भारत का जो संबिधान सभा का बैठक हुआ था तो पहले दिन की अध्यक्ष था यानि 9 दिसंबर 1946 के अध्यक्षता कौन कर रहे थे सचिदानन सिन्हा और राजिंदर परसाद जो अध्यक्ष वने वो कब बने 11 दिसंबर को भारत के राश्टरपती के चुनाब मंडल में संब्लित होते हैं तो बिधान परिसद का जिकर नहीं किया है क्योंकि जो विधान परिसद है वो सभी राजियिमे नहीं है वो only 6 राज्य में है तो अगर वो होता तो इन 6 राज्य के पास अधिक सक्तिया मिल जाती जबकि सभी को समन सक्ति मिलनी चाहिए इसी लिए विधान परिसद उसमें participate नहीं करता है साथी दो यूनिन ट्रेटरी है दिल्ली और पुद्दुचेरी उसमें क्या है विधान सभा है तो दिल्ली और पुद्दुचेरी भी उसमें participate करता है तो option नमर यहां पर D सही हो जाएगा कभी कोई प्रसन आता है कि कौन सा दो यूनिन ट्रेटरी है जो राश्टरपती के चुन्राम में भाग लेता है तो दिल्ली और पुद्दुचेरी आगे प्रसन पर आईए भारतिय संभिधान के अनुछेद 110 के अनुसार धन बिधैयक की परिवासा में क्या सम्मलित है अनुछेद 110 के अनुसार धन बिधैयक की परिवासा में क्या सम्मलित है तो यहाँ पर सारे कथन मतलब जो धन विध हया उसके बारे में सही कहा रहा टेक्स लगाना समाप करना यह वूँसके बिनिवयंग में परतिय वरतन धन की उदहार reference का बिनिवयन करना भारत की संचित निधिसे धन को बिन्योग करना भारत की संचित निथी से खर्ज का विबरन देना तो यह सारे धन बिदहयक के बारे में है बिदहयक मुक्तित तीन टैप का होता है एक तो जनरल टैप का ही हो जाता है इंद्रा सहनी बनाम भारत संग मुकदमे में सर्वची नियाले का निरने किस विशय से संबंधित है ये किस विशय से संबंधित है सरकारी नौकडियों में अन्य पिछरा वर्ग का आरक्षन सरकारी नौकडियों में अन्य पिछरा वर्ग का जो आरक्षन है वही है इंद्रा स भारत में किसी दल को राष्ट्रिय दल बनाने है तू पुर्व चुनाब के लिए फोकस किजिए यहां पर राष्ट्रिय दल के लिए क्या सब होना चाहिए वही हम कह देता है यहां पर कोई पार्टी चार अलग-अलग राजियों में लोकसभा या बिधान सभा चुना में कम से कम चौप परतिसत मत पाया हो तो यह सही है चौप परतिसत मत उसको होना चाहिए और लोग सभा में कम से कम चार सीट हासिल किया हो दूसरा इसका है कि लोग सभा में दो परतिसत सीट हो और कम से कम तीन विभिन राजियों में हासिल की गई हो अलग-अलग राजियों में हासिल किया गया हो तो चार या उस से अधिक राजियों में चार परतिशत भूट कह सकते हो इसके अलावा किसी एक राज्य अथवा राजियों की बिधान सभा में कम से कम चार्ड सीट जीता हो तो ये सब है कुछ मानिता और जो बरतमान में राश्ट्री ये राजनितिक दल है बरतमान में भारत में नेसनल पार्टी कितना है तो ये आठ है इसको कलती नहीं कीजिएगा और एक बर गूगल खुद से भी कर लें जीएगा क्योंकि नियू लिसे नया जो लुसेंट आया है न उसमें आठ दिया गया है और पहले वाला जो लुसेंट था उसमें साथ ही है तो एक बर देख लीजिएगा आप लोग भी और देखने का मतलब यह कि बस यह नहीं कि आठ देखे कनफॉर्म कर लिजिएगा और हो गया उपाठी को याद कर लिजिएगा कौनसा पाठी रास्ट यह है पूछा जा सकता है और जो आठ है वो तो कनफॉर्म ही है आठ है मैं तो ऐसे ही कह दिया आगे है 55 नमबर कटोती प्रस्ताव का उद्देश से क्या होता है कटोती प्रस्ताव का उद्देश होता है कि बजट प्रस्तावों के खर्च में कमी का प्रस्ताव प्रस्तूत करना कि हम कम खर्चा करेंगे तो यह ही होता है कटोती प्रस्ताव option नमर C यहां पे संची 1, संची 2 दिया गया है की कौन सा चीज कौन से अनुछएध में मिलाना है तो गिराम पन्चाइत, गिराम पन्चाइध अनुछएध 40 में गडाम पंचयट अनुछे चालिस अंतर रास्ट्रिय सांती का विकास अनुछे देख्यावन है नितिर नुदेशत प्रत्व है नेपालिका वाकारी पालिका का प्रिथक करन नेपालिका से जो प्रिथक होता है वो पचास में है पचास किरशी अवर्ण पसुपालन इसे पर देखो समान अचार संधीता समान अचार संधीता है 44 में आचार संधीता 44 यह हो जाएगा 46 गडाम पंचयत का गठन 40, समान अचार संधिता 44, किर्सी एवं पसुपालन 48, नेपालिका वाकारी पालिका का पिर्थिक करन 50, अंतर राष्ट्रे सांती का विकास यह है आम लुचे दिख्यावन आगे प्रसने निमनलिखित में से किस संबेधानिक संसोधन अधिनियम दुआड़ा मंतरी परिसत की संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% की सीमा तक निर्धारित की गई है यह कौन सा संबेधान संसोधन था 91 नमर का संबेधान संसोधन यह हुआ कब था 2003 में 51 91 91 आगे पंचयत समिति दिया गया है कौन सा समिति किस वर्स आया यह यहां पर दिया गया है तो धेड़ सारा पंचयत को सुधार करने के लिए आया था तो बलवंतरे महता यादी होगा बलवंतरे महता का वह था 57 में असोक महता समिति असोक महता 1978 जब 44 मा संबेधान संसोधन हुआ तो उसी टेम असोक महता समिति इसका जेवी के समिति जेवी के रौ समिति यह हैं 1985 LM सिंधवी समिति LM सिंधवी समिति 1986 और CH हनुमनता रौ यह 1984 एक वर याद कर लेजिए CH हनुमनता रौ समिति 1984 जीवी के रौ समिति 1985 असोक महता 1974 LM सिंधवी 1986 बलवंतरे महता 1957 देखिए इसमें क्या केजिए अगर पूरा याद हो जाता अची वात है पर कम से कम दो असोक महता समिति और बलवंतरे महता समिति याद कर ली जिए असोक महता समीति का देखिए कैसे बना देंगे असोक महता समीति 1974 है न उननी सो चोहत्तर कहीं पर है असोक महता समीति उननी सो चोहत्तर है इस पर ही नहीं ओ मैं गलती कर रहा था 1978 है ठीक ना 1978 तो यह दोने याद करना है असोक महता समीति 1978 बालवंत रहमेता समीथी संतावन तो एक आप इस पर टिक कर पाएंगे तो एक्जाम में से कौन सा व्यक्ति तो सही है तो देखिए इसमें हमको एक तो पता है कि जो विधायका होता है विधायका जो होता है कारिपालिका के पड़ती जवाब दे नहीं होता है ये नहीं होता कारिपालिका होता है विधायका के पड़ती जवाब दे तो यहां पर एक तो गलत है ठीक ना और एडजक्ट हमको इसका नहीं पता ओके एक से अधिक सही है ऑप्शन इसका ई है पर इसको देख लीजिए स्क्रिंसोट ले लीजिए आगे प्रसंट पर आते हैं निम्नलिखित में से किसका निर्मान पंचायती राज व्यवस्था के तहत ह हुआ था निम्नलिखित में से किसका निर्मान पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ तो नमट्सक्द ये कब हुआ था दो अक्टूबर कांधी जी के तिवसफ़ही उनिस सो उनिसट में दो अक्टूबर के परतिजिमेदार होता है ठीक ना स्वतंतर दोनों नहीं होगा क्योंकि विधायका कारिपालिका दोनों स्वतंतर है ये भी सही है चलो राष्टरपती नियापालिका के परतिजवाब दे होता है नियापालिका की सकती जो होती है जैसे कि नियापालिका में किसको चुना बिदायका नहीं कह सकते हैं हमको नहीं पता एक्चुली तो सीडी सही है यह हो जाएगा सही एक वारे मैं नहीं कह सकते हैं ठीक आप जूट मुझा कुछ भी कह दे तो यह भी सही नहीं होगा आगे देखिया पच्पन निम्नलिखित में से कौन भूमी रिकॉर्ड अधिकारी ह इन में से कौन सा भूमी तो पठवाडी अप्सियो नुम्नलिखित भी से स्थााओं में केंदरिय सासन व्यवस्ता के लिए कौन सा सही नहीं है तो ये तवरित निरणाई तो सही है, कि आपने एकॉर्डिंग निरणाई लो, लाचिला पन यह भी सही है, बड़े देशों के लिए आदल्स जरूरर ही नहीं है, क्यों अमेरेका के बाद माने ही है, तो यह सही लेकिन अब यह थिंक राजिये पार्टी ही रहे हैं यहां पॉंजाब में ळिली पंज़ाब में बनाया तो यह राजिये बाटी ही है option number यह आपना सही हो जाएगा यह राज्य पार्टी ही होगा क्योंकि national पार्टी जो है वो उसमें अभी जो आठ है उसमें इसका नहीं दिखा रहा है ठीक ना यह तो एक्जाम से पहले बार देख ले नहीं है लेकिन सही अभी तक नहीं दिखा रहा तो आगे भी नहीं दिखा यह चुना भी नहीं है निम्दलेखित संविधानिक उप्चारों में स किसे post-mardum भी कहा जाता है post-mardum किसे कहा जाता है इसमें से तो आपका अंसर हो जागा उत्प्रेशन उत्प्रेशन option number C जो पांच रीट होता है 32 के कौम है जिसको भीमरों अम्बेद करने सम्विधान की आत्मा का उसी में उत्प्रेशन निम्दलिखित भारतिय राज्यों में से किसकी राज्य विधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी है रिपीट करते है निम्दलिखित भारतिय राज्यों में से किसकी राज्य विधान सभा में सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है तो सबसे दिख हो जाएगा हिमाचल पर्देश का हिमाचल पर्देश ऑप्शन के कॉर्डिंग इसमें 68 है 68 भारत के बढ़ियता करम में निम्नलखित में से कौन पहले आता है ये छोड़ा स्टॉपिक के याद कर लेजिए इसमें पहले राष्टरपती आता है तो राष्टरपती यहां पर दिया नहीं गया फिर उसकाद उप्राष्टरपती उप्राष्टरपती भी नहीं है फर्दान मंत्री वो भी नहीं है राजी के राजपाल राजी के राजपाल भी नहीं है उसका अध्भूद पूर्व रास्टर पती वो भी नहीं है उसका यूपीएसी के अध्यक्ष यह है यूपीएसी के अध्यक्ष आ गया है तो option नमरे अभी कौन है प्रवीन कुमार जोसी प्रवीन जोसी याद रखिए प्रवीन जोसी प्रवीन की प्रदीप नहीं प्रवीन जोसी है लास्ट में जोसी लगा हुआ यूपीसी पास करने के लिए जोस चाहिए तिसलिए प्रवीन जोसी अब ये प्रशेट्विका है दूसरा एक्जाम हुआ था उसमें है 124 वा संबिधानिक संसोधन किस्य संबंधित है तो 124 नमर का जो संबिधान संसोधन हुआ वो मानवाधिकार संरक्षन संसोधन अधिनियम 2019 द्वारा रास्ट्रिय मानवाधिकार आयोग में सदस्यों की संख्या कितनी बढ़ाई गई है एक संख्या बढ़ाया गया एक 1993 मिसे कटन हुआ था 1993 और 1993 और वो जो है Central वाला United Nation Human Rights वाला उसका अस्थावन वा तो 2006 में 2006 में भार के पर्थम लोगपाल तो PC घोस पिनाकी चंदर घोस ऑप्सन नमर ए हाली में पारित तीन तलाख बिल 2019 में अधिक्तम कितनी अवधी की जेल की सजागा प्रापधान है तीन तलाख काफी न्यूज में था तीन वर्स के लिए तीन वर्स अनुछे 35 के प्रापधान को भारती स संबिधान में सामिल किया गया था 1954 में 1954 अप्सन नमर डी मनिपूर राज्य का गठन कब हुआ था मनिपूर राज्य का गठन 1972 1972 में अप्सन नमर ए भारत में नियाईक पुनड़ा अवलोकन का आधार क्या है भारत में नियाईक पुनड़ा अवलोकन का कानून द्वारा अस थापित प्रक्रिया अनुछेद 137 आगे भारत के राष्ट्रपती चुनाव किया जाता है भारत का राष्ट्रपती चुनाव जो है वो किया जाता है एराल्ज सभा साथन के दौनों सदस्य बिधान सभा तो यहां पर ऑप्शन नमर यह हो जाएगा जनता नहीं पर्टिस्पे राष्ट्रपती कहता है चलो सब साथ आजाओ और फिर अधिक बहुमत से पाडित हो जाता है तो फिर वो बील पासता है तो यह अध्यक्सता करते हैं लेकिन लोगस्भा कि अध्यक्षव बुलाते हैं राष्ट्रपती संभिधान दौारा केंद्रिय सरकार की कारिपाली का स पर्मुंख निशानल पाटी है उसे अधिक प्रसंगा रहा है तो आप लोग पढ़ लीजियेगा वो भारत में महिलाओं के लिए किस राजनितिक संस्था के अस्थान को आरक्षित किया गया है पंच्यायती राज बेवस्था पिका के डिकट अस्थान की पुड़्टी के लिए होने वाले विशेश चुनाव, उपचुनाव होता है उपचुनाव बर्तमान में सर्वुच्छी नियाले के नियाधिसों की संख्या कितनी है बर्तमान में तो ये 34 हो गया है 34 अंसर बन जाएगा ही 34 2019 में ही और मुख्य अभी कौन है एनवी रमना इनका करम 48 है अगे आते हैं समुदाइक विकास कारिकरम प्राडंब हुआ समुदाइक विकास कारिकरम कब प्राडंब हुआ 2 अक्टूबर 1952 ये वी रेपिटेट प्रस्न है 2 अक्टूबर 1952 गांधी जैन्दी के अवजर पड़ पंचायत का चुनाव कराने है तू पंचायत का चुनाव राज़िसरकार के अंतरगत आएगा राज़िसरकार अगर ये 46पा है जिसमें 12 प्रस्ना आये थे सम्भीधान से 12 सरवची नियालयका-नियाधिस अपने पद से त्याग पत्र किसको लिख कर देगा तो सर्वुची नियाले का नियादिस का निक्ती भी करेगा राश्टर पती और राश्टर पती को ही अपना वो त्याग पत्र देते हैं पिछरी जाती आयोग के पर्थम स्भापती कौन थे, तो ये थें काका सहाब कालेलकर काका सहाव कालेलगर इसका गठन कब हुआ था उनीस सो तिरेपन में उनीस सो तिरेपन में और ये जो है उपर जो हमने एक प्रस्न दिया तो आप कमेंट आक सिंग बताओ कि बरतमान नों जो राश्टर पती है रामनात कविंद इनको सपत कौन दिलाया था उनका नाम बताना है आपको इंपोटेंट कोस्टन है राजी लोक सेवा आयोक का अध्यक्ष किसके दुआरा निक्त किया जाता है राजी वाले का तो राजी का राजपाल जो केंदर का होता है लोक सभा के लिए लोक सभा का कम है पचीस वर्स है पचीस वर्स और इसका जिकर किस अनुश्वद में किया गया है 173 अनुश्वद में 173 का बी किसी राजी का राजपाल निक्त किया जाता है किसके दुआरा राजजी का राजपाल निक्त होगा ये सब आपको याद होना चाहिए, भारती संभिधान के किस अनुछेद के अंतरगत, लोक सभा में अनुसुचित जातियों के अरक्षन का प्रापधान है, किस अनुछेद में अनुछेद जाती के अरक्षन का प्रापधान किया गया है, अनुछेद 330 में, वहीं अनुछेद जो एक 332 है वो अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जाती के आरक्षन के बारे में 332 अगर अपना है राश्टर पती राश्टर पती के बारे में कौन सा कतन सत्य है तो वो संसत का हिस्सा होता है बेठता है, जरूरी नहीं है, भोट दे सकता हैं नहीं, तो बस उसो, नमर 20 है है, निमनलिखित में से कौन सा अनुझेद, पंचैत के गठन के लिए, राजी सरकारों को निर्देश देता है, पंचैत के गठन के लिए, राज सरकार को अनुझेद सरकडिया आयोक जिसे केंद्र राज्जी समंधों में परिवर्तन के संतुति का अधिकार दिया गया था वे अपना पर्ति पेदन जमा किया था निमनलखित में से किस अनुछेद के अंतरगत बित आयोक का गठन करता है अभी बरतमान में पंदराभा भीत आयोक चल रहा है एक किस से लेकर 26 तक कहलो और ये कौन है एनके सिंग है भारत का महानियवादी किसके द्वारा निक्त किया जाता है महानियवादी को निक्त करेगा रास्टर पती भारत का रास्टर पती आजादी के बाद भासा के अधार पर भारत के राज्यों का पुनरगठन किस वर्ष किया गया यह हुआ तो 1956 में और पहला राजी था आंधर परदेश अंधर परदेश जब मतलब ऐसी बना था तो 14 राजी थे और 6 के अंधर सासित परदेश थे अभी 8 राज और 8 के अंधर सासित परदेश है अगर यह 64 वाला है इसमें भी 12 प्रसन आये थे निमनलखित में से किस कमीटी आयोगे ने नियाए पंचायत बनाने की सिफारिस की थी नियाए पंचायत असोक महता कमीटी असोक महता कमीटी अप्सन नमर बी निमनलखित में से कौन सा कार यह अस्थानिय स्वसासन के अधिकार छेतर में नहीं आता है option number D यहां अपना सही है पंचायती राज परनाली किस सुची में है पंचायती राज परनाली यह तो राज सुची में है राज्य सुची में राज सुची के अंतरगत 61 से आता है और समवर्ती सुची के अंतरगत 52 से आता है यह पढ़े थे किस राज्य किन किस राज्य या किन राजियों में पंचैती राज संस्थाओं में इस्थरी के लिए 50% आरक्षन दिया गया है तो ये बिहार में तो है ही बिहार साथी उत्रा खंड में भी है मधि पर्देश में और हिमाचल पर्देश में भी है तो सभी जगा 50% है अंसर यहां पर D था चारो में धन विधयक पेस किया जाता भी पढ़े तो लोक सभा में लोक सभा में भारती संबिधान की प्रकृती कैसी है भारती संबिधान की प्रकृती कैसी है राश्टर पती करता है रेपिटेट प्रस नहीं ये सब राश्टर पती राजी सभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है राज सभा का पदेन अध्यक्ष उप्राश्टर पती करते हैं उप्राश्टर पती और उप्राश्टर पती को बेतन जो है वो भी मिलता है उसी के लिए क् कि वो राजसभा के अध्यक्ष होते हैं तो ये अनुछे 64 के अकॉर्डिंग उनको ये सकती मिला हुआ है भारत का परधान मंत्री किसके परती जवाब दे होता है लोगसभा के परती भारत के परधान मंत्री किसके परती जवाब दे होते हैं लोगसभा संसद सदस्य बनने है तो अगर अलग-अलग होता तो लोगसभा 25 वार आज सब viral 30 लकिन दोनों मिलाके है तो 25 ही टिक करेंगे सरवुच नयाले के न्याधीसों की सेवा निविर्थी की उम्र क्या है सरवुच न्याले के न्याधीस सरवुच न्याले है यह उच्छी नहीं सर्वोच 6 ठीक नह, तो इसके निया धीस हो एक कितना है 65 वर्स है, और जो उच्छी नहीं अल ने का है उसका 62 वर्स है, तो इसमें गल्टी नहीं कीजेगा, इनके बारे में दिया गया अनोशिट 124 में, केंदर सरकार के उच्छितम नागडिक सेवा अधि हुए भी संसद की कार्य वाही में भाग लेता है भाषन कर सकता आप भोट नहीं डाल सकता यह अट्र संभीधान के भाग चार में दिएगे निती निर्देशक सिध्यान्त में निम्नलेखित में से कौन सा सुचिवद्ध है तो उसमें समान नागरिक के लिए समान बेतन, समान कारिक के लिए समान बेतन और समान नागरिक संधिता, ये दोनों वर्नित है, तो एक और दो यहाँ पे दोनों सही, option नमबर B, लेखा अनुदान बना हुआ है, बजट पारित लंबित होने के कारण निधी आवंटन के लिए बजट लंबित होने के कारण निधी आवंटन के लिए लेखा अनुदान, भारती संभिधान दिवस 26 नौंबर को मनाते हैं, 26 नौंबर को मनाते हैं, भारती संभिधान दिवस और ये मतलब ये पता ही है, संभिधान कब लागो हुआ, 26 जनवर ये 1950, एक अचा, ये 26 अधी तक अनुपस्थित रहेंगे, तो इसके लिए 60 दिन तक अनुपस्थित रहेंगे, आप्शन में है ही नहीं, आज 60, मदलब 6, 60 दिन होता है न, तो यहां पर दो माह कर सकते हैं, पर दो माह एडजक्ट नहीं होता है, किसी इंबासट हो जाएगा लगातार जूलाय जंडा को फाराना, किसके तहत एक नागरिक का मौलिक अधिकार हो गया, तो यह 19 का एक का कौह, यह पहले नहीं था, पर 2004 में आया ही, 2005 में आया जंडा कानून, पर 2004 में वो विधेयक था, तो इसके अपर आप घर पे भी जंडा फारा सकते हो, पर जंडा के कुछ रूल है, वो फालो होना चाहिए, उन मौलिक अधिकारों का चेहन करें, जो भारती नागरिकों को पराप्त है, परंतु गैर नागरिकों को पराप्त नहीं है, मतलब जो बिदेसी नागरिक है, नरे है, नरे नहीं, मतलब दूसरे जो बिदेसी आते है, फारेनर, उनको वो अधिकार म मतलब ये सब जो है वो अलब संक्षों के अधिकार और भासन के विव्यक्तिक सुझ तेंऄ और ये सब was only भारतिये हैं मितल unquote बात करें अनुचय थी की तो ये अनुचय तुक्त गोज्थ भारत में बलौक अस्तर पर बनी पंचयज समीती के वल है। बलौक अस्तर पर बनी पंचयज समीती इसमें से कौनसी होगी प्रसास्निक पदाधीकाडी। अप्शन अमर डी। भारतिय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी सब्द कि संसोधन के रताहत जोड़ा गया तो यह था 42 संविधान संसोधन 1976 अगया मिलान करने के लिए दिया गया है चतीनी है मतलब किसमें कितना आता है संहिये राज्य और संवर्ति सुची तो संहिये सुची में 97 प्रेविश्टी है लेकिन सब्जेक्ट इसमें कितना है संहिये वाले में 100 है यह पहला जब संविधान बना था यह बर्तमान का है राज्य सुची में 66 प्रेविश्टी था बर्तमान में 61 है और संवर्ति सुची में 47 था अभी वो 52 है याद कर लेजिए संहिये सुची में 100 संवर्ति सुची में 52 और राज्य सुची में 61 एक नया राज्य बनाने में संवि राश्टरपती अपने सक्तियों का पड़ियोग सीधे अथवा अधिनस्त अधिकारियों द्वारा करते हैं यानि option number A यहां सही है अगर प्रस्थन है यह जो उसके बाद था 60-62 के बाद वाला उसमें बहुत कम प्रस्थन आते तो चाड़ी option आता था बलवंत्रय महतासमिती का कब आया था 1957 में अभी पढ़े जाना उपर बलवंत्रय महतासमिती तो याद रखिए तो कुल अभी में संभिधान कंप्लेट किया अब आपका विज्ञान बचा हुआ है समसामी की तो देखिए करें टूरेंट होता है और बच गया है कि मैत तो इसक का बुक है और यह BPSC का कोस्टन बैंक इसमें मुख्यत है जो साइन्स के प्रस्न है परतिक सेट में जो साइन्स के प्रस्न आते थे वह हम कंप्लेट करेंगे तो शुरू करते हैं चैनल पे नहीं सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प इस से प्रस्न जो है वो विज्ञान से हैं तो काफी इंपोटेंट है और आप देखिएगा बहुत सारे प्रस्न जो है वो रिपीटेट होते हैं तो काफी अच्छा रहेगा आपके अगामी एक्जाम के लिए साथी दरोगा का जो मेंस है CDPO एक्जाम होने वाला है या फिर से बिपीएसी का पीटी होगा सब में आपको यह हमप्रेगा तो फेले फिजिक्स चैनस कंपलिट करेंगे फिजिक्स केहले स्टी वैलोजी इस टैब से रहेगा पहला प्रसंद है दो समांतर परती रोध बाले सर्किट का कुल परतीरोध इतना दिया गया है याद रहेंगा समांतर एक होता है स्रेणि करम Shraini करम में क्या होता है दिरेक्ट र र 1 पलस R2 पलस R3 कर देते हो और जो समांतर करम होता है उसमें 1 by R1 पलस 1 by R2 यह करना होता है बस इतना है काई difference है ठेक ना और is equal to जो main होता है वो होता है तो यहाँ पर कुल यहाँ पर दे दिया गया है और हमने इस formula का use करना है यदि एक परतिरोध का मान 2 kg ohm है तो दूसरे परतिरोध का मान क्या होगा मतलब इसको arrange कैसे करना है 1 by 2 plus 1 by x is equal to 1 by 1.403 अब इसमें आपको x का value निकलना है तो वो निकल के आजाएगा 4.70 यह आपका answer निकल के आजाएगा गर्म करने पर एक अर्ध चालक का परतिरोध गर्म करने पर एक अर्ध चालक का परतिरोध जो है वो घट जाता है गर्म करने पर एक अर्ध चालक का परतिरोध घट जाएगा और परतिरोध घटता है ये एक positive indication होता है मतलब जैसे electricity को परवाह करना होता है आप परतिरोध को समझे जो गुंडा मवाली होता न चोर उचका उससे समझे जैसे कि माली जी एक रास्ता है ठीक ना इस concept को समझे बहुत काम देगा माली जी एक रास्ता है ठीक इसके चारो सेट गुंडे मवाली है यहां भी है यहां भी है अब जितना गुंडा मवाली अधिक होगा इधर से रास्ते पे जाने में दिक्कत होगा किलियर तो वही है परतिरोद अगर घट रहा है यानि गुंडावाली कम हो रहा है तो यह हमारे लिए अच्छा है यह मैंने क्यों बताए अब समझिए जैसे कि मालीजी यह तार है इसको हम बहुत लंबा कर दिये ठीक और गुंडावाली भी बढ़ गया तो परतिरोद क्या हो कम हो जाएगा तार को लंबा करने से परतिरोद क्यों कम होगा वह है तार को कर मोटा कर दोें जैसे कि मालनो एक पतला राष्टा था और यहांativa पे औहरे बीचे कुछ मुंडे हैं पीच जा रहे थोखी थे यहां भी गूंडे थोड़ा सुरक्चित है यहांने गर्शलितार जो good conductor होता है वो अलग है यह अर्ध चालक है जैसे कि silicon इसका उधार है तो उसमें क्या होता है परतिरोध घट जाता है अगर गर्म करते हैं तो लेकिन simple अगर आप तांबा का तार है या फिर चांदी का तार है जिससे हम लोग धारा परवाहित करते हैं उसको अगर हम गर्म कर तो परतिरोध बढ़ जाता है तो इस term को तो आप focus किजिएगा अर्ध चालक का वहीं चालक होगा तो क्या होगा परतिरोध बढ़ेगा गर्म करने पर लेकिन अर्ध चालक में गर्म करने पर परतिरोध घट जाता है आगे question number 76 है फैराडे इस्थिरांक फैराडे इस्थिरा जो है वो सर्भोमिक स्थिरांग है सर्भोमिक स्थिरांग यह होता क्या है तो जो एक मॉल विद्धूत आवेश की मात्रा होता है उसी को हम कहते हैं मॉल या यह फैराडे स्थिरांग तो वो क्या होता है हमेशा कॉंस्थेंट होता है सर्भोमिक स्थिरांग होता अप्शन अमर डी प्रकास वर्स किसकी इकाई है प्रकास वर्स दूरी की इकाई है दूरी की सबसे बड़ी इकाई है पार्सेक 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 बड़ावर होता है प्रकास वर्स के 10 से पावर 15 और इसी में अगर आप 3 दसमलब 2-6 से मल्टिप्लाइ करो तो वो क्या होता है पार्शेक जब परकास एक माध्यम से दूसरे में जाता है तो निम्नलिखित में से क्या नहीं बदलता है परकास जब एक माध्यम से दूसरे में जाएगा तो आविड़ती उसका हमेशा constant होता है फ्रिक्वेंसी जो होता है वो हमेशा constant होता है आगे प्रसंद पर आते हैं अच्छे एक चीज़ बदलता क्या सब है तो wavelength जो तरंग धहरी होता है गती होता है वो सब बदल जाता है तरंग धैरी गती ये सब बदल जाता है अब अर्तनांग में भी परिवर्तन होता है Question No. 79 बेदृत चुम्ब की तरंग का वेग होता है बेदृत चुम्ब की तरंग का वेग जो प्रकास का वेग है न तीन लाख मीटर पर सेकेंट वही होता है लेकिन एक होता है अंत्रिक्ष में जो पहले गए थे तो वो थे यूरी गागरिन, वो थे रस्या के, तो दोनों में गलती नहीं कर लेना है, ठीक न, ये निल आर्मे स्ट्रंग कब गए थे, 1979, ये वही वर्ष है, जिस वर्ष इसरो का स्थापना हुआ था, सबसे जैदा सयान तक कौन से होगा पारा, पारा, मरकडी, जिसका सिंबॉल होता है, हट जी, अटमिक नंबर, क्या होता है इसका, अस्ची, पूछा जाता है, अगेर असाइन, प्लूटोनियम नुकलियाइड के नाविक में, निट्रोनों की संख्या कितनी होती है, ये होता है, एक सो और ताल पूलिस द्वारा, नसे में गारी चलाने की, नसे में गारी चलाने वाले की सांस की जांच के लिए, किस फिल्टर पेपर का उपियोग किया जाता है, वो होता है, पोटासियम, पोटासियम, डैक्रोमिट सल्फियूरिक एसीड, पोटासियम, डैक्रोमिट सल्फियूरिक एस इसके दुवारा दुधिया हो जाता है, चुने के पाणी में क्या होता है, CO होता है, सुरी, CO2 होता है, CO2 होता है, carbon dioxide, जिसके कारण वो क्या होता है, दुधिया हो जाता है, CO होता है carbon monoxide, आगे आपका है, पेट्रोल और डीजल के अधूरे जलने से उत्पन होता है, वह काफी हार्म करता है carbon monoxide यहाँ पर carbon monoxide option number D एक घोल का pH 3 से 6 हो जाता है तो उसका H प्लस आयन सांदरता क्या होगा तो यह 1000 गुन्ना कम हो जाएगा 1000 गुन्ना याद रख लीजेगा यह 1000 गुन्ना कम हो जाएगा यह मिली होता है इसे 10 पर पावर मैनस 3 और 10 पर पावर मैनस 6 तो यह हो जाएगा 10 पर पावर मैनस 3 यानि एक वट्टे 1000 तो वो क्या हो जाएगा 1000 गुन्ना कम हो जाएगा यह हमेंसे ऐसा है लोजिक नहीं चलता इसलिए वो difficult है तो याद रख लिना ठीक राता है रेत और नेफ्थलीन के मिस्रन को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है रेत और नेफ्थलीन को यह सबलीमेशन उर्थपातन से उर्थपातन सबलीमेशन इसमें क्या होता है कि अगर आप नेफ्थलीन को गर्म करोगे तो वो दरब नहीं बनेगा सिधा क्या होनता है guys ठीक न तो आप इसको eliminate कर सकते हो उड़ता पातन वही होता है सबलीमेशन जैसे मरकडी पारा को गर्म किजिएगा तो वो liquid नहीं होता है सिधा gas में convert होता है तो वो भी सबलीमेशन का ही उदाहरन है बेंजीन में sigma और pi बंध की संख्या कितनी होती है बारा सिगमा और तीन पाई, उप्सन नमर सी, यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व कौन से है, यूरिया में इसका अगर फर्मूला याद हो, क्या होता है रुगो, एन एच टू, सी ओ एच टू हो, यह होता है, तो इसमें क्या सब है, नेट्रोजन है, हैड्रोजन है, क अधर नहीं क्यूं, अधरक जो है, वो तना है, आलू भी तना है, यह सब पता ही है, पर यह क्यूं ऐसा पूछा जा रहा है, तो इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं, इसलिए, इसमें नोड और इंटरनेट होते हैं, इसलिए, हम लोग ऐसे याद करें, छिलका होता है, न निम्नलिखित में सबसे मीठी चीनी कौन सी है सबसे मीठी चीनी फ्रुक्टोज होता है फ्रुक्टोज अपसे नमडर है फ्रूट में जो आपको मिठापन मिलता है वह फ्रुक्टोज ही होता है सुक्रोज होता है वह वाला जो गन्ना सी मिल जाता है गुलुकोज होता है जो अंगुर भी मिल जाता है, तो यह तोड़ा अलग अलग है, निम्म लेखित में उसे कौन सा एक, सच्चा फल नहीं है, जो टूफल नहीं, मतलब फ्रूट नहीं है, वो है सेव, सेव को सच्चा फल नहीं कहा जाता है, इसको हम फोल्स फ्रूट कहते हैं, फोल्स फ्रूट, फल कोंसा पार्ट हम लोग खाते हैं तो फूल की गली फूल की गली यह प्रस्थ है अजानी किसका घटिया श्रोथ है तो दूद में इसमें से क्या नहीं होता है तो दूद में विटामिन सी नहीं होता है विटामिन सी में खटे से निम्बू संतरा आबला इसमें होता है तो दूद में नहीं होता है दूद में केल्सियम प्रोटीन कारव हैड्रेडियसम मिलेगा तो विटामिन सी की कम अलकोहल में किस इंजैम द्वारा बदल दिया जाता है असफिल अलकोहल को जैलेम जैमेज जैमेज Chop bon number C बिटैमीन जो रक्त के ठक्के बनाने में परभावी होता है रक्त का ठक्का बिटैमीन के बिटैमीन के काफी इंपोटेंड है रक्त का ठक्का ब्लड कलोटिंग महिला सिक्स हार्मोन इसमें से कौन सा है एस्ट्रोजन इसको एंट्रोजन से कंफ्यूजने करा नहीं यह एस्ट्रोजन है ठीक ना बहुत गलती होता है इसमें एस्ट्रोजन महिला सेक्सार्मोन एस्ट्रोजन परकिंसन बिमारी के उपचार के विकास के लिए किसको नवल पुरुसकार दिया गया परकिंसन बिमारी के उपचार के लिए नवलप्रेज मिला था अवार्डी कारलसन को अवार्डी कारलसन 2000 में मिला था अवार्डी कारलसन थाइरेर गरंती की खड़ावी किसकी कमी के कारण होता है थाइरेर गरंती की खड़ावी होता है आयोडीन की कमी से करवाहट के लिए मानव जीव का संबेदन शील भाग कौन सा होता है करवाहट के लिए तो जैसी यह वाला जीव है ने स्टैप का यह पीछे वाला भाग यहां वाला भाग ठीक ना तो पीछे वाला भाग ऑप्सन नमर सी अब आगर जो रिपीट एक्जाम हुआ था साथ है कौन-कौन सा लंबय, दरबयमान , समय, तापमान, बिदुधिFF का पडिमान जो मोल होता है वो, तो बिदुधिध्धि का क्या हो जाएगा अगे है अनुध्य तरग का ऊदाःन है अनुध्य तरग का उदाःन है धोनी तरंग धोनी तरंग। ऑप का वर्ण भी छेपन होता है प्रिज्म के द्वारा प्रिज्म के द्वारा स्पेक्ट्रम अप्शन नम्बर ए किस तापमान पर सेल्सियस और फॉरन हैट पे माना मेल खाता है यानि दोनों एक होता है तो मैनस चालिस पर मैनस चालिस पर सेल्सियस और फॉरन हैट दोनों से हम ह होता है लेंस की छप्ता डियॉप्टर निम आपते हैं लेंस की छमटा डियुप्टर में पर्योग किया जाता है एस जिव खोजगरदा कौन थे रॉंट जन थे रॉंट जन जब एक धोनी तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसमें क्या ओपड़ी वर्थी तरहता है चंज नहीं होता तो आविर्थी चंज नहीं होता हमने लैटर ही पढ़ा था आविर्थी चंज नहीं होता और प्रकास वर्स मातरक है निम्द लेखित में से कौन सा कन आवेस रहित है आवेस रहित इसमें से नीट्रोन हो जाएगा नीट्रोन पर कोई नहीं होता प्रोट्रोन पर पोजेटिव होता और इलेक्ट्रोन पर निगेटिव होता और नीट्रोन हो जागा यहां पर अंसर साथि निट्रोन और प्रोट्रोन जो होता है वो होता है नाभिक में और जो इलेक्ट्रोन होता है वो बाहरी का अक्षा में घुमता है साथ इलेक्ट्रोन किसी बस्तु का जो रासैनिक गुन होता है वो किस पर निर्भर करता है इलेक्ट्रोन की संख्या पर ओम मीटर किसका मातरक है नीलम जो रूबी है इसका रसानिक सुत्र क्या होता है पेट्रोल की गुनवत्ता को व्यक्त किया जाता है औक्टेन संख्या से यह जितना अच्छा रहेगा उतना सुध माना जाएगा निमने लिखित में से किसका गलनांक सबसे उच होता है देल्सवान देल्सवान पहला पुझा पहला अंटिवान वह बेक्टिडिया जो वियानों से बिवारी होगान बिसानू के लिए यह काम नहीं करता CNG का मुखी घटा कौन सा है compressed natural gas, यह होता है methane, methane, CH4, अमल वर्षा के घटक कौन से है, अमल वर्षा का कौन सा घटक हो जाएगा, तो HNO3 तो होगा ही, साथ ही H2SO4, दोनों है, HNO3 पलस H2SO4, भारी जलका रासानी सुत्र, D2O, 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 अक्साइड, पानी का pH कितना हो, देखो, ये प्रसन देखो, पानी क पीएच, जनरली सब टिक करेंगे, 7 पे, ठीक ना, लेकिन बोर्ट की तरह से जो आंसर आया हुआ था, इसमें था पानी का pH जो होता है न, वो E होता है, क्योंकि यहां आपसे सुध पानी नहीं पूछा गया था, गंदा पानी ये साप पानी, तो ऑप्सन यहाँ पर E सही हो 2019 का Nobel Prize, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ, Nobel Prize एक्जाम से पहले ज़रूर पढ़ लेना, ये था एक बैटरी नाम से था, लिथियम आयन बैटरी के लिए, लिथियम आयन बैटरी के लिए Nobel Prize दिया गया था, प्राकृतिक रवर किसका बहुलक है, प्राकृतिक रवर आइसोप्रेन का, आईसोप्रेन, पानी की टंगी में फंगी को नस्ठ करने के लिए इस्तमाल किया जाने वाला रसाइन कौन सा है, copper sulfate, copper sulfate, option number d, नेमनलिखत में से कौन सा, कलोडोफिल का घटक नहीं है, कलोडोफिल का घटक कैल सियम नहीं है, जबकि, मैंगेनिसियम, कारवन, यह सब होता है क्लोरोफिल में अब यहां से जीब बिग्यान और पाडियावरन पौधे में पानी पहुचाया जाता है पानी जल होता है जैलम से और फूड होता है फ्लोयम से तो अप्शन नमरे सही था प्रकास संसिलेशन के दौरान हरे पौधे क्या अफसोसित करते हैं वो क लाइपेज का स्रोथ है एंजैम जो है लाइपेज एक एंजैम है उसका स्रोथ है वो बनता है अगनासय में लार कहां बनता है टाइलीन मेल्टॉज लार में होता है जठाडस में रेनीन पेपसीन होता है अगनासय में एक तो होता ही है लाइपेज और क्या होता है ट्रिपस option number C निम्दलिखित में से कौन सा हार्मोन अगनासाइद वारा उत्पन होता है अभी पढ़े थे अगनासाइद वारा उत्पन कौन सा होता है insulin insulin और insulin अगर बढ़ जाए तो sorry insulin का कम हो जाए तो diabetes होता है और insulin कब अगर वह चीणी खा लिया तो उसको insulin का स्वी दिया जाता है ठीक न अगर कम हो गया सेट में तो ताकि उस पर control किया जा सके मिन्दलिखित में से कौन सा रक्त के सणरचन में मदद करता है रक्त के सनरचन में मदद करता है ए्रिफ्रोसाइट एर् smilesite अंगोरा उन किससे निकाला जाता है अंगोरा कह अंगोरा के क्या था बस science के दम पे ही समझवलों पास कर गया थे तो पहला दूझागे दाव का मातरक क्या होता है? देखिए, दाव का मातरक बचे तो पास्कल होता है और यह बराबर होता है बल sorry Сौरी दाब यह होता है ना दाब तो बल ही लगेगा उसह हे बल बटे 6 रफल समाँ का और हो जाएगा औरहों कर मीटर है तो तो नींचे्आ पर मीटर हो जाएगा तो म्हाँटर में स्क्रस्सक्ति है किलो गराम पर मीटर औरहों नीचे में मीटर अधाब है इसको नीचे कर दो ये इसा ओना चाहिए तो आइसा होना चाहिए तो प्रिप्थी पर पहुंचता है कितना देर में 500 सेकेंड शूर्ज का प्रकास पिल आठ मिनट 20 सेकेंड तो अंसर बन जाएगा ई निम्नलिखित में से कौन सी अदिस रासी है इसमें से कौन सा अदिस रासी है दाव अदिस रासी जब कि बल वेग त्योरन यह सब सा अदिस रासी है बिस्थापन निम्नलिखित में से किस रासी का मातरक नहीं होता विकृति का मातरक नहीं होता वायू में धोनी तरंग कैसा हो कितना होगा तो यह आपको निकालना पड़ता है जैसे कि Celsius में पूछा जाना है न तो C-0 by 100 और Fahrenheit से रिस्ता करना है इसको तो Fahrenheit-32 by 180 इसको solve करने पर आपको निकल जाएगा मतलब C के जगा पे 50 लिखना है आपको 50 से 2 कर जाएगा तो C-90 कर जाएगा यानि 90 is equal to F-32 यह दर आएगा पलस हो जाएगा यानि 90 में 32 एड़ कर दो 122 ओप्शन नमबर B यहां आपका सही हो जाएगा हर्ड में क्या मापा जाता है हर्ड में मापते है आविर्थी आविर्थी ओप्शन नमर ए बिदुद्धारा की सुपकरन में मापा जाता है बिदुद्धारा मापते है एमीटर में एमीटर बिदुद्ध सक्ति की काई क्या है बिदुद्ध सक्ति की काई वाट अब कैमेस् है और यह नीट्रॉन है तो दरबमान कितना होगा देखिए जब दरबमान की बात आती है तो इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन अच्छा एक शीज़ है कि जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना इक प्रोट्रॉन भी होता है तो आप इसको एड़ कर सकते हो ठीक ना आठ हो जा वाली गैस कहा जाता नेट्रस ऑक्साइड को नेट्रस ऑक्साइड इसका खोज कौन किया था रदर फोर्ड ने किया था नेट्रस ऑक्साइड का निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है तो गैस तत्व नहीं होगा गैस पानी का पीच देखो फिर सी यह प्रस्थ नाय है seven तो यह प्रस्ण पता नहीं काफी confusing टैप का है ठीक ना अब पिछले सेट में स्बुक में दिया गया था answer इन्वेसे कोई नहीं इसमें दिया गया seven तो यह एक बार मैं कहता हूँ खुद से देख लेना क्योंकि answer सिटाय था मैं चेक किया था मैं seven घटा क्या सब हो जाएगा तो carbon monoxide greenhouse gas में carbon dioxide है यहाँ पर कारण monoxide हो जाता है डेक डियोकसाइड भी हो जाता है मिथेन जलवास्प मिथेन जलवास्प तो अंसर यहाँ पर यह बन जाएगा oxygen अनुपस्थित होता है oxygen isoprene में नहीं होता शार सुट्र करोसीन में नहीं होता करोसीन में oxygen अभी पर प्रसन है यह सब अगे प्राक्रतिक बहुलक प्राक्रतिक रावर किसका बहुलक है तो isoprene रेपीटेट है यह सब ग्लुकोज का सुत्र तो C6H12 होता है C6H12 OH CO सम्मू का अब आबंध करम क्या है तो यह तीन होता है तीन CO अब बिग्यान से जी बिग्यान से सरीड का तापमान कौण यंत्रित करता है है पोथेलेमस हाइपोथेलेमस सापमान कौण यंत्रित करता है पुस्तक किस ने लिखा था डार्विन ने लिखा था सेवाल और कबक से लाइकेन बनता है जिसे हम क्या कहते है इसे कहा जाता है म्यूटॉलिज्म इसे प्रस्न हाड होता है मैं यह नहीं करा कि सवासानी होता है कुछ कुछ तो हाड होगाई जहां जीव रहता है उस साटिक जगों को क्या कहते है उस साटिक जगों को आवास कहते है जहां जीव रहता है उस साटिक जगों को कहते है सौर उड़जा ATP में बदलता है सौर उड़जा कलोडोप्लास्ट में अंतर्गत किया जाता है तो ऐस्टियो लोजी ऐस्टियो लोजी उपून नम्मर ट rescet में से किसकी कोर्चिका में कोई एंज्इम नहीं होता कोईसी का वियरस मैं मनुष्चिक Till मिकिस अंग में भी होता है अस्थी मज्जा में भी थैंचार जगह होता है यह ठिकना तो आंसर यहां पे एधर कर दी सही हो जाता है मैसे और वहइट वलट भी बड्र मिल अस्थी मज्जा में भनता है लेकिन बचाग ना तब यक Caoी है अ मिलॉडकर नंस नम्पलिय बंड़ होती है Turn तयरोक्सीन में थायरोक्सीन उप्सेन नमर सी यह तिली है ने इसको पिलिहा कहा जाता है इसमें भी बनता है डबलु बसिए एड्स किसके कारण होता एड्स विसानु के कारण होता है विसानु है अगर यह चौसथी वाली है इसमें 12 प्रसन आये हुए थे 64 एंगेस्ट्रोम इकाई एंगेस्ट्रम जो है वो तरंग धैरी का इकाई है तरंग धैरी एंगेस्ट्रम आविर्ती को मापा जाते हैं कि आविर्ती से हर सिट में एक से दो प्रसनार है आविर्ती हर्ड्स हर्ड्स कथन को चुनना है सही कथन इसमें से कौन सा है तो पढ़ते हैं लाल प्रकास क तरंग ध्याड़ी है बैगनी से नहीं तो तो असान होला है लाल का सबसे अधिक होता है बैगनी का सबसे कम होता है याल का तरंग ध्याड़ी है बैगनी से जायदा यह सही है लाल का सबसे अधिक है बैगनी का सबसे कम है फिर वही प्रसन है चालिस डिग्री सेल्सियस का मान में क्या होगा तो चालिस माइनस कर दिए जीरो बाइ नीचे में एक सो डिग्री होता है वो है छिल्सियस में फिर यामे फोरेंहेट का एफ माइनस थर्टी टू और नीचे वन एट्टी सुल्व करने चेस को तो आज याएगा वन ढीरो, वन जीरो फोर्न फोर फोरन उट्ट विदुध धारः की काई है व विधुध भी मोटर में क्या होता है विधुत मोटर जिसमें पानी वाणी भाणवाभते हैंने फिर वह चलता है यानि विधुध धारः को यांतरिक में ब से बदलता है विदुत दारा निम्लेलिक्षित में से किस उदाहरन में नपीढिश का सफ्वा आइन्स्टीन को नोवल प्रैज किस काड़ी के लिए दिया गया था प्रकास विद्ध प्रभाव के लिए प्रकास विद्ध प्रभाव के लिए 1921 में जब हरपा की खुदा ही हो रही थी न तो यह नोवल प्रैज ले रहा थे बताओ आधरता किस उपकरन से मापी जाती है एगडो मीटर दाव की एक अई क्या है न्यूटन पपरती वर्ग मीटर मीटर देखिए उस टेम अलग אתה के जी में कण्वर्ट करate करना तो निंट quintjas क्योंकि दा बढ़ावर बल बते मीटेर स्कुरियर होगा क्योंकि दा बते शितफल होता है ना तो नुटन परती वरग मीटेर होगा ऑप्सन नमड़ यहां सही होगा अब देगे यहां पर प्रस्ट निम्न लिखित में से किसका पी एच सेवेन होता है तो सुद्र पानी अगर में से किस में neutron नहीं होता है neutron hydrogen में नहीं होता है hydrogen में इसका प्रोट मतलब जो atomic number atomic भारे की सेम ही होता है अब है GP क्या नहीं है DNA का खोज किस ने किया था DNA का खोज किसके दुवार किया गया इसमें तो Watson Watson और क्रिक का नाम आता है पर इसमें आंसर ही दिया गया ठीक ना वाइसे अगर होता है तो Watson और क्रिक होता है लेकिन इसमें एक और नाम एड किया गया है वह है deoxyribonucleic acid को सबसे पहले 1816 में Frederick मिसेचर ने देखा था Frederick मिसेचर तो हलाक उसका नाम भी तो नहीं है Frederick मिसेचर का तो इसको एक और देख लिजिएगा क्या चीन है क्योंकि Watson क्रिक हम लोग याद किया है DNA के खुज करता के रूप में आगे है triglyceride क्या होता है triglyceride fat है वसा option number C electroencephelogram जो EEG होता है निम्दलखित में से किसकी निगरानी के लिए होता है मस्तिस्क के लिए मस्तिस्क EEG शरीड का तापकरम कौण यन्द्रित करता है सरीड का तापकरम hypothalamus STEP mikrocankins का कुशिका का सक्ति-वòng होता है mm वाइरस के कारण होता है वाइरस आगे तिर सथमा वाला है इसमें 20 प्रस्ने सेंस के द्रिस से स्पेक्ट्रम जो होता है वह 49-100 एंगस्ट्रम से लेकर 76-100 एंगस्ट्रम तक होता है आगेर संबिज्ञान घारी का परयोग होने वाला जो जस्ते का प्लच रहा जाता है जस्ते का उपसन नमर 1 जिससे जंग लगाने से बचाया जा सके गल्बनाजेसन उसी को कहते हैं कि सदलेपन कपड़े साफ करने के लिए होने वाले डिटरजेंट होता है सैल्फोनेट, सैल्फोनेट वह तत्व जो मानब पसीने के माध्यम से सर् नीला थोथा रसायन रूप है किसका नीला थोथा कॉपर सलफेट का कॉपर सलफेट कॉपर सलफेट कॉपर सलफेट और सी नीला थोथा कॉपर सलफेट एक परमानु के केंदर का धनावेशित हिस्सा होता है धनावेशित हिस्सा नुकलियस नुकलियस जो पोजेटिव होता है नुकलियस, नुकलियस में वही होता है, प्रोट्रॉन और नूट्रॉन, तो नूट्रॉन तो कोई आवेसी नहीं होता, प्रोट्रॉन पोजेटिव होता, तिसे लिए, पोजेटिव होता, एक ठोस, के सीधे गैस में परिवारतन, सबलिमेशन मैंने जिकर किया था, नेफ्थि धातू है stainless steel किसका मिस्र धातू है तो एक तो कभी आप इसको अपनेट कर सकते हैं जातू होता है रिकना तो आंसर अल्रेडी बन जाएगा ही ठीक इसमें किया से होता है ना लोहा निकल तो होता ही है और साथ में और कुछ होता है कारवन का भी एक परसेंट होता है 0.1 वैं एक ये कहा कि दो होगा तो योगिक हो गया ना दो स्यादिक होगा तब तो मिस्रन होगा तो टुटी हुई हड़ी की रक्षा के लिए प्लास्टर और पेडिस का पर्योग क्या जिपसम का जिपसम एक हैड्रो कारवन जिसमें कारवन के दो पर्मानू दूइबंध जु सूडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी है सोडा वाटर में होता है कारवन डायोकसाइड कारवन डायोकसाइड ऑप्सन नम्बर से ए अब है जी बिग्यान मानव तंत्र में इंसुलीन किसका उपापचा या मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है तो य प्रतान करता है तो चावल भात खाईएगा तो करवहड़िट होगा तो अप्सन नम्र सी अब यह साथ वासर मिला कि होता है एक ही तो इसमें 25 प्रस्न है साइंस के टेफलाउन किसका एक कल किसका एक लग का बहुलक है टेफलाउन यह किसका हो जाएगा टेट्रा फ्लोरो ए इसमें से एक हेड्रोजन निकाल दो सीखेश वही बंजीन होता है बनसपति तेल से बनसपति घी बनाने में प्रयूक्त होने वाली गयस कौन सी है हेड्रोजन hydrogen घाडेली इंधन के रूप में LPG में मुखिता क्या होता है LPG में तो मिथेन ब्यूटेन ये भी होता है तो option नमर यहां पे क्या हो जाएगा C हो जाएगा option नमर C प्रोपेन भी होता है ब्यूटेन होता है गंद के लिए मरकेप्टेन मिलाया जाता है पोटासियम आयोड़ option नमर D पोटासियम आयोड़ गौड पार्टिकल है गौड पार्टिकल हिंस बोसोन है हिंस बोसोन अगर हैसजी बिग्यान है निम्द लिखित में से नगदी फसल कौन सी नहीं है नगदी फसल जो और नहीं है जबकि जूट मुँफली गरना ये सब नगदी फसल है काली करांती किसे संबन देते काली करांती कच्चा तेल से कच्चा तेल काली करांती मतस्य होता है नीली करांती सरसो जो तेल होते हो पीला हो जाया जीव को सिकाओं में यानुवांसिक लक्षनों के नियंत्रन के लिए निवनिलिखित में से कौन सा उत्तरदाई होता है DNA DNA निवनिलिखित में से किस युग में सही सुमेल नहीं है सही सुमेल यहां पर कौन सा नहीं है तो विटामिन भी संत्रा नहीं विटामिन C होता है विटामिन D यक्रित तेल चलू यह थे तो गलत होई रहा है तो यहाँ पे लकर यहाँ पर यह नहीं काड़ यकड़ी की फेरोल कि से कहते हैं अलगो केलसी फेरॉल किसे कहते हैं बिटैमिन D2 को बिटैमिन D2 निमनलखित में से कौन सा सही युगम सुमेलित नहीं है इसमें से कौन सा गलत है तो टेको फेरॉल बेडी बेडी ये गलत है टेको फेरॉल बिटैमिन है इंसुलीन क्या एक प्रूटिन है निम्निलेखित में Pokemon cognitive असौधी उस्मेंस क Susie इसमें से कौन सा हो जाएगा पιरशा दोंटोंटों हैं और यह दोना अपए डिया गिया है मिलाना कि कौन सा यहांपे सही होगा पहला एंफ्र स सिताक होता है फ्रीज में यूज होता है नियोपरीन यह संसरे IT रवार है नियोपरी एसपरटम कृतीं मधूरक हो जाएगा और बनद्रिल ज है वह वह परती हिस्तेमीन हो जैका परती हिस्तेमीन अग्यर निम्नलिखित में इसे कौना हार्मोन, अस्तन गरंथियों में दुधन का सराव होने की भूमी का निभाथा, यह ऑक्सिटोसीन निम्नलिखित में से कौना विटामिन, प्रतिसकंदन विशो के प्रतिविमब प्रतिकारक के रूप में प्रयूग किया जाता है बिटैमिन के सोची बन और सोची टू दिया गया है आपको यहां पे मिलाना है कि कौन सा सही है तो तोचा केंसर तोचा केंसर डेसिबल के कारण ध्वनी प्रदूशन किरन होगा ना धोनी होगा डेसिबल वन विनिट इरेज भी नहीं हो रहा हाँ हो गया धोनी प्रदूशन डेसिबल के कारण ओजोन छिद्र कलोडो फ्लोडो कारवन बैस्विक तापमान गलोविर बाडविंग या गारवन डैयोकसाइड और तोचा कैंसर पड़ाव्यागनी क कीरन मानव सरीर में बिटावीन ए में कहा भंढारित होता है भीक्रित उठकुक्सर जो लुकेमिया होता है इसके रोखंक के लिए किसका पड़ियोग होता है कोबल्ड against siht audit का पड़ियोग होता है फॉस्पेBION 32 पड़ियोग होता है यह दोनों यहाँ पे सरी होता Hebrews अंसर ब देखिए 60 तक हमने complete किया इससे आगए जो 59 वाला है उसमें चार उप्शन वाला है तो उसलिए उच्छोड रहे हैं ठीक ना तो इसमें 26 प्रस्थन है और रसेन से ही शुरू है इसमें सबसे अधिक क्रियासील धातू कौन सी है सबसे अधिक क्रियासील धातू potassium है potassium कौस्मिक क रण इसमें से अफ्सोशित और अनाभेशरी NO हो सकती है nine उग्षित में इसे कौन साथ आत्यू सभी कार्वनिक यौग और कॉ मिल जाएगा जिरो पेने जीरो कुछ होता है ठीक ना सेवेन या सिक्स होता है तो कोई नहीं है आप जो कम है उस पर टिकर सकते थे आप ठीक ना लॉंग पॉधे के निम्नलेखित में से किस भाग से प्राप्त होता है लॉंग कहां से प्राप्त होता है तो सुस्क उस्पकाली से ऑकोजीन समंधित है, ऑकोजीन करक रोग से, करक रोग से यानि cancer DNA को किसके अन्ता पात्र में बनाया, DNA को और्थर कॉर्णवर्ग ने, और्थर कॉर्णवर्ग, option number A तिब्रता एबं पड़युकता के अधार पर, DNA किसने अन्ता पात्र बनाया, नहीं वो तो अलग था ना Watson और केडिक वाला खोज करता यह अलग है तिवरता और पर्युक्ता के अधार पर निमनेलखित में से कौन सा कर्क रोग के उत्पन हो सकता है और उसका उपचार भी हो सकता है यह कर्क रोग के अंसर ही है तो यह हो जाएगा आइनिये वीकिरन से आइनिये तथा कॉलरा बिसिस्ट उधारन है टैफाइडर कॉलरा गलाइकोजन के रूप में गलाइको टैफाइडर कॉलरा जल जन यह रोग है तैफाइडर कॉलरा जो है वो जल जन यह रोग है गंदा पानी पीने सोता ही है यक्रित एवा मान स्पेसी में उरजा जमा होती है यक्रि जीवों के अत्यधिक विवित्ता का कारण कौन सा होता है उत्पडिवर्तन उत्पडिवर्तन आगे कीट संबर्धन क्या है कीटों की बिर्धी का विज्ञान कीट संबर्धन सबसे छोटा जीव जो स्वेंग विकास एवं प्रजणन करने में समर्थ है वो है मैकोप्लाज्मा माइको प्लाजमा सरपर्थम मानव हिर्दय परतियरोपन कब हुआ था दक्षिन अफ्रिका में दक्षिन अफ्रिका ब्रिक में प्रती मिनट औसत रक्त परवाह कितना होता है बारह सो बारह सो सेशी पादप कली है पादप कली है एक भुर्णी टाहनी एक भुर्णी टाहनी त तो पूरा प्रस्त कंप्लेट हुआ साइंस का सेशन अच्छा लगा हूँ तो लाइक और शेर जरूर किजिएगा जो भी एक्जाम के त्यारी कर रहे हैं क्योंकि साइंस के प्रस्त बहुत हद तक रेपीटेट होते हैं और आपको और अधिक पढ़ना है साइंस तो SPD का बुक मैंने कंप्लेट भी क्या हुआ है और अगर खुद से पढ़ सकते हैं तो पढ़ लीजिएगा SPD साइंस का जो बुक आता है उससे बहुत प्रस्त आपको मिल जाएगा तो यहां इस वीडियो को इंट करते हैं मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए क्जार के बहुत